नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। आज हम लोग चर्चा करेंगे ह्वेनसांग की जो भारत यात्रा थी उस पे चर्चा करेंगे, इसका क्या ऐतिहासिक महत्व है और कैसे भारत का इतिहास इन तमाम इस तरह के जो भी ट्रेवलर्स थे उनके नोट्स के आधार पर लिखा गया। कैसे हम भारत का जो पिछला इतिहास है उसको जानते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जितनी भी रिलीजियस टेक्स्ट है उन्होंने कहीं पे भी कोई ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं किया है। आज की डेट में ये लोग बहुत सारी बातें करते हैं कि पुराणों में ये लिखा है, वेदों में ये लिखा है और तरह-तरह के धार्मिक ग्रंथों में ये ये बातें लिखी हैं, लेकिन ये लोग ये भी दावा करते हैं कि हमारे पास काल चक्र था, हमारे पास गणना पद्धति थी, लेकिन सच्चाई ये है कि इनकी भी बातें कि इन्होंने ये किताबें कब लिखी ये कोई दूसरा बता रहा था। इनके पास अपना कोई एक कैलेंडर नहीं जिसका इन्होंने जिक्र किया हो कि इस तिथि में मैंने ये ये चीज़ें लिखी। इवन मुस्लिम शासन काल में भी जब ये किताबें लिख रहे थे तो उस समय भी इन्होंने डेट नहीं लिखी या उन किताबों पर अपना कोई अंकन नहीं दिया कि इस सदी में इस राइटर ने इसको लिखा है, दोबारा लिखा है, उसको कहाँ से ये चीज़ पता चली, इस बात में भी वो नहीं लिखे। तो कहीं ना कहीं इनके मन में ऐसा कोई डाउट था समय कालखंड को लेकर, या फिर कोई ऐसा उन उनके अंदर पूर्वाग्रह था कि हमें इन चीज़ों को पीछे दिखाना है कि बहुत प्राचीन है। और ऐसा अक्सर हाँ तब किया जाता है जब आपके अंदर आ, कुछ ऐसा पूर्वाग्रह हो, आपको कोई एक, एक कॉन्स्पिरेसी खड़ी करनी होती है, और ऐसा पाया भी गया है। बहुत सारे ऐसे इंस्क्रिप्शन मिले जहाँ से ये पता चला कि ये थर्टीन सेंचुरी में, एलेवेंथ सेंचुरी में, इवन नाइन्थ टेंथ सेंचुरी के जो राजा थे वो लोग इंस्क्रिप्शन लिखवा रहे हैं कि देखिए ये फर्जी वाले जो दान पत्र आप लोग बना बना के ज़मीन हड़पा मत करें। तो ये कौन लोग थे? तो इससे ये पता चलता है कि ये लोग उस समय भी षड्यंत्र करते थे, जाली दान पत्र बनाकर और दूसरों का चीज़ें हड़पने की कोशिश करते थे। तो ऐसी बहुत सी जो कॉन्स्पिरेसी है, जब हम यहाँ से भारत से नहीं पा पाते हैं तो फिर हमें ना कहीं ना कहीं ऐसे बंदों की तलाश होती है जो बंदे कभी किसी कालखंड में भारत में आकर घूम गए हों और कुछ यहाँ से नोट्स करके ले गए हों। और आपको तो पता ही है भारत में तो इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ थी, जो बौद्ध महाविहार थे, इसमें लोग पढ़ने आते थे बाहर से। तो उसी कड़ी में ये भी नाम आपको एक जुड़ता है ह्वेनसांग का।
जो कि छः सौ उनतीस ईस्वी 629 एडी में भारत आए थे और 645 एडी में ये भारत से गए थे। तो ये जो इनने जो नोट्स लिखा है, उस नोट्स को बहुत अच्छे से कंपाइल किया गया है। उन सब के बारे में मैं बहुत डिटेल में भी आगे बताऊंगा आप लोगों को। और इनके नोट्स पर क्या-क्या और भी सारी चीज़ें जो हैं कॉन्स्पिरेसी खड़ी की गई है, क्योंकि ये लोग कॉन्स्पिरेसी खड़ी करने के लिए एक और काम करते हैं। सबसे पहले तो जो दूसरे का नोट्स होता है, यानी कि जो बाहर हैं, भारत से बाहर के लोग हैं, वो लोग नोट्स लिख के गए, तो उसका ट्रांसलेशन करने की ज़रूरत होती है। तो ट्रांसलेशन अक्सर हाँ देखा गया है कि जो विदेशी आए थे वो करते थे, या फिर यहाँ भारत के जो लोग थे उस समय पढ़े लिखे लोग, अंग्रेज़ों के समय में तो ब्राह्मणिकल सिस्टम के ही लोग थे, ये तो बिल्कुल जायज़ बात है। तो इन लोगों ने ही उनका अनुवाद करने का भी प्रयास किया और अनुवाद में अक्सर हाँ ये अपने पक्ष में उन बातों को दिखाते थे, क्योंकि इन लोगों ने अंग्रेज़ों को भी ये बात बता रखी थी कि भारत में इनकी ही सभ्यता सबसे प्राचीन है, लेकिन ज़मीन से जब निकलने लगा तो षड्यंत्र पता लग, लगने लगा कि ये लोग झूठ बोलते हैं, इनको तो भारत के धम्मलिपि पढ़ने नहीं आती है, इनको तो गुप्त वंश की लिपि नहीं पढ़ने आती, इनको मौर्यंस का कुछ पता नहीं, भारत का कुछ भी नहीं पता। तो ये सारे षड्यंत्र जो हैं वहाँ से क्लियर होने लगे। तो इस कड़ी में एक और घालमेल हुई कि जो नोट्स है ना, उन नोट्स का गलत अनुवाद करके या फिर अपने पक्ष में उसको दिखाकर और ये दिखाना कि नहीं नहीं उस समय भी हम लोग ही थे, तो इस तरह का भी प्रयास किया गया है। और इसमें एक नाम जुड़ता है कुंभ का, कि भाई कहते हैं कि ह्वेनसांग जो है ना कुंभ की बात करके गया है, कुंभ मेले का प्रयाग में जिक्र करके गया है। तो वो भी सारे तथ्य मैं दिखाऊंगा, उनकी फैक्ट चेकिंग करके भी दिखाऊंगा मैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं, क्या है ह्वेनसांग की भारत यात्रा और कैसे इनका प्रवेश शुरू होता है। तो सबसे पहले ये लीगल Disclaimer है। हमारे चैनल का या हमारे जो कंटेंट होते हैं इनका उद्देश्य साइंटिफिक टेम्परामेंट इंक्रीज करना है। और चलिए इसके आगे जो है ये बुक है, ये बुक है, इसको इसका प्राकथन लिखा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह जी ने, अनुवाद किया है ठाकुर प्रसाद शर्मा ने। ये बात ध्यान दीजिएगा, अनुवादक जो हैं वो हैं ठाकुर प्रसाद शर्मा। तो ठाकुर प्रसाद शर्मा के अनुवाद के आधार पर कई सारे लोगों ने किताबें इनका अनुवाद को प्रस्तुत किया और अपनी तरह से उनकी बातों को तोड़ मरोड़ कर अपने पक्ष में लिखा। चूँकि ठाकुर प्रसाद शर्मा भी खुद बुद्धिस्ट नहीं थे और वो भी एक ब्राह्मण धर्म से ही ताल्लुकात रखते थे, तो उन्होंने भी जो अनुवाद किया तो उनको भी इतनी समझ नहीं थी, क्योंकि आज भी जितने लोग जो लोग भारत का एक्चुअल इतिहास नहीं जानते हैं तो जो पढ़ते हैं सुनते हैं उसके आधार पर ही इतिहास को भी सोचते हैं कि वैसा ही इतिहास रहा होगा। तो ठाकुर प्रसाद शर्मा ने अनुवाद तो किया, लेकिन अनुवाद करते समय एक जो छवि होती है लिखने की, वो कहीं ना कहीं इस तरह से लिखा गया कि उसका कोई भ्रम, कोई भ्रमित होकर और उसको अपने पक्ष में लिख सकता है। तो ब्राह्मणिकल सिस्टम के लोगों ने उसका अपनी अपनी तरह से अनुवाद करके बहुत भ्रमित करने का प्रयास किया। तो ऐसे में अनुवाद तो उन्हीं का है, लेकिन ये पुस्तक आप जब पढ़ेंगे, इस पुस्तक को जो संपादक हैं वो शांति स्वरूप बोधाचार्य हैं और अनुवाद इन्होंने उन्हीं का लिया है। कुछ भी अपने से नहीं जोड़ने की कोशिश की, अनुवाद उसी को लिया है, लेकिन एक सही वे में, एक कल्चर में इसको प्रस्तुत किया गया है। तो सम्यक पब्लिकेशन से आप लोग मंगा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी में भी मैं लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से भी आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए, जब वो ह्वेनसांग भारत में आए थे, तो जब वो भारत में आए ना, तो उनके यहाँ पे टांग वंश का और शासन था और भारत में वर्धन, वर्धन आप समझ रहे हैं ना, हर्षवर्धन की बात हो रही है। भारत में हर्षवर्धन का राज्य था और हर्षवर्धन जो सम्राट थे उन्हीं के राज्यकाल में ये आए थे और उसी समय उन्होंने संगीति कराई थी, बौद्ध संगीति, ये आप लोगों को याद होगा। तो ये जो है भारत में छह सौ उनतीस ईस्वी में यहाँ पे पहुँचे थे और वहाँ से कुछ दूर तारिम नदी <clears throat> की उत्तरी बस्तियों में होते हुए फिर थियानशान पर्वत को लांघकर ताशकंद, समरकंद और अफगानिस्तान के रास्ते कश्मीर पहुँचे और भारत के एक छोर से दूसरे छोर तक घूमने तथा कई जगहों पर वर्षों पढ़ने के बाद फिर अफगानिस्तान और दक्षिणी चीन हिंद के रास्ते 645 ईस्वी में चीन वापस पहुंचे, जहां जीवन के शेष दिन ये पांडुलिपियों के अनुवाद में बिताए। यहाँ से बहुत सारी पांडुलिपि ले गए थे तो उसके अनुवाद में बिताए। तो यहाँ पे साथियों ये आप देख रहे हैं, मैं अभी मानचित्र दिखा देता हूँ, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा कि वो कैसे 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 ह्वेनसांग जो है आए थे। ये यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये चित्र है और ये सबसे ऊपर जो आप ब्लू साइन आप देख रहे हैं लॉयंग का और चुनियन, यहाँ से ये चलते हैं। यहाँ से चलते हुए ये पूरा सफ़र करते हैं, चीन को पार करते हैं। एक्चुअली इनके पास वीज़ा था नहीं, जैसे आजकल आप लोगों को वीज़ा मिलता है ना किसी दूसरे देश में जाने का, तो उस समय भी एक पार पत्र होता था, उस वो मिलना चाहिए था, तभी आप एक देश से ना दूसरे देश में जाएंगे, नहीं तो रास्ते में कोई शासन वंश आपको पकड़ लेगा। तो इनके पास वैसा था नहीं, लेकिन इनके अंदर ललक थी त्रिपिटक को जानने की, भारत में आकर इनको पढ़ाई भी तो करना था ना। तो ये पूरा जो है इतना लंबा सफ़र तय किए, एक साल लग गया था इनको भारत पहुंचने में। और ये देखिए ब्लू लाइन पूरा ऐसे तय करके ये गए हैं। उसके बाद से ये कश्मीर होते हुए इधर आते हैं, इधर अफगानिस्तान होते हुए आते हैं, फिर भारत में घुसते हैं, पंजाब और फिर जो है मथुरा पहुंचते हैं। फिर आप ये देखिए ये साउथ तक यहाँ पे आते हैं।
और साउथ से फिर ये जो है इधर आगे बढ़ते हुए इधर महाराष्ट्र होते हुए, गुजरात होते हुए इधर आगे निकलते हैं। तो ये जो है ना भारत में, अच्छा ये भारत में पाटलिपुत्र में रहकर इन्होंने अध्ययन भी किया था। अब आप खुद ही जोड़ लीजिए 629 से लेकर और 645 एडी, तो कितना हो गया, पंद्रह एक सोलह साल हो गया ना, 15 से 16 इयर्स। तो इतना साल जो है ये भारत में नालंदा विश्वविद्यालय में रहकर पढ़ाई भी किए थे, वहाँ पे इन्होंने पढ़ाया भी था। और जो बौद्ध संगीति करवाई थी हर्षवर्धन ने, वहाँ पे रहकर इन्होंने जो त्रिपिटक और तरह तरह के जो ग्रंथों का इनके जो अनुवाद, ये जो उनके सूत्र होते थे वो कंपाइल की जाती थी, उसमें भी ये हिस्सेदारी किए थे। तो इन चीज़ों का यहाँ वर्णन मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं ये दिखा देता हूँ, इसमें और कौन-कौन से जगहों की यहाँ पे बात आई है। बहुत सारे जगहों पे एक्चुअल में इन्होंने जितने जगहों का नाम लिखा है भारत में, उससे ये पता चलता है कि उन जगहों के नाम सेवेंथ सेंचुरी में कुछ और हुआ करते थे। आज वो नाम बदल बदल के ये सब रखा गया है। वहाँ पे उस समय कुछ और, जब मैं पार्ट टू पार्ट थ्री लाऊंगा तो उसमें मैं दिखाऊंगा किन किन राज्यों, किन किन शहरों, जगहों के बारे में वो क्या क्या लिखे हैं और उसमें जो है उनके एक्चुअल नाम क्या हुआ करते थे। तो इससे भी समझ जाइए दोस्तों कि आजकल जो लोग ये बात दावा करते हैं कि भाई यहाँ पे ये क्षेत्र का नाम महाभारत में मिलता है, रामायण में मिलता है और वो जगह आज भी है इसीलिए वो थी, तो वहाँ से ये बातें भी गलत हो जाती हैं कि सेवेंथ सेंचुरी में इवन वो सारे नाम एग्जिस्ट नहीं करते थे, वो नाम काफ़ी बाद में आए हैं और जब आए हैं उसके बाद से ही ये भारत की ये धार्मिक जो भी चीज़ें हैं ये लिखी गई हैं, इससे ये भी सत्यापित होता है। तो ये देखिए यहाँ पे लिखते हैं कि वे कश्मीर से जालंधर, कुलूट, मथुरा होते हुए थानेश्वर पहुंचे। थानेश्वर से मतीपुर, अहिच्छन एवं साकान से होते हुए 636 ईस्वी के मध्य में उन्होंने कन्नौज में प्रवेश किया। कन्नौज से अयोध्या, प्रयाग, कौशाम्बी, कपिलवस्तु, कुशीनगर, वाराणसी, वैशाली, पाटलिपुत्र आदि स्थानों का भी भ्रमण किया। पाटलिपुत्र से चलकर बोधगया, फिर नालंदा, इसके बाद वे बंगाल, उड़ीसा, धान्यकटक होते हुए पल्लवों की राजधानी कांची गए। कांची से वे आगे नहीं जा सके और उत्तर की ओर लौट गए। इस भ्रमण के दौरान हेनसोंग ने पाटलिपुत्र में प्रसिद्ध विहारों एवं स्तूपों के दर्शन किए। बोध गया में बोधि वृक्ष की पूजा की तथा नालंदा में कोई डेढ़ वर्षों तक निवास कर बौद्ध साहित्य का अध्ययन किया। तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है ना कि बौद्ध वृक्ष की पूजा की, तो इसका मतलब जो है आप ये मत समझिए कि उस समय पूजा पाठ होता था। दरअसल ये ठाकुर प्रसाद शर्मा जी हैं, तो इन्होंने जो अनुवाद किया है, तो इन्होंने एग्जैक्टली यहाँ पे पूजा शब्द किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया है ये हमें देखना होगा, क्योंकि बोधि वृक्ष की पूजा ना पहले होती थी ना अब होती है। लोग वहाँ पे जाते हैं, उपासना करते हैं, विपश्यना करते हैं, वहाँ पर जाकर ध्यान वगैरह लगाते हैं, ये काम करते हैं। तो ये एग्जैक्टली इन्होंने अनुवाद में अगर कोई शब्द दे दिया पूजा, तो जो धार्मिक लोग होंगे उसको इस शब्द को उठाएंगे। एक तो अनुवादित शब्द है, इसको उठाएंगे और फिर कहेंगे अरे देखो उसने ना पूजा लिख दिया है, तो उस समय ना पूजा पाठ होती थी। तो इस गलत फहमियों में मत पड़िएगा, ये अनुवाद का चक्कर है। और अनुवाद भी कितने मोड़ में होके आता है ये भी आगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो ये तो मानचित्र आपने देख ही लिया कि कैसे कैसे ये आए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये गाजीपुर में भी गए थे, तो बहुत जगहों पे गए थे गाजीपुर में। तो जो गाजीपुर में क्या हुआ था ना कि सारनाथ के तो नज़दीक है, तो वहाँ पे ना बहुत सारे जो है ना उस समय वो बौद्ध इलाका था गाजीपुर। आज गाजीपुर में आप जाइएगा तो कहिएगा कि यार यहाँ पे तो ब्राह्मणिकल सिस्टम के लोग हैं, या भारत के किसी भी जगह पे जाइएगा तो कहिएगा। लेकिन उस समय सेवेंथ सेंचुरी में इन्होंने पूरे भारत को घूमा, हर जगह के बारे में लिखा और पूरे के पूरे बताया कि यहाँ पे बौद्ध मार्ग के ही लोग रहते हैं। और बताया उन्होंने कि बौद्ध मार्ग के कुछ जो इनसे थोड़े विरुद्ध हैं, मतलब उनमें ही बौद्धों में बहुत सारे क्लास थी ना, ये बात आप समझिएगा। जहाँ पे ये लिखेंगे ना कि बहुसंख्यक बौद्ध मार्ग का विरोधी, तो बहुसंख्यक मतलब कि जो हीनयान या जो महायान था, इन दोनों के विरोध में भी, क्योंकि चीन जो है वो महायानी देश है, तो उसका जो विरोधी होगा वो हीनयान कहा जा सकता है, ये भी होगा। या फिर जैन निग्रंथी की जब बात आएगी तो वो जैनियों की बात हो रही होगी कि जैनी इनके विरोधी थे। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि जब इस तरह की जो ये अनुवादक इस तरह का जब शब्द इस्तेमाल करेगा तो उसको पकड़ के ये दिखाने की कोशिश करेंगे कि नहीं वो हिंदू थे, हिंदू थे। अरे वो हिंदू होते हैं तो यहाँ पे ये लिख देते हैं कि वो हिंदू लोग थे, भाई उनको लिखने में कोई दिक्कत थोड़े था। तो उस समय हिंदू थे ही नहीं तो ये लिखेंगे कहाँ से कि वो हिंदू थे। तो ये लोग क्या करते हैं कि ट्रांसलेशन को पकड़ के ज़बरदस्ती दिखाने की कोशिश करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आगे आप ये देखिए कि ये लिखते हैं कि चान एक उच्चारण रीति चेन है। हाँ, सारनाथ के निकट होने के कारण यह क्षेत्र बौद्ध स्थलों से भरा पूरा था गाजीपुर। और चीन में एक बौद्ध पंथ चा आन का प्रचलन है। चान वस्तुतः बौद्ध शब्दावली झान का बदला हुआ चीनी रूप है, जिसमें संस्कृत में ध्यान बना है। ह्वेनसांग सेवेंथ सदी में गाजीपुर आए थे, तब गाजीपुर क्षेत्र में अनेक बौद्ध केंद्र थे, साथ ही संघाराम, ये देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए, उस समय जो है संघाराम और स्तूप भरे पड़े थे।
गाजीपुर में। चलिए अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जो किताब ये ट्रांसलेशन हुई है, जो नोट्स हमें मिले हैं, उसको कैसे-कैसे हम लोगों के सामने लाया गया है। अब यहाँ पे बताइए सेवन सेंचुरी में आए थे और हमारे यहाँ जितने भी ब्राह्मणिकल लोग हैं, इन लोगों ने ये दावा तो खूब किया कि भैया हम इतने इतने साल, हजार लाख पता नहीं कितने साल से धर्म ग्रंथ ढोते हुए आए हैं, लेकिन किसी बंदे ने एक शब्द नहीं लिखा कि भारत में कोई विश्वविद्यालय था और बाहर से लोग पढ़ने लिखने आते थे। स्वामी दयानंद सरस्वती क्या लिखते हैं कि अमेरिका से अमेरिका से, चीन से और कहाँ कौन से देश से जो है, कोरिया से, पता नहीं कौन कौन से देश से बबरू वाहन और कौन कौन आ गए हथियार लेके महाभारत लड़ने के लिए। ये नहीं बता पाए कि भैया वो सब पढ़ने भारत में आए हैं कभी बौद्ध मार्ग में। तो ये लोग जो है ना झूठे भी लोग हैं, झूठ भी बोलते हैं। ये अमेरिका की खोज ही नहीं हुई थी, अमेरिका देश का नाम भी नहीं था उस समय। अमेरिका तो कब का खोज हुआ है, पंद्रहवीं देख लीजिए, पंद्रहवीं सोलहवीं सदी का। तो ये उन्नीसवीं सदी में इस तरह की झूठ बोलते हैं, लेकिन एक शब्द ये लोग नहीं लिख पाए कि भैया भारत में बाहर से पढ़ने लिखने वाले भी लोग आते थे। तो इसीलिए तो आपको इतिहास नहीं पता चल पाता है ना, ये सब आपको पढ़ाया नहीं जाएगा हिस्ट्री क्लास में, तो कहाँ से पता चलेगा। तो अब देखिए ये किताब जो है कितने दौर से गुजरी है तब जाके ये सच्चाई सामने आई है। ह्वेनसांग ने अपनी पुस्तक सीयू की, इनकी किताब जो है ना शी यू की, में अपनी यात्राओं का जो विवरण हमें प्रदान किया है उसका सबसे पहले जो अनुवाद हुआ था वो फ्रेंच में हुआ था, ये बात ध्यान दीजिएगा। और कौन किया था, तो वो बंदे जो हैं 1797 से 1873 के बीच में थे, स्टेनिसलेस जूलियन। तो ये स्टेनिसलेस जूलियन जो थे ना, इन्होंने फ्रेंच में अनुवाद किया था, ये फ्रांसीसी थे, फ्रांस के थे। चीनी विद्या इनको आती थी, मतलब चीनी लैंग्वेज समझते थे। तो इसके बाद से 1850 के दशक में उन्होंने ह्वेनसांग का जो वृत्तांत है उसका अनुवाद कर लिया चीनी भाषा से, किसमें, फ्रेंच में, फ्रांस फ्रांसीसियों के लिए। भारत में तो पता ही नहीं है ना, यहाँ कोई बताने वाला है कि भैया हमारे यहाँ कोई आया था, लिखा था, तो कुछ भी इन लोगों को नहीं पता था। वो बताइए फ्रांस वाला चीन से खोज के अनुवाद कर रहा है। विदेशी, इसीलिए मैं कहता हूँ कि विदेशी जो हैं उन लोगों को दूसरों का भी साहित्य समझने की और उसको लिखने की, समझने की क्या चीज़ें दी हुई हैं, इतिहास जानने की ललक भारतीयों से कहीं ज़्यादा है। आप भारतीयों को आज देख लीजिए, इसमें भी खोजेंगे ना तो अपना धर्म खोजेंगे कि इसमें से अपना धर्म हम सत्यापित कर दें। ये नहीं खोजेंगे कि यार भारत में सेवन सेंचुरी है, भारत में बताओ ये पूरा इतना बुद्धिस्ट था, ये था, वो था, इसका कोई क्रेडिट नहीं है। ये इसमें खोजेंगे कि अपना जो है हम कोई हिंदू हिंदू खोज दें, कोई ऋषि मुनि खोज दें, वो बता दें हम। तो ये भारत के जो है युवाओं को इस तरह से बेवकूफ़ बनाया गया है, इतिहास से भटकाया गया है।
तो अब ये देखिए यहाँ पे ये लिखते हैं, ये तो इन्होंने तो अनुवाद किया, इस अनुवाद के बाद से एक सैमुअल बील आते हैं, इनकी मृत्यु हुई थी 1889 में। तो इन्होंने क्या किया कि पहली बार जो है चीनी भाषा से इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया, क्योंकि फ्रेंच में ट्रांसलेशन करने से तो लिमिटेड हो गया था, तो इन्होंने पहली बार जो है किसमें अनुवाद किया, इंग्लिश में अनुवाद किया। अब जब तो 1850 के बाद की घटना है, देख लीजिए 1850 के बाद की, उस समय तक नहीं पता है भारत में, इसीलिए तो भारत में बुद्ध का भी इतिहास नहीं पता था ना। 1850 तक इंग्लिश में भी ट्रांसलेशन नहीं हुआ था, वो फ्रेंच में किया गया पहली बार। अब भारत में 1898 में पहली बार बुद्ध का जन्म स्थान खोजा गया। देखिए कितनी चीज़ें हैं, ये किताबें विदेशों से पता चल रही, विदेशी खोज रहे हैं भारत में, और फिर खोजते खोजते भारत में पहुंच रहे हैं, यार यही देश है बुद्ध का, यहीं पे इनका जन्म हुआ होगा, चलो खोज के पता लगाते हैं। अब भारतीय बिल्कुल अनजान है, गायब कर दिया गया है इतिहास। तो अब उन्होंने न सिर्फ ह्वेनसांग का यात्रा वृत्तांत अपितु अपनी जीवनी भी, उनकी जीवनी भी अंग्रेजी में उपलब्ध कराई। तो ये जो सैमुअल बील थे ना, इन्होंने पहली बार ट्रांसलेशन भी किया इंग्लिश में, और इंग्लिश में उनकी पूरी बायोग्राफी भी लिख दी ह्वेनसांग का। ह्वेनसांग की एक जीवनी उनके मित्र हई ली ने लिखी थी। अब ह्वेनसांग का एक मित्र था, उसने भी इनकी जीवनी लिख रखा था, तो उसके हेल्प से सैमुअल बील ने उनका जीवन यात्रा लाइफ ऑफ ह्वेनसांग नाम से लिख दिया। अच्छा, सैमुअल बील के बाद ह्वेनसांग के यात्रा वृत्तांत को अंग्रेजी में प्रस्तुत करने का श्रेय थॉमस वार्ज को जाता है। अब देखिए एक दूसरा बंदा आ रहा है थॉमस वार्ज, इन्होंने अब जो है फिर से ह्वेनसांग का यात्रा वृत्तांत को दोबारा लिखा। अच्छा, इनकी 1901, 1901 में मृत्यु हुई थी, और इन ये जो है प्राच्य विद्या के विशेषज्ञ थे। प्राचीन जो विद्या होती है, प्राचीन काल की चीज़ें समझने में वो उसके एक्सपर्ट थे, तो इन्होंने थॉमस वार्ज ने फिर अनुवाद किया। अब यही टॉमस वार्ड जो हैं, इन्हीं के इस अनुवाद के आधार पर रीज डेविड ने ह्वेनसांग की भारत यात्रा पहली बार 1904 में, 1904 में पहली बार अंग्रेजी में संपादित किया। ये बात देख लीजिए, पहली बार इस तरह से इंग्लैंड में 1904 में जाकर ये चीज़ें आई कि भाई ह्वेनसांग नाम का कोई बंदा जो है भारत में कभी पढ़ाई करके यहाँ से किताबें और तरह-तरह की चीज़ें ले गया था। ये पूरे विश्व को, अंग्रेजों को पता चली 1904 में, जब डेविड रिज डेविड की किताब आती है 1904 में। और भारतीय बिल्कुल अनजान है, क्योंकि भारतीयों को तो इनको बताना नहीं है, देना नहीं है, तो कहाँ से ये जानते हैं।
तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि ये पूरा एक आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से जो है ये चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। अच्छा, यहाँ पे जो है एक सुपर चैट, सुपर स्टिकर आया है नेचुरल वर्ल्ड जी का, तो बहुत शुक्रिया आपका नेचुरल वर्ल्ड। और इसके बाद से वी एल हरि नायडू ये लिखते हैं, BJP won elections in UP by tampering the EVM. In the coming days, there will a revolution in India against Brahmanism. Brahmanism will be defeated. अच्छा अच्छा, वी एल हरि नायडू जी, ओके। तो ये पॉलिटिकल और इलेक्शन है तो इस पे तो हम लोग नहीं बात करते हैं। बहरहाल पब्लिक जो है आपको पॉलिटिकली तो एजुकेट होना चाहिए, उस पे मैं बिल्कुल कहता हूँ आप ज़रूर एजुकेट हो, लेकिन मैं अपने चैनल पे <laughs> हम लोग नहीं बात करते हैं। बहरहाल हम अपने टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। ओके, तो अब इस पे जो है ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने जो इसका प्राकथन लिखा है, तो इनकी भी हम बातें सुनेंगे कि ये क्या कहते हैं इस पे हैंड सॉन्ग के बारे में। तो इनका ये कहना है डॉक्टर जी का कि भाई भारत का आकर्षण ऐसा था कि इतने सारे विदेशी भारत में आए गए, आके सब भारत को लूट के ले जाते थे। हम लोग को तो इतिहास में ही पढ़ाया गया ना, अरे सोने की चिड़िया थी, ये आया, ये लूट के गया, वो लूट के गया, कौन कौन लूट के गया, खूब हमको पढ़ाया गया। अरे कौन यहाँ से ज्ञान लेके गया उसके बारे में क्यों नहीं पढ़ाया आपने? कौन से विश्वविद्यालय से लेके गया ये क्यों नहीं पढ़ाया आपने? तो इन लोगों ने ये जो जानकारी है छुपा दी गई थी, हिडन कर दी गई थी। तो ये डॉक्टर साहब लिखते हैं यहाँ पे कि ह्वेनसांग जो है 657 पुस्तकों की पांडुलिपि साथ ले गए थे। आप सोचिए, आप पूरी ज़िंदगी में आप छः सौ सत्तावन पुस्तक, इतनी पांडुलिपि, इतनी पुस्तकों की पांडुलिपि आप पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं? लेकिन वो बंदा जो है भारत से पढ़ाई तो किया ही किया, इतनी किताबें साथ लेके गया। आप सोचिए आप कितनी किताब अभी तक मंगाए हैं, कितनी किताब मंगा कर आप पढ़े हैं, आपके घर में अभी कितनी पुस्तकें होंगी। और एक बंदा भारत में आया और जो है भारत से लेके गया तो 657 पुस्तक जो है बांध के लेके गया। उस समय तो एरोप्लेन था नहीं, बस नहीं था, ट्रेन नहीं था, गाड़ियां नहीं थी कि भाई, और शिप मार्ग भी नहीं था कि बंदर उस पे शिप पे बैठ के वो यहाँ से वहाँ चले जाए। तो लोग तो कहेंगे कि यार इतनी किताबें कैसे हम लेके जाएंगे वहाँ पे। और ये बंदा जो है 657 पुस्तक की पांडुलिपि बंधवाता है और लेके जाता है। सोचिए ज्ञान का कितना कीड़ा रहा होगा, कितने विदेशी लोगों को ये बात का एहसास होगा कि यार हम बुद्ध के देश में आए हैं और बुद्ध से लिखी हुई यहाँ के लोग जो बातें इतनी सारी किताबें लिखे हैं, इसमें कितना ज्ञान का खजाना है, ले चलते हैं अपने देश में।
तो भारत से लोग बौद्धों से ज्ञान ले लेके विदेश में जा रहे थे। जिस, जिसको जिस चीज़ की चाहत होती है वो वही लेगा ना। इनको ज्ञान की चाहत थी तो ज्ञान लेके गए लोग, अब वही बचा ज्ञान। तो आज हम लोगों को पता चल रहा है भारत का इतिहास। नहीं लेके गए होते तो नहीं पता चलता हम लोगों को आज, क्योंकि डुबाने वाला तो देख ही रहे हैं कैसे डुबा दिया है भारत का इतिहास। तो ये चीज़ें हैं। अच्छा, इसमें आगे ये लिखते हैं इत्सिंग कोई 400। अच्छा, यहाँ पे एक बात और लिखते हैं कि इत्सिंग ने अपने यात्रा विवरण के आरंभ में लिखा है कि चीन से भारत और उसके पड़ोसी देशों में अब तक 56 बौद्ध यात्री आ चुके हैं। मतलब यहाँ पे ये कह रहे हैं कि इत्सिंग वो भी सेवन सेंचुरी में आया था, तो उसके समय तक 56 बौद्ध यात्री चीन और जो पड़ोसी देश से वहां से आ चुके थे। तो सोचिए सेवेंथ सेंचुरी तक 56 यात्री, इसके बाद से भी आए होंगे, इसके बाद से भी आए होंगे, लेकिन डेटा रिकॉर्ड तो किसी ने रखा नहीं है, सबने तो लूटा दिया। लेकिन इत्सिंग जब तक आया था तब वो बोल चुका है, गारंटी दे रहा है कि हम मुझसे पहले छप्पन यात्री आ चुके हैं। और तलाश हुई है, बारह तेरह पंद्रह पचास से ज़्यादा जो है कोरियन और जापानी यात्रियों के कुछ कुछ नोट्स और सबूत मिल चुके हैं। तो ये बात जो है ना हम लोगों को समझना होगा। अब इसमें आगे अब इसमें आगे ये भी लिखते हैं कि इत्सिंग कोई 400 हैनसोंग 657 बौद्ध ग्रंथों की पांडुलिपियां अपने साथ चीन ले गए थे। तो देखिए एक चीज़ और ये समझिए कि इत्सिंग भी 400 किताब ले गए थे, हैनसोंग तो ले ही गए, इत्सिंग भी इतनी किताबें लेके गए थे। इसमें ये लिखते हैं, विचार कीजिए जब दो बौद्ध यात्री कोई 1000 बौद्ध पांडुलिपियां चीन ले गए तो 56 बौद्ध यात्री कितनी पुस्तकें चीन ले गए होंगे। वाकई भारत बौद्ध साहित्य का अकूत खजाना था। ये है सच्चाई दोस्तों। भारत ये भारत का ये खूबी था कि विदेशी भारत में आके किताबें यहाँ से ज्ञान लेके जा रहे थे, बौद्ध साहित्य लेके जा रहे थे। आज हमारे मार्केट में क्या हाल है? आज हम लोगों के हाथों में क्या है? सेलफोन है, कंप्यूटर है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स हैं। कौन दे रहा है? चीन का है। पूरा मार्केट चीन के माल से भरा पड़ा है। आज जो है चीन जो है पूरी दुनिया को इलेक्ट्रॉनिक सामान से भर के रख दिया है। कभी वो भारत से यहाँ से ज्ञान लेके जाया करता था। हमने क्या खोया है दोस्तों, ये समझिए।
हमने क्या खोया है, हमारे पास क्या चीज़ें थीं जो कभी वो देश हम ही से लेके जाता था, आज वो इतने आगे निकल गए हैं कि वो पूरी दुनिया को बांट रहे हैं। मॉडर्न साइंस से उन्होंने जोड़ लिया। और हमारे देश में हमने क्या किया? हमने बुद्ध को तो खोया ही खोया, अब जो जो बुद्ध के जगह पर हमने जो धार्मिक ग्रंथ, अश्लीलता भरी हुई चीज़ें जो परोस दी, जो हम लोगों को आपस में बांटी तो बांटी ही, उल्टे साइंस की बजाय स्यूडो साइंस थोप दिया गया। यही तो हमने खोया तो खोया और पाया क्या, यही तो अंतर है। तभी तो हमारे देश की बनी हुई सामानें पूरे विश्व में नहीं फैली है, तभी तो हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा बेरोजगार लोग भरे पड़े हैं, तभी तो हमारे यहाँ हम आलतू फालतू बातों पर ज़्यादा चर्चा करते हैं, ज्ञान विज्ञान पे कम चर्चा होती है। क्या कारण है? यही तो हमें जांच करना है। और इन पुस्तकों से जो नोट्स हैं, इनसे हमें पता चलता है कि भारत का एक्चुअल इतिहास क्या था। चलिए, यहाँ पे ये प्रकाश पर्व जी जो हैं, इनका सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका। और इसके बाद से अरुण गागट जी का भी सुपर सुपर चैट आया है। ये लिखते हैं, समाज के लिए आपका कार्य सराहनीय है। जी बहुत शुक्रिया आपका अरुण गागट जी, बहुत शुक्रिया। तो चलिए अब आगे देखते हैं कि जो ह्वेनसांग आए थे उनके बारे में और क्या-क्या। अब मैं आप लोगों को एक वो पॉइंट दिखाता हूँ जो इन लोगों ने एक भ्रामक प्रचार फैला रखा है। इन लोगों ने एक प्रचार फैलाया है कि भाई भारत में ना जब ह्वेनसांग आए थे सेवेंथ सेंचुरी में तो कुंभ का मेला लगता था। ये फेक न्यूज है, फेक न्यूज तो है ही है। ये इतनी बड़ी फेक न्यूज है कि इन्होंने सेवेंथ सेंचुरी में बात चल रही है बौद्ध की, बौद्ध साम्राज्य की, बौद्धों के सभ्यता की, उसमें इन्होंने कुंभ मेला दिखा दिया। ब्राह्मणीकरण, इसी को ब्राह्मणीकरण कहते हैं इतिहास का। अब मैं दिखाता हूँ ये कैसे गलत है और इसकी फैक्ट चेकिंग करके भी मैं दिखाता हूँ, देखते जाइए। अनेक इतिहास ग्रंथों एवं विवरणों में चीनी बौद्ध यात्री ह्वेनसांग की भारत यात्रा संबंधी संबंधी संदर्भों का गलत इस्तेमाल भी किया गया है। इसमें इन्होंने लिखा है डॉक्टर साहब ने कि भैया ये जो चीज़ें हैं ना, इन लोगों ने बहुत गलत संदर्भ भी इस्तेमाल किया है, मतलब अपनी चीज़ें दिखाने के लिए। मिसाल के तौर पर ह्वेनसांग ने प्रयाग में कुंभ मेले का कहीं जिक्र नहीं किया है, बावजूद इसके कुंभ मेले के इतिहास को भी ह्वेनसांग से जोड़ लिया गया है। और आप लोगों को तो पता है ब्राह्मणिकल सिस्टम का अपना कोई इतिहास नहीं है, तो हर बौद्धों की चीज को उठाकर वो अपना साबित करने की कोशिश करते हैं और उनके बच्चे ये बात समझ नहीं पाते हैं कि उनका पूरा का पूरा इतिहास ही बालू के ढेर पर खड़ा है।
और दूसरे से चोरी किया हुआ है। तो बावजूद इसके कुंभ मेले के इतिहास को भी ह्वेनसांग से जोड़ लिया गया है। दरअसल ह्वेनसांग ने प्रयाग में जिस आयोजन का जिक्र किया है वह मूल रूप से बौद्ध आयोजन था। प्रयाग में बौद्धों की महादान भूमि का वर्णन करते हुए ह्वेनसांग ने लिखा है कि तब प्रयाग का संगम दस ली के घेरे में विस्तृत था। ली जो है ना चाइना का मापने का, जैसे हम लोग आज किलोमीटर में मापते हैं, तो उस समय वो लोग ली में मापते थे, तो वो अपनी भाषा में लिखते हैं कि दस ली के घेरे में विस्तृत था। प्रयाग संगम की बात चल रही है। प्रयाग संगम समझते हैं ना, यमुना और गंगा का जो संगम है, जहाँ पे आजकल लोग जाते हैं संगम में, किला भी है एक वहाँ पे, और वहाँ पे सोए हुए एक, अ, जो हनुमान है उनकी भी मूर्ति है, उसके भी लोग पूरे दर्शन करने के लिए टूटे पड़े रहते हैं। तो वो जो संगम था सेवेंथ सेंचुरी में, वो पूरी तरह से उस समय बुद्धिस्टों की जगह थी। आज देखिए मंदिर बना के और क्या-क्या चीज़ें बना के कब्जा लिया गया है। अभी ध्यान से समझिए इस चीज़ को। तो तब दूर दूर तक बालू फैला हुआ था, भूमि ऊंची और सुहावनी थी तथा इस महादान भूमि पर दान किए जाने का शुभारंभ बुद्ध देव की मूर्ति के अलंकरण से होता था। जैसा कि मैंने कहा कि ह्वेनसांग कांची गए थे और कांची के बारे में उन्होंने लिखा है <clears throat> यह राज सिक्स थाउजेंड ली में फैला है। राजधानी कांची है जिसका क्षेत्रफल थर्टी ली है। अच्छा, ये इसमें आगे ये लिखते हैं, अनुवादक ठाकुर प्रसाद शर्मा ने बौद्ध भिक्षु का अनुवाद साधु कर लिया है। तो अब ये अनुवाद जो उन्होंने किया है ना, भिक्षु की जगह पे साधु अनुवाद कर लिया, और यहाँ टेन थाउजेंड महायानी बौद्ध भिक्षु हैं। तो अनुवाद साधु करने से भ्रम की गुंजाइश बनती है, उसी का फायदा उठा के इन लोगों ने बोल दिया कि साधु लिखा है इसका मतलब कि हिंदू का साधु होगा। लेकिन जब पूरा उसका आप अगल-बगल की चीजें पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि वो टेन थाउजेंड महायानी बौद्धों की बात हो रही है। तो ये यहाँ पे इन्होंने डॉक्टर साहब ने फैक्ट चेकिंग करके भी दिखाया है, इसी पुस्तक के जो ह्वेनसांग की भारत यात्रा है उसके, अ, जो, अ, प्राकथन है उसमें उन्होंने लिखा है। अब मैं किताब में से जो एक्चुअल नोट्स है उसमें से दिखाता हूँ कि वास्तव में, अ, प्रयाग में लिखा हुआ क्या है। हम्म, प्रयाग का उस समय नाम भी नहीं था। ये लोग इतना इनके बोलते हैं ना कि हमारे वेदों में इसमें उसमें कौन-कौन से धार्मिक किताबों में प्रयाग नाम आया है, तो ये लोग झूठ बोलते हैं, क्योंकि सेवेंथ सेंचुरी तक में भी ना प्रयाग नाम ही नहीं था। उस समय इसका नाम था पोलो इकिया, पोलो इकिया। तो पोलो इकिया जो है उसका अब ब्रैकेट में आप देख रहे होंगे कि प्रयाग नाम किया गया है। तो उस समय नाम जो है ना एग्जैक्टली प्रयाग नहीं था, बाद में नाम पड़ा है इसका प्रयाग। अच्छा जी, अब ये देखिए, अब प्रयाग के बारे में क्या लिखा है उन्होंने एग्जैक्टली ह्वेनसांग ने, वो आप पढ़िए, समझिए, तब आपको पता चल जाएगा कि कुंभ वाले मेले की जो बात है वो कितनी जो है फेक न्यूज है। ये लिखते हैं, यह राज्य 5000 ली के घेरे में है और राजधानी जो दो नदियों के बीच में बसी हुई है वह लगभग 20 ली के घेरे में है। तो ये दो नदी वही है, यमुना और गंगा। अच्छा, आगे ये लिखते हैं, अन्न की पैदावार जिस प्रकार अधिक होती है उसी प्रकार फलों की भी बहुतायत है। प्रकृति गर्म और सह्य है तथा मनुष्यों का आचरण सभ्य और सुशील है। लोग विद्या से प्रेम तो बहुत करते हैं परंतु धार्मिक सिद्धांतों पर दृढ़ नहीं है। ये देखिए इन्होंने लिखा है एक पॉइंट को कि विद्या से प्रेम तो करते हैं परंतु धार्मिक सिद्धांतों पर दृढ़ नहीं है। तो यहाँ धार्मिक कहने का मतलब ये मत समझिए कि धार्मिक शब्द आ रहा है इसका मतलब कि किसी ब्राह्मण धर्म की बात हो रही है। उस समय जो धार्मिक बात भी जो कही जाती थी, अनुवादक लोग इस तरह से अनुवाद करते हैं, इसका मतलब है बौद्ध मार्ग की ही बात हो रही है। अच्छा, यहाँ पे आगे देखिए क्या लिखते हैं, यहाँ पर दो संघाराम हैं जिनमें थोड़े से भिक्षु ही हीनयानी बौद्ध धर्म के निवास करते हैं। ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट को। यहाँ पे दो संघाराम हैं जिसमें से थोड़े से भिक्षु ही यानी, ही ने लिखा हुआ है, एक्चुअल में ही यानी होता है। तो ये जो ही यानी जो थे ना उस समय तक, पहले अशोक, सम्राट अशोक के समय में पहली दूसरी सदी तक जो हीयान था वो लोग ज्यादा होते थे, लेकिन सेवेंथ सेंचुरी तक आते आते हीयान जो है कम होते गया, महायान बढ़ते गया। इसीलिए विदेशों में ज़्यादातर एक दो देश को छोड़ दिया जाए, चीन के कुछ पोर्शन नहीं, श्रीलंका के कुछ पोर्शन को और बर्मा यानी म्यांमार के पोर्शन को छोड़ दिया जाए, तो बाकी पूरे जितने बुद्धिस्ट देश हैं वो लगभग महायानी हैं। यही दो जो है ना इनमें हीयानी पाए जाते हैं, और बर्मा तो कंप्लीट हीयानी है, जो मूर्ति वूर्ति नहीं बनवाता है बुद्ध की, महायानी लोग बनवाते हैं। तो ये देखिए उस समय वहां पे जो है ना हीयानी सिर्फ दो ही संघाराम थे, ठीक है। तो अब क्या हो गया, ये समझिए इस बात को, तो बोल दिया कि हीयानी, महायान का यहाँ पे नाम नहीं लिया इन्होंने। तो जब महायान का नाम नहीं लिया तो अगला पॉइंट ये देखिए कि कई देव मंदिर हैं। अब देखिए ध्यान से देखिए, समझिएगा इस पॉइंट को। हीयानी जो है टेम्पल नहीं बनाते, ठीक है, टेम्पल नहीं बनाते, उनके संघाराम है। दूसरा इन्होंने क्या सेंटेंस कहा, कई देव मंदिर है, यानी जो टेम्पल बनाते हैं वो अब महानी महायानियों की बात हो रही है। अनुवादक ठाकुर प्रसाद शर्मा ने क्या लिख दिया, कई देव मंदिर है और बहुसंख्यक धर्म के विरोधी धर्मावलंबी हैं, रहते हैं। तो यहाँ से लोगों में ना गलतफहमी क्या फैल जाती है कि यार ये जो ये देव मंदिर आ गया ना तो हिंदुओं की बात चल रही है। अरे नहीं भाई साहब, यही तो आप लोगों ने गड़बड़ कर रखा है और हमारे समझने वालों ने भी गड़बड़ कर रखा है। यहाँ पे बात चल रही है हीनयान महायान की। हीनयानी जब बात आ गई यानी कि जो लोग देव मंदिर नहीं बनवाते, जो लोग बुद्ध की मूर्ति नहीं बनवाते, सिर्फ विपश्यना करते हैं, उनकी बात यहाँ पे लिखी है। और दूसरा जो अनुवादक हैं शर्मा जी हैं चूंकि, तो ये लोग इस तरह से अनुवाद भी करते हैं कि सामने वाले तो भ्रमित होगा ही होगा और अपने बच्चों के लिए पॉइंट्स भी छोड़ देते हैं। तो ये जो कई देव मंदिर की बात आ रही है, ये बुद्ध के देव मंदिर की बात आ रही है, महायानियों की, जिसमें बहुसंख्यक संघ के विरोधी धर्मावलंबी रहते हैं। तो ये विरोधी धर्मावलंबी की जो बात आ रही है, ये हीनयान के विरोधी की बात आ रही है। ये पॉइंट ध्यान दीजिएगा, हीनयान का विरोधी कौन है? तो ये है, याद कीजिए कौन है, ये महायानी है। उस समय भार, भारत में, अच्छा इसमें आगे इन्होंने इस बात का वर्णन भी किया है, कई जगह आप जाएंगे तो हीनयानी का और ये महायानियों का आपस में शस्त्रार्थ भी दिखाया है कि ए, एक जो है दूसरे को हरा कर अपना वहां वर्चस्व कायम करता है। तो अनुवादक लोग इन पॉइंट्स को इतने अच्छे से नहीं लिख पाते हैं जिससे भ्रम फैलता है, समझिएगा आप। अच्छा आगे अब देखिए, ये पॉइंट यहाँ पे लिख दिया है, एक लाइन इन्होंने ऐसा लिखा कि जिसको ये लोग गलत प्रचार कर देंगे, इसको डाल देंगे कि नहीं नहीं हिंदुओं की बात हो रही है, हिंदू कहीं नहीं लिखा है, ध्यान दीजिएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, फिर आगे से पूरे बुद्ध की ही बात आएगी। क्या लिखते हैं आगे, राजधानी के दक्षिण पश्चिम दिशा में चंपक वन में एक विशाल धम्म स्तूप सम्राट अशोक का बनवाया हुआ है। यद्यपि इसकी नींव भूमि में धंस गई है तो भी सौ फीट से अधिक ऊंचा है। इस स्थान पर भगवान तथागत सम्यक संबुद्ध ने विरोधियों को परास्त किया था। इसी के निकट ही तथागत बुद्ध बुद्ध के नख और बालों सहित एक स्तूप तथा वह स्थान जहां पर चारों प्रत्येक बुद्ध बैठते और संक्रमण करते हैं बना हुआ है। तो ये उस समय देखिए सेवेंथ सेंचुरी में जो वो बता रहे हैं कि राजधानी के दक्षिण पश्चिम दिशा में चंपक वन हुआ करता था, विशाल धम्म स्तूप बना था, सम्राट अशोक के द्वारा बनाया गया था। तो सम्राट अशोक के समय में भी वो जगह थी, सम्राट अशोक उस समय भी वहां पे चीजें बनवा रहे थे, इनका अपना कोई यहाँ पे नहीं था। सिर्फ इन सारे सेंटेंस के बीच में एक शब्द आया जो महायानियों के लिए आया, क्योंकि मंदिर वही बनाते थे, देव बुद्ध और बौद्ध भिक्षुओं को ही कहा गया है, और सेवेंथ सेंचुरी है तो उस समय देव मंदिर बनवाए भी जाते थे, यानी बुद्ध के मंदिर भी बनवाए जाते थे। तो इसी चीज के अनुवाद को उठाकर ये लोग मिथ्या और गलत प्रचार करते हैं, ये चीजें आपको समझनी होगी। चलिए अब आगे मैं दिखाता हूँ। और।
फिर ये आगे बताते हैं स्तूप की ही, पूरा प्रयाग सेवन सेंचुरी में स्तूपों से, बौद्ध महाविहार से इनसे भरा पड़ा हुआ था। देखिए क्या लिखते हैं, इस अंतिम स्तूप के निकट ही एक प्राचीन संघाराम है। इस स्थान पर देव बोधिसत्व ने सतशास्त्र वैपुल्य नामक ग्रंथ में हीनयानी के सिद्धांतों का खंडन करके विरोधियों का उत्तर दिया था। आ गया ना पॉइंट इसी में। मैंने क्या कहा था कि जो विरोधी की वहाँ बात हो रही है, कुछ लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि अरे नहीं नहीं नहीं, वो देव मंदिर है ना, वो हिंदुओं की बात हो रही है। नहीं भाई साहब, वो ऊपर ही यानी था, नीचे महायानी था। देखिए यहाँ पे लड़ाई की भी बात आ गई कि इस अंतिम स्तूप के निकट ही प्राचीन संघाराम है। इस स्थान पर देव बोधिसत्व ने, देव आ गया ना कि देव बोधिसत्व, तो देव मंदिर किसका है? बोधिसत्व का है। जहां जहां इन नोट्स में देव शब्द आए, समझ जाइए देव बोधिसत्व। देखिए क्लियर लिखा हुआ है, किसी हिंदू देवी देवता की बात नहीं हो रही है। देव किसके लिए प्रयोग हो रहा है? बोधिसत्व के लिए। ने सतशास्त्र वैपुल्यम नामक ग्रंथ में हीयानी के सिद्धांतों का खंडन करके विरोधियों का उत्तर दिया था। तो ये जो बोधिसत्व हैं ये किसके हैं? महायानी हैं। ये खंडन कर रहे हैं किसका? तो हीयानी के सिद्धांत का। तो ये दोनों का एक दूसरे के विरोधी यहाँ पे इन्हीं दोनों की बात चल रही है। और ये चूंकि खुद ही चीन से आए हुए थे तो ये खुद ही महायानी थे, इसीलिए इन्होंने अपना नाम नहीं दिया है, लिखा है देव बोधिसत्व। और हीयानी का नाम लिया है क्योंकि हीयानी उस समय मूर्ति पूजा नहीं करते थे, हीयानी नहीं करते, आज भी नहीं करते। आगे ये लिखते हैं देव बोधिसत्व दक्षिण भारत का निवासी था। तो देखिए देव बोधिसत्व जो है दक्षिण भारत का निवासी था और वहां से इस संघाराम में आया था। उस दिन एक ब्राह्मण भी इस नगर में निवास करता था। अब ये दिखाया दिखाया जाएगा दोनों का शास्त्रार्थ कि ये जो जिसको हराने की बात आ रही है ना कि किस हियानी को, तो हियानी को इन्होंने ब्राह्मण कहा। ध्यान दीजिए इस बात को, हियानी को इन्होंने क्या कहा है? ब्राह्मण कहा कि इस नगर में निवास करता था। यह ब्राह्मण शास्त्रार्थ धार्मिक बहस करने में शस्त्र तर्कशास्त्र से बड़ा निपुण और प्रसिद्ध था। उसका यह ढंग था कि विरोधी के शब्दों के अर्थ पर लक्ष्य करके उसी शब्द को कितनी ही बार फेर बदल कर इस तरह प्रश्नोत्तर करता था कि विरोधी बेचारा चुप हो जाता। देव की सूक्ष्म बुद्धिमत्ता, मतलब जो महायानी हैं बोधिसत्व, वो बुद्धिमत्ता का जब उसने हाल सुना तब उसकी इच्छा हुई कि उसे भी अपने शब्द जाल में फंसाकर परास्त करे, इसीलिए इसके निकट आकर उससे पूछा। तो इन दोनों की बहस हो रही है हीयान की, महायान की। और ध्यान दीजिएगा इन्होंने ब्राह्मण किसको कहा है? ब्राह्मण कहा इन्होंने हीयानी को।
तो ये जिन लोगों को भी कंफ्यूजन है ना कि भाई नोट्स में तो ब्राह्मण ब्राह्मण शब्द आ रहा है, तो भैया ये ब्राह्मण धर्म का नहीं आ रहा है भाई साहब, क्यों आप लोग बेवकूफ़ बने घूमते हो? ये ब्राह्मण उस समय ये लोग जो बौद्ध थे उन्हीं को कहते थे, जो बौद्ध थे उन्हीं को ब्राह्मण भी शब्द नहीं था, बमण शब्द था। तो ये ही यानी था, उसको जो है एक महायानी हराता है, उसके सिद्धांतों का खंडन करता है। ये बात यहाँ पे चल रही है। और ये लोग क्या करते हैं, अरे नहीं ब्राह्मण की बात आ गई तो हम लोग जो हैं, हमारा धर्म था वहाँ पे, देखो देव मंदिर आ गया। अरे बुद्ध मंदिर है भाई साहब, वो बुद्ध का मंदिर टेम्पल की बात हो रही है। चलिए आगे दिखाता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे आप अब इस पॉइंट को और थोड़ा सा अच्छे से समझिए। राजधानी के पूर्व दोनों नदियों के संगम, ये प्रयाग की ही बात चल रही है, उनके नोट्स की मैं दिखा रहा हूँ डिट्टो कॉपी। संगम के मध्य में लगभग दस ली के घेरे की भूमि बहुत सुहावनी व ऊंची है। इस संपूर्ण भूमि में बालू ही बालू, बालू ही बालू है। प्राचीन समय से राजा लोग तथा बड़े-बड़े प्रतिष्ठित और धनाढ्य पुरुष जब उनको दान करने की उत्कंठा होती है, सदा इस स्थान पर आते हैं और अपनी संपत्ति को दान कर देते हैं। देख लीजिए ध्यान से इस बात को। प्राचीन समय से ही ये प्रयाग की जो वो है ना, जिस पे आज कुंभ का मेला लगाते हैं ये लोग, देखिए कैसे इन लोगों ने कैप्चर किया है। उसकी फैक्ट चेकिंग ये ह्वेनसांग की किताब से ही आपको हो जाएगी। और ये लोग झूठ बोलते हैं कि ह्वेनसांग ने कुंभ मेले का जिक्र किया है, नहीं किया है। देखिए एग्जैक्टली ये ठाकुर प्रसाद शर्मा का अनुवाद है, देख लीजिए उन्हीं की अनुवाद पूरे भारत में चल रही है ना, उन्हीं के नोट्स में दिखा रहा हूँ। देखिए क्या लिखते हैं। प्राचीन समय से राजा लोग बड़े-बड़े प्रतिष्ठित और धनाढ्य पुरुष जब उनको दान करने की उत्कंठा होती थी तो सदा इस स्थान पर आते हैं, वही संगम पे, और अपनी संपत्ति को दान कर देते हैं, और वो लोग डोनेट भी करते थे। इस सबब से इस स्थान का नाम महादान भूमि हो गया है। तो ये कुंभ की जो भूमि है उसको महादान भूमि उस समय नाम था। आजकल के दिनों में शिलादित्य राजा, अब याद कीजिए आप लोग शिलादित्य राजा कौन है। शिलादित्य राजा का चर्चा किया था इत सिंह ने भी, जिसने कि जातक कथाओं का संग्रह कराया था। तो अब यह लिख रहे हैं कि आजकल के दिनों में शिलादित्य राजा ने अपने भूतपूर्व पुरुषों के समान इस स्थान पर आकर अपनी पांच वर्ष की इकट्ठी की हुई संपत्ति को एक दिन में दान कर दिया। तो ये देखिए, शिलादित्य ने जातक कथाओं का कलेक्शन अपने समय में करवाया था जब 500 बनी थी। उससे पहले भी कुछ थी, उन सब का कंपाइलेशन इसी ने करवाया था सेवेंथ सेंचुरी में। इसका यहाँ पे भी नाम आ रहा है कि इसने अपनी सारी संपत्ति जो है पाँच साल में जितना कर वगैरह वसूला था सब आकर दान कर देता था, तो दान कर दिया। शिलादित्य कौन है? बुद्धिस्ट राजा है। ये इत सिंह के नोट से कंफर्म है, मैं पहले भी दिखा चुका हूँ। आगे देखते जाइए।
इस महादान भूमि में असंख्य द्रव्य और रत्नों के ढेर लगाकर पहले दिन राजा भगवान तथागत बुद्ध की मूर्ति को बहुत उत्तम रीति से सुसज्जित करता है। देख लिया आपने, राजा जो है संगम पे, जिसको ये लोग कुंभ कुंभ मेला कह रहे हैं, वहां पे क्या करते थे ये लोग, इकट्ठा होते थे और पांच साल में जितनी संपत्ति इकट्ठा किया था दान करता था। और क्या करता था वहां पे, तथागत बुद्ध की मूर्ति को बहुत उत्तम रीति रीति से सुसज्जित करता था। यानी कि पहले जो ये लोग कुंभ मेला कर रहे हैं वहां पे भगवान बुद्ध की मूर्ति हुआ करती थी। अब यहाँ पे भगवान शब्द लेके आप लोग बैठ मत जाइएगा। तो भगवा मतलब जो महामानव बुद्ध के लिए ही डेडिकेटेड वर्ड है, ये किसी ईश्वर उश्वर गॉड वॉड के लिए ये शब्द नहीं है। चलिए, तो वहां पे ये चीजें होती थी। ये हम लोगों का इतिहास है साथियों, ये समझना होगा आपको कि सेवेंथ सेंचुरी में जो कुंभ का मेला ये लगा रहे हैं वहां पे भगवान बुद्ध की मूर्ति सुसज्जित करके राजा डोनेट किया करते थे। अब आगे देखिए, हाँ, सुसज्जित करता है और बहुमूल्य रत्नों को भेंट करता है। तब स्थानीय भिक्षु होते हैं उनको और फिर बुद्धिमान और विद्वान पुरुषों को दान से सम-, सम्मानित करता है। अब देख लीजिए आपने किसको दान कह रहा है, जो स्थानीय भिक्षु हैं और उनको फिर बुद्धिमान और विद्वान पुरुषों को दान से सम्मानित करता है। तो जितने भी वहाँ भिक्षु थे या और भी जो इंटेलेक्चुअल लोग थे, सब लोगों को ये डोनेट करता था। और देखिए आगे क्या लिखा है, इसके उपरांत स्थानीय अन्य धर्मावलंबियों की बारी आती थी और सबके अंत में विधवा और दुखी अनाथ बालक और रोगियों तथा दरिद्र और महंत लोगों को दान दिया जाता था। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि अन्य धर्मावलंबियों, अब आपको पता है कि भारत में बौद्ध के अलावा जैन मार्ग भी अच्छा खासा प्रभाव में था, उनके भी जो लोग आते थे उनको भी डोनेट किया जाता था। आजीवक भी थे और भी मत के लोग थे, तो उन लोगों को भी ये लोग देते थे। लेकिन कहीं भी यहाँ हिंदू धर्म की या ब्राह्मण धर्म की इसकी चर्चा नहीं आ रही है, ये बात आप समझिएगा। चलिए, अच्छा, इस इसके बाद से आगे आप देखिए कि ये आगे ये लिखते हैं कि इस प्रकार अपने संपूर्ण खजाने को खाली करके और भोजन इत्यादि दान करके अपने मुकुट और रत्नों की माला को दान कर देता है। प्रारंभ में अंत तक सर्वस्व दान करते हुए कुछ भी रंज नहीं होता है। मतलब सारी चीजें ये लोग दान कर देते थे, इस तरह की बातें हैं। फिर यहाँ पे जैसे कि आप, मैंने अभी बताया कि उस समय जैन लोग भी रहते थे और जो लिखा है ना अन्य मतवा मतावलंबी, धर्म मतावलंबी, तो वो जैन लोग होते थे, क्योंकि उसका जिक्र ना अगला ये सेंटेंस देखिए लास्ट वाला, इसमें लिखा हुआ है।
महादान भूमि के पूर्व की ओर दोनों नदियों के संगम में प्रत्येक दिन सैकड़ों मनुष्य स्नान और प्राण त्याग करते हैं। इस देश के लोगों का विश्वास है जो कोई स्वर्ग, ये इन्होंने अनुवादक ने यहाँ स्वर्ग लिख दिया है, और ये प्राण त्याग वाली जो बात है ना, ये जैनी लोग करते हैं। इससे आपको ये पता चल पा रहा होगा कि जो प्राण त्याग करते थे उन्हीं लोगों का विश्वास है कि कोई स्वर्ग, ये देखिए, में जन्म लेना चाहे वह केवल एक दाना चावल खाकर उपवास करे, फिर संगम में डूब मरे तो अवश्य देवकोटि में जन्म पावे। तो ये जैनियों के लिए बात हो रही है, क्योंकि वही लोग जाके अपनी जान देते थे। आत्महत्या करने की जो प्रथा थी, महावीर जी के बारे में कहा गया है कि वो बैठे-बैठे उनका शरीर से प्राण उखड़ गया, चले गए। तो ये लोग सुसाइड वाली जो बातें आती थी वो इनमें आती थी, तो उनके बारे में ये लिखा गया है कि वही लोग जाके वहाँ पे करते थे। उन लोगों का कहना है कि इस जल में स्नान करके महापातक धुल जाते हैं। तो देखिए उनके ही बारे में ये चीज़ कहा गया है कि भैया जब ये इस स्नान करेंगे, जो आप लोग सुनते हो ना गंगा में, गंगा स्नान कर लो सारे पाप धुल जाएंगे, तो ये उसके लिए है कि वो धुल जाएंगे। अब कोई ये मत सोच ले कि ये ब्राह्मण धर्म की बात हो रही है, क्योंकि ब्राह्मण धर्म जो है वो पूरा बौद्ध और जैन मार्ग का कॉपी पेस्ट है, ये आपको पता ही है। तो ये चीज़ भी वहाँ से इन लोगों ने कॉपी की हुई है। आज भी आप ये तो सुनेंगे कि हाँ गंगा जाके नहा लो तो वो हो जाएगा, लेकिन ये वाला नहीं सुनेंगे कि जाके वहाँ पे अपने प्राण त्याग देना, क्योंकि प्राण त्यागने वाला जैनिज्म में पाया जाता है। वही बात यहाँ लिखी है, लेकिन वो चीज़ नहीं ली है इन लोगों ने। ये क्या ले लिया कि गंगा में नहा लो तो पाप धुल जाएंगे। तो कुछ कुछ चीज़ें जो इनके सहूलियत बनी वो वो चीज़ें इन्होंने पेस्ट कर ली। अच्छा, इसके बाद से है कि इस कारण यहाँ अनेकों प्रांत बहुत सात दिन तक निराहार रहकर उपवास करते हैं। देखिए उपवास वगैरह की बातें आ रही है। फिर अपने अपने जीवन को समाप्त कर देते हैं, आत्महत्या की बातें आ रही है, देख लीजिए पूरा। तो इस तरह से जो है ना, फिर आगे ये लिखते हैं, एक समय जब शिलादित्य राजा यहाँ दान किया था, उन दिनों एक बंदर नदी के कुछ दूर पर रहता था। अब एक छोटी सी कहानी भी उन्होंने डाल दी है कि बंदर वगैरह भी वहाँ पे एक बंदर सुसाइड करने की घटना मिली थी। जैसे बहुत जगह पे पशु पंछी पंछी जो हैं उनके सुसाइड की घटना मिली है कि पंछी जो है जाकर दीवार में लड़ लड़ कर मर जाते हैं या कहीं पर जाकर अपने प्राण त्याग देते हैं, इस तरह की भी। तो ये जो नोट्स होता है ना, उसमें जो लेखक है उसको कुछ कुछ कहानियाँ कहीं से सुनी होती है तो वो चीज़ें भी उसमें डालते हैं। तो इस तरह की जो है बातें यहाँ पे पूरे प्रयाग में आपको दिखा, लेकिन कहीं भी आपको एक सिंगल ये बात नहीं मिला कि यहाँ पे कोई ब्राह्मण धर्म था। उस जगह पे पूरा का पूरा बौद्धों का प्रभाव, राजा भी बौद्ध, हर चीज़ मिल रही है सेवेंथ सेंचुरी में। साथियों सोचिए, इनके जो कुंभ का मेला हमें बताया गया है कि बारह साल में एक बार लगता है, छः साल में अर्ध कुंभ लगता है, कब से लग रहा है दोस्तों, पता लगाइए तो जरा। क्योंकि सेवेंथ सेंचुरी में तो ह्वेनसांग बता रहा है कि सदियों से जब से आ रहा है तब से बौद्ध राजा ही आके यहाँ डोनेट कर रहे हैं। तो भैया कुंभ का मेला लगता कब था आपका?
दोस्तों ये है सच्चाई, ये है फैक्ट चेकिंग कि विदेशी जो हैं वो आकर नोट्स लिख लिख कर, खोज खोज कर सारी बातें लिख गए और हम लोगों को जो हमारे पास कोई न सबूत है न एविडेंस है, बस कथा कहानी कपोड़ दो, मुंह खोला शब्द कपोड़ा, हो गया सबूत, क्योंकि मुंह से कपोड़ दिया है वही सबूत मानना पड़ेगा। तो इस तरह से हमारे जो है ना, इस तरह से भारत के इतिहास को बर्बाद किया गया है और ख़राब किया गया है। तो ये पूरा इतना ही इन्होंने प्रयाग के बारे में लिखा हुआ है। ये थी सच्चाई दोस्तों प्रयाग की, और इसकी फैक्ट चेकिंग आप देख लिए होंगे। अब क्या होता है कि कुछ लोग क्या करते हैं ना कि कुछ ऐसा दिखाएंगे कि अरे ह्वेनसांग जो है तो बोलता है कि बुद्धिस्ट लोग कौन से कौन से लोक में पहुंच जाते हैं, देवलोक में पहुंच जाते हैं। इसका मतलब कि बुद्धिस्ट लोग ईश्वर पे और देवों पे विश्वास करते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, ये बहुत भ्रामक स्टेटमेंट ये लोग प्रचार करते हैं, इसकी भी फैक्ट चेकिंग कर देता हूं मैं। ये लोग एक कहानी सुनाते होंगे आप लोगों को कि अंकोर वाट मंदिर का, कि चोल जो राजा हुआ करते थे वो जाकर हिंदू राजा थे, जाकर आठवीं नौवीं सदी में सातवीं सदी में जाकर अंकोर वाट का मंदिर बनवा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, इस तरह का भ्रामक प्रचार करते हैं। सच्चाई ये है दोस्तों कि जैसा कि मैंने दिखाया था अपने स्ट्रीम में यूनिटी ऑफ इक्वालिटी वाले में भी, कि ट्वेल्थ सेंचुरी में भी बौद्ध राजा थे वहाँ पे और सेवेंथ सेंचुरी में भी बौद्ध ही राजा थे वहाँ पे। ये भी मैं अभी दिखा देता हूँ। चोल वंश के बारे में क्या लिखा है ह्वेनसांग ने, इससे आपकी फैक्ट चेकिंग भी हो जाएगी। उस समय चोल को चुलिए कहा गया है, इन्होंने चुलिए लिखा हुआ है, चुल्य अथवा चोल। तो वहाँ पे जब ये जाते हैं तो बोलते हैं कि ये बहुत वीरान और जंगली देश है, दलदल और जंगल बराबर फैलते चले गए, यहाँ यहाँ डाकू डाकुओं के झुंड ब झुंड दिन दहाड़े घूमा करते हैं। वहाँ पे इनका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था तो उन्होंने लिखा है कि यहाँ तो दिन दहाड़े डाकू घूमते हैं, यहाँ का मनुष्य क्रूर और दुराचारी है, यहाँ के लोगों के स्वभाव में निर्दयीपन कूट कूट कर भरा भरा पड़ा है, ये लोग विरुद्ध धर्मावलंबी हैं, जो दशा संघारामों की है वही भिक्षुओं की भी है, सब के सब बर्बाद और मलिन है। देखिए इन्होंने ये पॉइंट लिखा, इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा। इन्होंने कहा कि जब ये चुल्ल या चोलों के देश में गए तो वहाँ का जो पूरा देश ही जो है उसके बारे में इनका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था। लिखे कि वो पूरे के पूरे सब वो डाकुओं का झुंड घूमते हैं, यहाँ तक कि वहाँ के जो पूरे के पूरे संघाराम हैं, जो भिक्षु हैं, वो भी उसी तरह से हैं, मतलब लठमारा टाइप के हैं, ये लोग अच्छे वो नहीं हैं। लिखते हैं कि हैं भिक्षु ही और वो, लेकिन ये क्या करते हैं, इस तरह के हैं, विरुद्ध धर्मावलंबी हैं, जो धर्म धर्म उनमें दिखना चाहिए वो चीज़ नहीं है, उसके विरुद्ध है।
तो वहाँ पे ये बताते हैं कि कोई दस देव मंदिर और बहुत से निग्रंथ लोग हैं। ध्यान दीजिएगा इस बात को, कोई दस देव मंदिर, देव मंदिर आया है यानी कि महायानियों के दस देव मंदिर हैं, बुद्धिस्टों के दस देव मंदिर हैं जो महायान शाखा के हैं, और बहुत से निग्रंथ लोग हैं। निग्रंथ समझिए इस बात को, निग्रंथ मतलब जैनियों की बात हो रही है, साउथ में जैन लोग भी पाए जाते हैं ना, तो इनकी बात हो रही है। यहाँ पे ब्राह्मण धर्म की कतई बात नहीं हुई है। ये देख लीजिए दोस्तों, सेवेंथ सेंचुरी में भी ब्राह्मण धर्म साउथ में भी नामो निशान नहीं है। वो बोल रहा है कि भले ही वहाँ के लोग जो हैं बुद्धिस्ट बने घूम रहे हैं, लेकिन वो भी सब के सब बर्बाद हैं, वो सही नहीं है। इवन वो बताते हैं कि वहाँ जैनी लोग भी हैं, देव मंदिर भी है, सब है, ये बातें लिखते हैं। आगे देखिए, नगर के दक्षिण पूर्व थोड़ी दूर पर एक स्तूप सम्राट अशोक का बनवाया हुआ है। अब देखिए वहाँ पे जो चोल वंश है वहाँ पे भी ये बताते हैं कि यहाँ पे भी सम्राट अशोक का बनवाया हुआ है। सोचिए सम्राट अशोक कितने बड़े थे, कितना बड़ा साम्राज्य था कि पूरे भारत में जहाँ जहाँ ये घूम के गए हर जगह इन्होंने चर्चा किया कि सम्राट अशोक का बनवाया हुआ ये था। और सेवेंथ सेंचुरी में सम्राट अशोक कितने लोकप्रिय थे, कितने लोग जो है विदेशी आके हर जगह उनका नाम मेंशन कर रहा है, तो सम्राट अशोक का नाम भुलाया किसने और कब भुलाया? दोस्तों ये समझने की जरूरत है। कब से हम लोगों को भारत से सम्राट अशोक को हटाकर राम कृष्ण को हमें पकड़ाया गया, कब से ब्रह्मा विष्णु महेश पकड़वाया गया। ये बंदा पूरा भारत घूम रहा है, इसको कहीं पे राम, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, दुर्गा, काली नहीं दिख रही हैं, इसको बस सम्राट अशोक दिख रहे हैं, स्तूप दिख रहे हैं, तरह तरह के हीनयान महायान की चीजें दिख रही हैं, निग्रंथी भी दिख गए। देखिए जैन जैनियों तक की ये बात कर रहे हैं, इनको ब्राह्मण धर्म कहीं नहीं दिख रहा। तो ये समझना होगा दोस्तों कि कैसे सेवेंथ सेंचुरी भारत का क्या इतिहास था। तो ये लिखते हैं आगे यहाँ पे कि जो स्तूप था ना सम्राट अशोक का बनवाया हुआ था, इस स्थान पर प्राचीन काल में तथागत भगवान ने देवता और मनुष्यों की रक्षा के लिए आध्यात्मिक चमत्कार को प्रदर्शित करते हुए विशुद्ध धर्म का उपदेश करके विरोधियों को परास्त किया था। देखिए ये अनुवाद की अनुवादक जो है लिख दिए हैं अनुवाद करते हुए आध्यात्मिक चमत्कार को प्रदर्शित करते हुए, ये अलंकारित शब्द है, इस चीज को समझिएगा, क्योंकि बौद्ध मार्ग जो है ना उसमें कोई चमत्कार होता नहीं है। तो यहाँ पे इनके कहने का मतलब है कि आध्यात्मिक चमत्कार मतलब स्पिरिचुअलिज्म, जो तथागत भगवान जो है ना उन्होंने मनुष्यों की रक्षा के लिए आध्यात्मिक चमत्कार को प्रदर्शित करते हुए विशुद्ध धर्म का उपदेश करके विरोधियों को, पूरा स्टेटमेंट ध्यान से सुनिएगा, ये कैसे ये लोग भ्रमित करते हैं। कहेंगे कि अरे उसमें तो चमत्कार कैसे लिख दिया है। अरे भाई साहब, पूरा स्टेटमेंट आगे लिखा हुआ है कि विशुद्ध धर्म का उपदेश करके विरो-, विरोधियों को परास्त किया, कोई आध्यात्मिक चमत्कार नहीं दिखाया इन्होंने। आध्यात्मिक चमत्कार का प्रदर्शन कहने का मतलब है कि उन्होंने इतने ज़्यादा इंटेलेक्चुअल ढंग से उन्होंने अपने उनका जो धर्म था उसका उपदेश दिया जिससे कि विरोधी परास्त हुए थे। यहाँ पे ये स्टेटमेंट है, इस चीज़ को आपको समझना होगा। फिर आगे जो है ये लिखते हैं कि यहाँ पे फिर कैसे शस्त्रार्थ हुआ था, तो वो शस्त्रार्थ देते हैं कि एक अरहत रहता था। अरहत कौन होते हैं? ध्यान दीजिएगा, अरहत कौन होते हैं? बौद्ध भिक्षु ही होते हैं। तो इनका जो है देव बोधिसत्व के साथ शस्त्रार्थ हुआ। तो ये पूरा दिया हुआ है कि वो एक जहाँ जिस गुफा में रहता था वहाँ पे वो गए थे, गए तो वो अपने कुछ बिछा कर बिछौना एक ही रखा था, वो सो गया। ये गए तो उसके पास कोई चटाई नहीं थी, तो वो जाके ज़मीन पर घास फूस बिछा के बैठ गए। आधी रात में उठा, आधी रात में उठा तो आधी रात से इनका डिबेट शुरू हुआ। डिबेट शुरू हुआ तो इन्होंने उससे प्रश्न पूछना शुरू किया। जब सात बार उन्होंने छह बार प्रश्न पूछा, छह बार उत्तर दे दिया। ये देखिए महायान अहीयान दोनों की लड़ाई यहाँ पे, यहाँ पे भी दिखाई जा रही है। तो जब सातवीं बार इन्होंने पूछा देव बोधिसत्व ने, तो वो नहीं बता पाया अरहत, तो उसका मुंह निरुत्तर हो गया। जब निरुत्तर हो गया तब क्या हुआ कि फिर वो जो है, ये देखिए यहाँ पे क्या सेंटेंस लिखा है कि अपनी देवी शक्ति का गुप्त रीति से प्रयोग करके वह तुषित लोक में गया और मैत्रेय से उन प्रश्नों को पूछा। ये पॉइंट को ये लोग दिखाते हैं। यहाँ पे दोस्तों समझना होगा कि ये कहानी जो है ना, उस समय ह्वेनसांग को किसी ने सुना ही होगी कि वो ह्वेनसांग तो देख नहीं रहा है, तो उसको किसी ने सुना दिया कि भैया वहाँ पे जो डिबेट हुआ था ना, जब वो सातवां प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाया तो तुषित लोक में, तुषित लोक कैसे जाते हैं, बैठ के ध्यान में आप सोचिए, उस उत्तर को खोजिए कि बोधिसत्व अगर हमारी जगह पर होते हैं तो क्या उत्तर देते हैं। इसी को कहते हैं, इनमें परलोक नहीं होता है। तो ध्यान मग्न हो गया, ये ध्यान से पढ़िए इस चीज को। हाँ, गया और मैत्रेय से उन प्रश्नों को पूछा। मैत्रेय ने उसका उचित उत्तर बतला, बतलाकर यह भी बता दिया कि वह प्रसिद्ध बोधिसत्व देव है जिसने कल्पों तक का धर्माचरण किया है और भद्रकल्प के मध्य में बुद्धावस्था को प्राप्त हो जाएगा। तुम इस बात को नहीं जानते हो, तुमको उचित है कि इसकी बहुत बड़ी प्रतिष्ठा के साथ पूजा करो। तो ये अनुवादक जो है ना ठाकुर प्रसाद शर्मा इस तरह से अनुवाद किए हैं कि लोग थोड़े से भ्रमित हो जाते हैं। यहाँ समझने की बात यह है कि जब सातवां प्रश्न नहीं दिया तो ध्यान मग्न हो गया, ध्यान मग्न होके कुछ अपना सोचा होगा, कर कर के आया, फिर उसके बाद से उसके मन में ऐसा आया कि जो भी उसके मित्र हैं उसको ये बता रहे हैं कि यार इसका उत्तर ये होना चाहिए, और सामने वाला जो है खुद ही बोधिसत्व है।
तो फिर वो अब आके आगे क्या उत्तर देता है, वो कहता है कि थोड़ी देर में वह अपने आसन पर लौट आया और फिर स्पष्ट रीति से व्याख्या करने लगा। इस समय की भाषा और व्यवस्था बहुत ही शुद्ध थी, जिसको सुनकर देव ने कहा, देव मतलब बोधिसत्व देव, यह तो व्याख्या मैत्रेय बोधिसत्व के पुनीत ज्ञान से आविर्भूत हुई है। हे महापुरुष, तुम में यह सामर्थ्य नहीं है ऐसा विशुद्ध उत्तर तलाश कर सको। इस बात को स्वीकार करते हुए वास्तव में तथागत की ही कृपा है, वह अरहत अपने आसन से उठा और देव बोधिसत्व के चरणों में गिरकर उनकी स्तुति पूजा करने लगा। तो ये दिखाया गया है कि जो देव बोधिसत्व थे उन्होंने एक अरहत को कैसे हराया था, और इसीलिए इन्होंने शुरू में लिखा था कि यहाँ के जो संघाराम है, जो भिक्षु हैं, वो भी सब बर्बाद हैं। तो जो बर्बाद थे उनमें से जो, जो सबसे इंटेलेक्चुअल अरहत था उसको देव बोधिसत्व से डिबेट दिखाया गया है, वो हार गया, फिर उनके पैर पे पड़ गया। इस, इस कहानी में जो अलंकारिक भाषा होती है, जब कोई बंदा जाता है उसको कोई सुनाएगा तो अलंकारित चीज़ें जोड़ दी जाती हैं कि जब सातवां नहीं दे पाया तो वो उनके मैत्रेय से जाके पूछा तो उत्तर, इसको ले <laughs> लोग सोचते हैं कि क्या इनमें भी देवी देवता है? नहीं भाई साहब, बुद्ध मार्ग में कोई देवी देवता नहीं है। सेवेंथ सेंचुरी की लिखी हुई बातें जो हैं उसमें जब लोगों कहानी सुनाते हैं तो कुछ मिर्च मसाला जोड़ देते हैं। तो वो बंदा जो सुनेगा वो एज it is लिखेगा ना। न्यूज़पेपर क्या करता है, न्यूज़पेपर की कोई दावा करता है कि हमारे यहाँ पुनर्जन्म है तो न्यूज़पेपर वाला जाता है, बच्चा जो जो कहेगा उसको लिख देगा कि इस बच्चे ने ये ये कहा। इसका मतलब ये थोड़े होता है कि वैसा हुआ ही होगा। तो यहाँ पे <laughs> ये चीज़ें जो जो कहानी उनको बताई गई है डिबेट की, वो पोर्शन उठा के ह्वेनसांग ने लिख दिया। इससे ये कहीं नहीं साबित होता है कि ये लोग किसी देव ईश्वर और इस तरह की बातें करते थे, ठीक है ना। तो कुल मिला के मैंने यहाँ पे आज दो पॉइंट आप लोगों को कवर किए हैं। एक प्रयाग वाला पोर्शन जो कुंभ मेले के बारे में बताया गया, दूसरा चोल वंश के बारे में कि सेवेंथ सेंचुरी में भी वो पूरी तरह से बौद्ध मार्गियों से ही भरा पड़ा हुआ था। और आगे के जो पार्ट होंगे तो अन्य जो राज्य हैं जिनके बारे में चीज़ें बताई गई हैं उन पे भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो चलिए, ये था आज का ये सेशन, और इसके बाद से जो है मैं लिंक शेयर करता हूँ, किसी को कोई पॉइंट हो वो आ सकते हैं और इस पर डिस्कशन कर सकते हैं। हम्म, चलिए मैंने लिंक शेयर कर दिया है।
अच्छा, इसके स- इसके बाद जो है आप लोग आ- आइए और जिनको डिबेट भी करना है ना, डिबेट करें, तमीज़ और तहजीब में रहकर डिबेट करेंगे, अपनी बातों को रखेंगे। बेसिकली डिबेट का पहलू क्या होता है, आपके पास कुछ ऐसे पॉइंट्स हों जो आपको लग रहा हो कि आप उसमें सही हैं, तो वो पॉइंट को रखिए, सबूत दिखाइए, फिर हम अपना सबूत दिखाएंगे या हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। इसमें कोई बहसबाजी, हो हल्ला करने की ज़रूरत भी नहीं होती है। तो इस तरह से आप लोग अगर सही पहलू पर रख पाएंगे बातों को तो बहुत अच्छा डिबेट होगा, हमारे भी ज्ञान में इजाफा हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि आपके पास अ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं तो वो दिखाएंगे तो। चलिए, अच्छा, यहाँ पे कार्तिक आए हुए हैं, चलिए पहले इनसे बातें करते हैं। बताएं कार्तिक, क्या कहना चाहते हैं? कार्तिक हमें सुन पा रहे हैं?
हाँ, हेलो।
हाँ जी, हेलो,
हेलो।
बताएं बत- कार्तिक। हाँ हाँ, बोलें बोलें,
हाँ सर, मैं किस किताब से रेफरेंस दिखाऊं आपको?
क्या दिखाना चाहते हैं?
सर सर, किताब का नाम दिखा दो, पहले दिखा दूँ?
पहले आप ये बताइए कि आप आप कोई डिबेट करना चाहते हैं, किसी मुद्दे पर बात करना चाहते हैं, कुछ पहले बताएं तो सही।
सर इंसान तो इंसान का आप कहाँ तक बता दिए हैं, मतलब वो कहाँ तक पहुँचा था अभी?
आपने देखा कि नहीं देखा, पहले ये बताइए।
हाँ, थोड़ा सा।
अच्छा, थोड़ा सा देखा था। तो यही तो आपकी गलती है ना, आप पूरी चीज़ें कभी देखते नहीं हैं और आके मुझसे ही पूछते हैं कि भाई आप कहाँ तक बता दिए हैं।
हाँ लेकिन मैं, मैं
तो ये तो आपकी गलती है ना।
हाँ लेकिन मेन मेन पॉइंट। नहीं, आपका इतना।
चलिए अब बताइए मुझे, आप इतना आपने अभी मैं चेक कर लेता हूँ ना, अभी पता चल जाएगा।
अरे,
चलिए बताइए, ह्वेनसांग जो था भारत में क्या करने आया था?
तो वो अपना बुद्धिस्ट रिलीजन का किताब कलेक्ट करने आया था।
अच्छा अच्छा। अच्छा, वो भारत से वेद और रामायण महाभारत गीता कलेक्ट करके क्यों नहीं ले गया?
लेकिन वो लेख तो करके गया।
कहाँ पे गीता का उल्लेख किया है, रामायण महाभारत का कहाँ पे उल्लेख किया है?
वेद का तो करके गया ना।
वेद में कहाँ उल्लेख करके गया है? चारों वेदों का नाम उसने पिंग लिख रहा है, शान लिख रहा है, ये सब वेद का नाम है क्या? हम्म शान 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 जो है, शान वेद का नाम है।
सर रुकिए ना, दिखाते हैं।
अब पिंग जो है वो वेद का नाम है।
अरे अरे रोकिए ना सर, दिखाने दीजिएगा तब ना।
अरे आप हम तो देख ही लेंगे, आपके दिखाने स- के लिए थोड़े मोहताज है, मेरे पास तो किताब पड़ी हुई है। आप पेज नंबर बोलिए, मैं बताता हूँ ना आपको क्या लिखा हुआ है। पहले आप मुझे ये बताइए कि 7th century में जब ये आया, ये ऐसा मत कीजिए नहीं तो मैं वो कर दूँगा फिर। इस तरह से अपना स्क्रीन जो है ना स्लेट पे ऐसे मत घुमाया कीजिए, नहीं तो मैं फिर वो कर दूँगा, स्क्रीन सिंगल कर दूँगा मैं, कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपको लिंक ऑफ़िशियल लिंक जो है वो आप दिखाएँगे तो फिर मैं यहाँ पे शेयर कर दूँगा।
अरे सर अरे सर ये तो सैमुअल बील की किताब है। ये तो इंग्लिश ट्रांसलेशन है, इसमें कोई ब्राह्मण ब्राह्मणवादी थोड़ी ट्रांसलेट किया है।
हाँ, तो हाँ, हाँ, अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा, ठीक है, ठीक है। तो मैक्स मूलर का वेद पढ़ा जाए? हैं जी? मैक्स मूलर का मैक्स मूलर भी तो वो भी तो कोई बुद्धिस्ट तो था नहीं, वो भी तो अंग्रेज़ ही था ना, जर्मन ही था ना।
हाँ।
उसने भी वेद का जब ट्रांसलेशन किया तो उसमें क्या दिक्कत आ जाती है? जो ब्राह्मणवादी लोग हैं, उनको क्या दिक्कत आ जाती है मैक्स मूलर का पढ़ने में? वेद।
सर मैं कौन सा वेद पढ़ता हूँ, मैं बस दिखा रहा हूँ।
हाँ, तो आप आप तो मुझे बताइए ना किस पेज पर रामायण, महाभारत, गीता की चर्चा है?
तो इस बुक के हिसाब से मैं आपको दिखाऊँगा, ये तो सीधा इंग्लिश ट्रांसलेशन है। वो सैमुअल बील का जिसका आप भी कहे थे।
हाँ, तो सीधा सैमुअल will का सैमुअल will ने कौन-सी सदी में किया था?
वो अरे आप ही तो बताए अभी। आप इसमें पढ़िए पेज नंबर।
हाँ, तो बताइए ना कौन-सी सदी में किया था? आप मुझे बताइए ना कौन-सी सदी में किया था?
सदी।
आप डर क्यों रहे हैं? सैमुअल बील का आप दिखाना चाह रहे हैं, मैं तो देखूँगा ही देखूँगा। आप ये तो बताइए पहले कि आप जो है कौन-सी सदी में सैमुअल will ने ट्रांसलेशन किया था?
हाँ, ये नहीं पता हमको, लेकिन इसमें तो सैमुअल बील का ही।
नहीं, नहीं पता है नहीं पता है तो नहीं पता है तो रुकिए थोड़ा-सा, इतना भागने की ज़रूरत क्या है? अब बताइए मुझे कि ह्वेनसांग जो है, भारत में आपके वेद का चर्चा कर दिया, चारों वेद का नाम लिया उसने?
हाँ, जब वो जयसेन से मिलने गया था, ये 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 नाम
बत- हाँ, हाँ, बताइए। चलिए दिखाइए तो दिखाइए तो कहाँ पे लिखा हुआ है चारों वेदों का नाम?
नाम नहीं लिखा है, फोर वेदास डायरेक्ट लिखा है।
हुँ, क्या? अरे तो 4 वे- वेदा वाज़ डायरेक्टेड लिखा है तो 4 वेदा आपके होते कहाँ हैं? आपके तो 3 वेदा है ना। आपके तो 3 वेदा है ना?
एक एक अथर्ववेद भी तो है।
हैं जी? अरे अथर्ववेद है तो अथर्ववेद कौन-सा वेद है? वो तो बाद में बना गया है। मनुस्मृति पढ़े नहीं हो क्या आप? आपके मनुस्मृति में 3 वेद 3 वेद हर जगह 3 वेद लिखा हुआ है। आपके तमाम धार्मिक ग्रंथों में 3 ही वेद की चर्चा है। चौथा वेद तो आपने ज़बरदस्ती का बनाया हुआ है ना, वो 4 वेद का उल्लेख कहाँ से करके चला गया?
तो उसमें चार वेद लिखा तो है, बस नाम।
जब ह्वेनसांग हेन्स- हाँ, तो आप आप ये बताओ मुझे कि भारत में ये आपके 4 वेद अच्छा पढ़ाई कहाँ होती थी चारों वेद की?
गुरुकुल में और कहाँ?
हैं जी? कौन से गुरुकुल में होती थी? कहाँ पे लिखा है कहाँ पे लिखा है कि गुरुकुल का थोड़ा नाम बताओ तो कौन से गुरुकुल का कौन से गुरुकुल में पढ़ाई होती थी चारों वेद की? आप दिखाओ ना, आप आप अपना वेबसाइट शो करो ना, कौन से कहाँ से आप सैमुअल will का लेकर आए हो?
अच्छा मैं आपको एक इंस्क्रिप्शन लाइफ ऑफ ह्वेनसांग उसी से तो लाया हूँ मैं।
हाँ, तो आप शेयर करो ना, शेयर करोगे तभी तो दिखाऊँगा ना मैं, जब शेयर ही नहीं करोगे तो कहाँ से दिखाऊँगा मैं?
अभी अच्छा थोड़ा देर में जुड़ता हूँ और लिंक लेकर तो आप शेयर करिए।
अच्छा, अच्छा, लिंक थोड़ी देर तो आप तैयार होके क्यों नहीं आते हो? पहले ये बताओ, आप आ तो हमेशा जाते हो, हर बार गलत करके अपने को गलत करवा के जाते हो। पिछली बार भी आप लेकर आए थे उसका कुषाण वंश का दिखा रहे थे कि भई बुद्ध जो हैं वो हो गए हैं। अब 7th सेंचुरी में आप वेद दिखा रहे हो। राम, अच्छा रामायण महाभारत दिखाओगे कि नहीं दिखाओगे? ये बताओ, केवल वेद ही दिखाओगे? क्यों कार्तिक? कार्तिक सुन रहे हो मुझे?
अच्छा सर
नहीं मुझे बताओ ये कि आप नहीं नहीं मैं वेद वेद तो मैं देखूँगा देखूँगा, आप ये पहले बताओ रामायण महाभारत गीता ये सब दिखाओगे कि नहीं दिखाओगे सेवेंथ सेंचुरी में?
ह्वेनसांग से पहले
क्योंकि ये किताबें तो मिलनी चाहिए ना, हैंडसोंग को तो जरूर मिलनी चाहिए, क्योंकि पूरे भारत में भाई रामायण राम को तो जरूर जानना चाहिए।
हम्म,
सम्राट अशोक का हर जगह नाम ले रहा है तो रामकृष्ण ब्रह्मा विष्णु महेश का भी तो नाम लिया होगा जरूर। है जी?
अच्छा तो उससे पहले का दिखा दूँ सर? ह्वेनसांग से पहले का।
अरे किसी का भी दिखाओगे जो। अच्छा ये बताओ, आप मेरी बात क्वेश्चन सुने हो मैंने क्या पूछा है?
हाँ ह्वेनसांग उल्लेख किया है कि नहीं वेद गीता रामायण का?
रामायण, हाँ रामायण का, महाभारत का, गीता का, इन सब का चर्चा किया है कि नहीं किया है? रामकृष्ण का चर्चा किया है कि नहीं किया है?
अरे सर वो आया किस लिए था, उसका पर्पस तो आप जानिए।
तो पर्पस, अच्छा ये बताओ आज के डेट में, अच्छा ये बताओ मुझे एक बात कि जब म, उसमें मुगल काल में जब अ, वो आए थे, क्या नाम है उनका, मु- मुस्लिम शासन में जब मुस्लिम आए थे भारत में, तो उन्होंने किसका मंदिर तोड़ा था?
हिंदू
मंदिर किसका तोड़ा था?
हिंदुओं का और
हिंदुओं का तोड़ा था ना। तो वो जब आए तो उनको हिंदुओं का मंदिर दिखा तो हिंदुओं का मंदिर तोड़े होंगे, यही ना? आप यही कहना चाहते हो ना?
हाँ।
हाँ, तो जो दिखेगा उसी को तोड़ा जाएगा ना। तो यहाँ पे इसको एक भी आपका रामकृष्ण पूरा घूम घूम के पूरे भारत के हर शहर का वर्णन किया, हर ये भी दिखा कि जैनियों तक का इसने वर्णन कर दिया, सबका वर्णन कर दिया, आपके ब्राह्मण धर्म के लोगों का कोई चर्चा नहीं है, रामकृष्ण का कहीं चर्चा नहीं है, ब्रह्मा विष्णु महेश का चर्चा नहीं है कहीं पे।
हम्म, हम्म, हम्म,
चक्कर क्या है आपका? सेवेंथ सेंचुरी में ये सब नहीं थे क्या उस समय भारत में?
अच्छा अरे सर सेवेंथ सेंचुरी छोड़िए, उससे पहले का मैं आपको दिखा दूँगा। ह्वेनसांग से पहले का।
अरे उससे पहले नहीं नहीं, आप एक, एक उससे पहले के चक्कर में मत जाओ, वहाँ पे भी फंस जाओगे। वहाँ भी जैनियों का उठाओगे फिर फंस जाओगे, जैनियों का जैन रामायण उठाओगे फिर उसमें फंस जाओगे, जैनियों का इंस्क्रिप्शन उठाओगे, पुलकेशिन का उठाओगे, कह दो कि पुलकेशिन द्वितीय का नहीं उठाओगे, वो जैन राजा था, तो फिर उसमें फंस जाओगे। आप जो है आपको ब्राह्मणिकल जो सिस्टम है ना आपका ब्राह्मण धर्म का, उसका दिखाओ ना आप, दूसरे का हमेशा क्यों दिखाने के चक्कर में लगते हो?
अच्छा सर ये इस किताब में जो मैंने
आप ये बताओ, अच्छा ये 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 चीज, एक चीज पहले मुझे बताओ, हेनसोंग ने रामायण महाभारत गीता रामकृष्ण का चर्चा किया है कि नहीं किया है?
नहीं ये तो मुझे नहीं लगता, ये नहीं।
नहीं पता है ना? हाँ तो ठीक है, जाओ आप। अब जाके पता लगा लेना कि चर्चा नहीं किया है पूरे भारत में घूम घूम के। उस समय ना इसको एक टेंपल मिला, ना कुछ मिला, ना ऐसे कोई लोग मिले, क्यों नहीं मिले इस पर।
हाँ टेम्पल,
हाँ क्या बताए पहले? हाँ बताएँ बताएँ, क्या बोले अभी? टेंपल।
सूर्यदेव के टेंपल का उल्लेख किया है, ये तो मैं कह सकता हूँ।
सूर्य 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 किस, अच्छा सूर्य देव के टेंपल को उल्लेख किया है। अच्छा सूर्य देव किसका है, कौन से उसका है, कौन से संप्रदाय का है सूर्यदेव?
हिंदुइज्म का।
हिंदुइज्म का है? हिंदुइज्म का है।
तो अब किसका है सर? आपको क्या लगता है किसका है तो?
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा, सूर्यदेव हिंदुइज्म का है। अपोलो कौन है? अपोलो का नाम सुने हो कभी?
हाँ अपोलो ग्रीक है।
ग्रीक था ना? अपोलो किसका देवता है?
हम्म,
क्या उस अपोलो को क्या कहते हैं कॉमन टर्मिनोलॉजी में? कॉमन टर्मिनोलॉजी में अपोलो को क्या कहते हैं?
हम्म, ये तो नहीं पता क्या कहते हैं।
नहीं पता है। अच्छा, कुषाणों का जो देवता था वो कौन था?
तो कुषाण तो बाहर से नजर आते हैं, मतलब आप ही ना पता है फायर रिचुअल्स करते थे वो।
कुषाण आए थे तो आपका सूर्यदेव आपका सूर्यदेव कब आ गया था? ये बताओ आपका सूर्यदेव आया कब?
अरे सर कब आया अब ये कैसे मैं बताऊँ?
हम्म, बताओ हमें। नहीं बताना तो पड़ेगा ना, आपका सूर्यदेव कब सबूत मिल रहा है तभी तो मैं बताऊँगा ना कि किसका है वो। अब बताओ, अपोलो तो जो है, अपोलो तो बाहर विदेशियों का जो सूर्य का रिप्रेजेंटेटिव था, देवता है वो, सूर्य देवता है अपोलो विदेशों में। कुषाण जब भारत में आता है तो सूर्य का उपासक वही है, बुद्ध को भी वो सूर्य देव बना के पूजता था। तो आपका सूर्य कब आया है सूर्यदेव, ये बताओ तभी तो बताऊँगा ना कि आपका हिंदू का था कि किसका था सूर्यदेव। आपने, अच्छा बिहार में सूर्यदेव मंदिर है, वो देखा है आपने?
वो क्या कोणार्क सन टेंपल क्या?
अब बताओ सूर्यदेव का तो टेंपल है ना?
हम्म,
हाँ, देखा है उसको कभी? मूर्ति देखी है कभी, किसका मूर्ति है वो?
नहीं।
बस यही ना चक्कर है आपका। आप जो है ना मूर्ति देखते हो, ना पता लगाते हो, कुछ भी आप नहीं करते हो और बस सीधे आके जो है वो दावा ठोक देते हो कि हाँ भाई वो, वो आपके हिंदू धर्म का है। सूर्य वीडियो 74 जाके आप देखना, उसमें मैंने चित्र भी दिखाया है सूर्यदेव का।
तो सर ह्वेनसांग का किताब से रेफरेंस ऐसा दिखाने दीजिए रेफरेंस।
जो सूर्यदेव मंदिर जो है। हाँ, तो पहले सुनोगे तब तो पहले। हाँ हाँ, तो बताओ ना मुझे ह्वेनसांग के कहाँ पे दिया हुआ है सूर्यदेव का, तभी तो मैं आपको दिखाऊँगा ना, अभी खोल के दिखाऊँगा ना मैं। बताओ कहाँ दिया हुआ है? वो मूर्ति पहले जाके देखना ध्यान से, जो सूर्य सूर्यदेव का जो टेंपल है उसका, उसका जो मूर्ति है वो बुद्ध की मूर्ति है। ठीक है ना?
अच्छा ठीक ठीक है।
हाँ, तो अब मुझे बताओ ह्वेनसांग ने कहाँ चर्चा किया है, बताओ तो फिर हम दिखाते हैं उसको भी खोल के।
ये हिंदी ट्रांसलेशन तो नहीं पढ़ा है मैंने, इंग्लिश ट्रांसलेशन पढ़ा है।
हाँ, तो बस वही चक्कर है ना आपका कि आप जो है किसी का भी पढ़ोगे, कहीं से भी पढ़ोगे या सबूत मांगूँगा तो बस नहीं दिखाओगे।
अच्छा सर अच्छा सर अच्छा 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 अच्छा। अच्छा, इसमें वो कश्मीर में जब ह्वेनसांग गया था तो वो वहाँ के ब्राह्मण से तो मिला था ना, तो वहाँ के ब्राह्मण से उसकी बात हुई थी।
चलो उम, च हाँ, तो ब्राह्मण कौन होते थे? हाँ, तो कश्मीर में सेवन सेंचुरी में ब्राह्मण कौन होते थे? बताओ मुझे।
वेद पाठी ब्राह्मण। वहाँ तो साफ साफ लिखा है कि ब्राह्मण वहाँ के वेद पाठी ब्राह्मण।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। हुँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा।
आप ये इस किताब का आप
वेद पाठी ब्राह्मण होते थे। वेद का क्या मतलब होता था? वेद का मतलब क्या होता था सेवेंथ सेंचुरी में?
नॉ अरे आप वेद का मतलब नॉलेज।
हुँ? बताओ मुझे सेवेंथ सेंचुरी में वेद का क्या मतलब होता था?
मतलब वो समझ नहीं आ रहा आप क्या बोल रहे हैं। वेद का मतलब क्या होता था, ब्राह्मण का मतलब ब्राह्मणों का जन्म
हाँ, वेद वेद का मतलब नहीं, ब्राह्मण का तो मतलब मैंने दिखाया ना, आप स्ट्रीम देखना आपने, वो तो ब्राह्मण जो है हीनयानी को ब्राह्मण कह रहा है।
मतलब हिंदू।
जब हीनयानी और महायानी में डिबेट हो रहा है तो वो खुद महायानी है, तो हीनयानी को बोल रहा है कि ब्राह्मण एक हीनयानी था, उससे जो है देव बोधिसत्व जो है वो डिबेट कर रहे थे। तो उसमें तो वो ब्राह्मण तो हीनयानी को बोल रहा है, जो जो बुद्धिस्ट है उसको बोल रहा है।
अरे सर सारा
आपका ये वेद पाठी जो है, आप मुझे पहले समझाओ ना, मुझे कहाँ कहाँ पे दिया हुआ है, चलो दिखाओ मुझे, आओ।
तो सर
दिखाओ मुझे, तभी तो पूरी आपकी कहानी सबको समझ में आएगी ना कि आप लोगों ने क्या-क्या फेक न्यूज़ फैला रखा है। जब तक आप नहीं बताओगे, जब तक दिखाओगे नहीं यहाँ पे खोल के, तब तक क्लियर कैसे होगा डाउट? हम्म?
आप सर किताब आर्काइव से निकाल के देख लीजिए, लाइफ ऑफ ह्वेनसांग, उसमें तो लिखा हुआ है जो।
तो यही चक्कर है ना आपका, यही चक्कर है ना। आप आपने जो है अभी कश्मीर का पोर्शन आज दिखाया नहीं है। नेक्स्ट टाइम पार्ट टू में लेकर आऊँगा तो वहाँ पे इसकी पोल खोल दूँगा मैं, ठीक है ना? अगर आज आप चाहते हो पोल खुलवाना तो आप शेयर करो, मैं अभी आज ही दिखाता हूँ, ठीक है ना? क्योंकि आज मैंने कवर नहीं किया है, लेकिन अगले मैं कवर करूँगा। अगर आप चाहते हो तो दिखाओ, मैं फिर पोल खोलता हूँ इसकी।
अच्छा अगले में सर तो मैं आऊँगा तो अच्छा वो लिंक भी लेके आऊँगा। जब आप बोलोगे तो।
हम्म, आ जाना, आ जाना। चलो, तैयार होके आया करो कार्तिक, आते हमेशा हो लेकिन आप जो है ना तैयार होके आते नहीं हो, आके इधर उधर की आप बातें करते हो और सबूत जैसे माँगता हूँ फिर कहोगे कि मैं कुछ देर बाद आता हूँ, फिर ये करता हूँ, फिर वो करता हूँ। इतनी गलत सोर्स से आप पढ़ के आते क्यों हो, मुझे ये नहीं समझ में आता है। कश्मीर के बारे में कहाँ चले गए, चले गए। अच्छा, मैं बता देता हूँ कश्मीर के बारे में क्या लिखा है। कश्मीर के बारे में उन्होंने लिखा है ह्वेनसांग ने कि जलवायु अत्यंत शीत है, बर्फ अधिक पड़ती है, परंतु वायु विशेष वेग से नहीं चलती। लोग चर्म वस्त्र को सफेद अस्तर लगाकर धारण करते हैं। आगे ये लिखते हैं कि ये लोग विद्या व्यसनी और सुशिक्षित हैं। मनुष्यों का स्वरूप सुंदर परंतु मन कपटी है। लगभग बौद्ध और भिन्न धर्मावलंबी दोनों प्रकार के लोग बसते हैं। लगभग 100 संघाराम और 5000 भिक्षु हैं तथा 4 स्तूप सम्राट अशोक के बनवाए हुए हैं। प्रत्येक स्तूप में तथागत बुद्ध के शरीर धातु विराजमान है। भाई साहब यहाँ पे तो ये चर्चा ही नहीं कर रहा आपके ब्राह्मण फ्राह्मण की, ये तो पूरे के पूरे यहाँ पे संघाराम बौद्ध भिक्षु इनकी चर्चा कर रहे हैं। हम्म, तो ये आप जो है ना कहाँ से पढ़ के आते हो वो ना आप दिखाते हो, बस क्लेम करके आप निकल लोगे। आना अगली बार सबूत लेके, फिर मैं बताता हूँ क्या लिखा हुआ है। चलिए, अच्छा जी, इसके बाद से जो है और कौन आए हुए हैं? अतुल गुप्ता इसरो, आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, अपना डिवाइस जो है ना जाके सही करें। अच्छा जी, राम मोहन जी आए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। जी राम मोहन जी बताएँ।
हाँ, नमस्कार सर, जय भीम।
हम्म हम्म, जय भीम।
हेलो जी, जी। अ, सर एक बार इससे पहले मैं आपसे एक बार जुड़ चुका हूँ, मैंने नागा के बारे में आपको इमेज भेजी थी, आपने दिखाई दिया हो सर।
हाँ बोले बोले।
और है ना, और उसके महामृत्युंजय व्रत के बारे में जो गलत पढ़ते हुए बताया था।
हम्म हम्म
जी, जी। सर अ, इस बार मैंने अ, ये अनुभव किया है कि मैं सर जैसे कई बार लोगों के बीच बैठता हूँ, तो उनसे जैसे ही बाबा साहब के बारे में बात करता हूँ, तो लोग चिढ़ने लगते हैं।
हम्म हम्म जी। हम्म
हाँ, तो अ, मैंने ये पाया है सर, लेकिन सर मैंने एक चीज़ और उन्हें किताब किसके हाथ की लिखी हुई इस बात से भी चिढ़ है। दूसरी चीज़ सर मैंने ये पाया है कि जो वाल्मीकि रामायण की जब मैंने रेफरेंस दिया लोगों को, तो उसमें भी वो कहते हैं कि वो तो वो डाकू थे, ये थे, वो थे, इस तरीके की बातें करते हैं और वो अ, आपके रामचरितमानस को रेफरेंस मानते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो सर मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर थोड़ी देर के लिए मान लें <coughs> सॉरी कि अगर वो सबसे पहले बात करते हैं कि अपने शास्त्रों की। तो शास्त्रों की अगर बात करें तो सर जितने भी जो शास्त्र हैं, वो वेद व्यास के सर लिखे हुए हैं। और सर वेद व्यास भी तो जो है वो वर्ण संकर थे, तो वो भी शूद्र थे।
हुँ, हुँ, हुँ।
सर सर मैं कुछ गलत तो नहीं बोल रहा? है ना सर? तो उस हिसाब से तो
नहीं, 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 वो वेद वेद व्यास शूद्र नहीं थे। देखिए, पहले तो एक चीज़ आप इस चीज़ को निकाल दीजिए, हम लोगों को इनको ये नहीं दिखाना है कि वो क्या थे, क्या नहीं थे क्योंकि वास्तव में ना वाल्मीकि थे और ना ही व्यास थे।
जी। जी। जी।
ये तो दोनों के दोनों चीज़ें ब्राह्मणों ने खुद लिखी है।
जी, जी, जी। हाँ, हाँ, बिल्कुल।
तो हमें ना इस पे चर्चा ही हमें इस पर चर्चा ही नहीं करनी है कि वो कौन लिखा, कौन नहीं लिखा।
जी, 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 जी। अच्छा। चलिए ठीक है हाँ।
हमें इस बात पे चर्चा करनी है जी, हमें इस बात पे चर्चा करनी है कि 17वीं सदी में तुलसीदास का लिखा हुआ रामचरितमानस ऑथेंटिक कैसे हो सकता है?
हाँ, अच्छा उसके बाद सर हुँ। जी। जी। जी।
क्या 17वीं सदी में कोई बंदा अपने आँखों से देखा था कि क्या-क्या वहाँ पे घटी थी, उसकी बात हम लोग कैसे सही मान लें?
जी, बिल्कुल। जी। जी। जी।
ये सवाल खड़ा करना है।
जी। हुँ, नहीं सर असल में ये लोग वो कहते हैं ना कि अ, वो ईंटे-भीमटे शब्द प्रयोग करते हैं, तो हमारा कहने का मतलब ये था कि जैसे जो तुलसीदास की बात करते हैं, तो सर तुलसी के आगे दास शब्द लिखा हुआ है और दास शब्द जो है मनुस्मृति के हिसाब से वह भी शूद्र आ जाता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उस हिसाब से तो देखा जाए तो जिस जिसको वो तुलसीदास की रामायण लिए लिए घूम रहे हैं, वो भी तो शूद्र की लिखी हुई है।
हुँ, हुँ। हाँ, तो उसको बाहर निकाल दिए थे ना, तुलसीदास को इन्होंने बायकॉट किया था ना क्योंकि उसने संस्कृत में नहीं लिखा था ना, उसने लिख दिया था लोगों की भाषा में, दूसरे लोग भी पढ़ सकते थे।
<chuckles> जी, जी। जी, जी। जी। जी।
तो इसलिए उसको बायकॉट कर दिए थे, जाके मस्जिद में सोता था वो बंदा। रामबोला दुबे जो है हाँ, रामबोला दुबे जो है उसको बेचारे को जान बचा के मस्जिद में अपनी जान बचानी पड़ती थी।
अच्छा। जी, जी, जी। जी।
वहाँ से माँग के खाता था, माँग के खइबो और मस्जिद में सोइबो, यही काम करता था वो।
अच्छा। अच्छा।
उसने तो अपनी किताब जो है उसने किताब जो है टोडरमल को देकर छ- अ, छुपाई थी।
और ज- जी।
जलाने को सारे ब्राह्मण उसके पीछे पड़ गए थे, उसकी किताब जलाने को तैयार थे उस समय।
अच्छा।
तो आपको ये देखिए अब उसको आज ये लोग ऑथेंटिक मानने लगे।
जी। जी, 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 जी।
उस समय विरोध में थे, देखिए उस समय विरोध में थे अ, इस समय ऑथेंटिक मानने लगे, तो इनका दोहरा व्यवहार समझिए कि जहाँ इनका अपना फ़ायदा दिखे, वहाँ पे वो अच्छा और जहाँ पे वो इनकी वो फँस रही हो, तो वहाँ पे वो खराब हो गया हो।
जी। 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 जी।
जी।
जी, जी, सर। सर एक चीज़ और जो रामचरितमानस के बारे में जैसे ये लोग प्रचार करते भी हैं, तो सर मैंने शुरू के जो बाल कांड जो है, सर मैंने उसमें ये पाया है कि उसमें ज़्यादातर जो है वो कबीरदास के दोहे हैं, जिसका ब्राह्मणीकरण किया गया है क्योंकि उसमें बहुत सी जगह जो है, उन्होंने अच्छे-बुरे और सबको एक समान दर्शाया है कि सब एक ही जगह से आए हैं, एक ही जगह जाते हैं।
हुँ।
तो हमें ऐसा लगता है और इसीलिए सर रामचरितमानस में लोग फँस जाते हैं, कि जब वो शुरू में पढ़ते हैं तो उन्हें बड़ा अच्छी लगती है कि वो तो सब में ईश्वर है, सब ईश्वर से बनाए हुए हैं, लेकिन बाद में फिर वो कथा कहानी शुरू हो जाती है, उसका जो है फिर वो कुछ अलग ही हो जाता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
शुरू के जो बाल कांड में मैंने बहुत से दोहे पढ़े हुए हैं, तो उसमें ये लिखा रहता है कि अच्छे बुरे पाप पुण्य और सब सब एक ही से बनते हैं, सब एक ही में है, सब इस तरीके से है और लेकिन बाद में फिर वो ब्राह्मण क्षत्रिय पर शूद्र शुरू हो जाता है। और सर एक चीज़ और भी मैंने देखा है, आपने इस चीज़ को गौर किया होगा सर।
हुँ, हुँ, हुँ।
अच्छा और सर इसमें आपके एक जगह वो रामचरितमानस में मैंने देखा वो तुलसीदास जी खुद ही लिख अ, लिखते हैं कि तुलसीदास कहते हैं, वो देखिए सर इसमें श्लोक याद नहीं आ रहा है। तो सर तुलसीदास अपने बारे में कैसे लिख सकते हैं कि तुलसीदास जी कहते हैं, इसका मतलब रामचरितमानस लिखी तो किसी और ने है और तुलसीदास जी का नाम जो है वो इस्तेमाल किया गया है।
हुँ, हुँ, हुँ।
हाँ, वो इसमें श्लोक याद नहीं आ रहा है, तो वरना मैं ये बताता कि उसमें और सर जैसे ये कहा जाता है कि अक्सर कि तुलसीदास और ब्रह्मज्ञानी थे, उन्हें स्वप्न में आया था, ये हो गया था, वो हो गया था, जबकि उसमें साफ-साफ लिखा है कि इनके जो गुरु जो थे, वो प अ, उन पहले ये सबसे पहले शंकर जी ने सुनाई, फिर उसके बाद जो उनके याज्ञवल्क्य ने सुनी, फिर उनके गुरु ने सुनाई, तो उनकी समझ नहीं आई। जब गुरु ने बार-बार सुनाई, तब कुछ समझ में आई, उस कथा को मैंने लिख दिया। तो उनके पास चमत्कारिक का तो उन्होंने खुद ही लिख रखा है कि इसमें मुझे मेरे पास चमत्कार कुछ नहीं था, मैंने तो गुरु से सुनी थी खाली।
हुँ, हुँ, हुँ।
है ना? उसमें खुद स्पष्ट लिखा हुआ है, इसमें सर मुझे उम, हालाँकि मेरे हाथ में रामचरितमानस है, लेकिन इसमें बात कर रहा हूँ तो थोड़ा भूल गया हूँ, कहाँ पे लिखा है, वो खुद ही लिख रहे हैं कि मुझे मैंने जो अपने गुरु से सुनी है, उनका अपना कोई ज्ञान ही नहीं है सर इसमें रामचरितमानस में। अगर ये अ, वाक़ई उनकी बातों को भी सत्य माने तब भी इसमें उनका कोई ज्ञान नहीं है।
हुँ, हुँ, हुँ।
है ना? तो दो एक इसमें 2-3 बातें सिद्ध होती हैं। एक तो इसमें पहला जो बाल कांड है और सर ल- उसमें ज़्यादातर कबीरदास के मैंने देखा है दोहे हैं, जिसमें उनका ब्राह्मणीकरण किया गया और इसी वजह से लोग उसको लोगों को अच्छी लगती है और लोग उसमें फँस जाते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि वो तुलसीदास जी कहते हैं एक जगह पे लिखा हुआ है, तो वो को- कोई लिखने वाला खुद क्यों लिखेगा कि अपना नाम लगा के वो ऐसा कहते हैं, तो ये किसी और ने लिखी है और जो है वो तुलसीदास जी का नाम लिया गया है इसमें।
<chuckles> ये देखिए एक चीज़ हमें समझनी होगी कि ये लोग जो हैं 17वीं सदी में लिखी हुई इनकी किताब ऑथेंटिक हो गई और दूसरा कोई बंदा जो लिख रहा है वो अनऑथेंटिक है।
<chuckles> जी। जी। जी, जी। जी।
ये कुछ भी बिना किसी रेफरेंस इनकी सारी धर्म ग्रंथ कोई भी एक रेफरेंस है इनका?
जी। जी।
कि उसमें कहीं पे भी कुछ सबूत हो, कब लिखा, किसने लिखा, कैसे लिखा, कहाँ से उसको ये चीज़ पता चली, इसका कोई रेफरेंस नहीं देंगे, ना बताएँगे और वो ऑथेंटिक भी हो जाएगी इनकी।
जी, जी। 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 जी।
तो ये चीज़ें हैं ना हमें समझनी पड़ेगी।
सर मैंने सबसे प- जी, सर सबसे फर्स्ट टाइम जब मैं जुड़ा था तो मैंने आपको बताया था कि मेरा बेटा खत्म हो गया था अ, 21 साल का होके भी तो हाँ, तो वो 7 साल की उम्र में उसको डायबिटीज़ हो गई थी और उससे पहले वो सारे तीर्थ कर चुका था और अभी मतलब 3 साल पहले तक जो है वो ये सोचा कि शायद इसकी जो पैंक्रियाज़ सही हो जाए, पूरे इंडिया में मैंने उसको तीर्थ कराए, लेकिन वो लास्ट तीर्थ जब जगन्नाथपुरी का हुआ तो उसको किडनी खराब हो गई थी और फिर 3 साल तक डायलिसिस हुआ।
हुँ। अच्छा, ओके। हुँ। ओके। हुँ, हुँ। ओके।
और डायलिसिस होने के बाद खत्म हो गया, उसी दिन से मैंने ये सब छोड़ दिया था। मैंने एक मुझसे बताया था एपिसोड में तब आप तिवारी जी भी थे, अमित तिवारी जी भी थे। तो सर तो सर मैंने जो है इंडिया के लगभग सभी मंदिरों के दर्शन किए हुए हैं, मैं गया हुआ हूँ।
हुँ, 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 हुँ।
और मैंने जिस तरीके से चमत्कारिक बातें बताई जाती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता।
हुँ। हुँ, हुँ।
हाँ, जैसे ये जगन्नाथ प्रेम कहा जाता है कि वो झंडा उल्टा घूमता है, वो अंदर आवाज़ आती है, समुद्र की होती है, अंदर नहीं आती।
जी।
क्योंकि मैंने सर जब रूम लिया था, वो जगन्नाथ म मंदिर के ठीक सामने ही था, मैं छत पे खड़ा हुआ था, तो मैंने मुझे वो चीज़ याद आ गई कि मैंने यूट्यूब में तो देखा था वीडियो पे कि झंडा उल्टी दिशा में रहता है, यहाँ तो सीधी दिशा में है और वहाँ तो पक्षी भी खूब बैठे हुए थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
हाँ, तो सर अ, मैंने अमरनाथ भी गया हूँ, मैं केदारनाथ में, मैं लगभग सभी तीर्थों गया हूँ। तो अगर कोई इस बात पे कहे वहाँ चमत्कार होता है, तो मैं सब जगह देखा है, कहीं चमत्कार नहीं होता और सब जहाँ भी ज्योतिर्लिंग पे जाते हैं, तो एक सामान्य सा पत्थर दिखाई पड़ता है, अब किसी को कुछ भी दिखाई पड़े, लेकिन ऐसा कुछ भी स्पेशल नहीं लगता है और वहाँ वो भी वो कैद होते हैं पंडों के। पंडों पंडों की कैद में होते हैं सर और अगर कोई व्यक्ति अगर किसी को ज़्यादा अपना धर्म देखना है, तो एक बार ज्योतिर्लिंग ज्योतिर्लिंगों पर जाए और वो साधारण व्यक्ति बन के जाए, वो अंदर जाके पिट के बाहर के आएगा, उसका जल नहीं चढ़ेगा, ये 100% गारंटी है।
हुँ, हुँ, हुँ।
अगर वो पैसे पहले से ही तय नहीं किए तो।
हुँ। हुँ, हुँ।
हुँ। और आपको सर मज़े की बात सुनाएँ और आप बताएँ ये जैसे बैजनाथ धाम का नाम आपने सुना होगा, तो सर मैं बैजनाथ धाम गया तो वहाँ जो था, जब मैं चलने लगा मंदिर के लिए कमरे कमरे से तो कमरा वाल वाला होटल वाला बोला कि आपने पंडा बुक कर लिया?
बिल्कुल, बिल्कुल आपने सही हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
हमने कि क्या ज़रूरत है, हमें तो खाली जल चढ़ाना है, हमें कर्मकांडी हुई नहीं। बोले अरे ऐसे तो आप चढ़ा ही नहीं पाओगे। फिर वो पंडे बुलाया, तो बोले कि आपको जो है जब मंदिर में जो खाली जल चढ़ाना है, कि आपको जो है पूजा भी करनी है, पूजा के साथ-साथ क्या आपको महामृत्युंजय मंत्र कराना है, तो इसके लिए ₹200 ₹500 ₹700 तो मैंने कहा खाली जो है मेरे जो है जल चढ़ जाए और एक बार पैर छू लूँ उतना ही काफ़ी हो जाएगा। फिर सर जब मैं मैं जब अंदर पहुँचा, तो सुबह-सुबह क्या होता है बहुत से लोग जो है एक वक़्त में जो है वो शिवलिंग पे जल चढ़ाने जाते हैं।
हुँ, हुँ।
तो अंदर उन्होंने लंबी-लंबी संटियाँ टाइप की पकड़ रखी थी, तो जो पंडे के साथ में व्यक्ति जाता था, तो उसको तो जो है वो अंदर जाने देते तो वो इशारा कर देता था पंडा, लेकिन बाकी लोगों को संटियों से मार रहे थे, कहते आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, क्योंकि वो जो पैसे चढ़ा रहा था, उसको तो बैठ के जो जल चढ़ाने देते हैं और पूजन करने देते हैं, लेकिन जो पैसा नहीं चढ़ाया जाता है, वो मार खा के आ जाता है, लेकिन वो उसका जल नहीं चढ़ सकता, ज्योतिर्लिंगों पे।
हुँ, हुँ।
ये मैंने खुद देखा हुआ है।
जी, जी।
ख़ैर हाँ, फिर उसके बाद तो मैंने जो पूजन-वूजन करके आ गया, उसके जो पैसे थे, उसको जो है हज़ार 1200 रुपए सब उसने टोटल अपनी फ़ीस ली। मैंने देखी कि मुझे तो अपना जो कन्वर्ट करना था, मैंने समझ रखा था ये यहाँ पे चौकीदार है, लेना है लेना है। उसके बाद कुछ लोगों ने कि वो क्या बताया कि बैजनाथ में एक बासुकीनाथ हैं, वहाँ ज़रूर जाना वरना वो अधूरी यात्रा रहती है, जैसे कि वैष्णो देवी में भैरव मंदिर ना जाओ तो अधूरी रहती है। मैंने कहा ठीक है, तो मैं जब वहाँ पहुँचा, तो मंदिर के अंदर ₹10 का 1 लोटे का मतलब 1 लोटा पानी ₹10 का बिक रहा था।
ख़ैर कोई बात नहीं।
जी।
फिर मैंने देखा कि लाइन बहुत लंबी है, मेरे पास 1 ही दिन था, तो पता चला कि जिधर से लोग निकल रहे हैं, उधर से आपको एंटर किया जाएगा, तो ₹100 पर व्यक्ति लिए गए। तो जब अंदर पहुँचा, तो अंदर का दृश्य इतना भयावह था कि जो सर जैसे कि एक अंगोछे को एक लपेट करके पोड़ा टाइप का बना लेते हैं, तो उस टाइप का लोगों ने बना रखा था और लोगों की पीठ पे मार रहे थे कि आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, क्योंकि जो पैसे देके पंडे के साथ में जा रहा था, वो तो आराम से बैठ के पूजन कर रहे थे।
हुँ, हुँ।
ये भगवान के घर की सब जगह बता रहे हैं, घर भगवान के घर में क्या होता है, जिन्हें भगवान कहते हैं, तो तो कर रहे थे।
हुँ।
लेकिन जो बाकियों को तो मैंने क्या किया तुरंत अपनी पर जेब से 100 का नोट निकाला, ऊपर उठाया, हमने कहा हमें वो दक्षिणा चढ़ानी है, बोले ठीक है, आ जाए, इधर से आ जा, आ जा, इधर से आ जा और बोले हम उधर से गए, हम लोगों ने चढ़ा दिया, बोले हाँ, आप बोले पैर छू लिए?
हुँ, हुँ।
मैंने हाँ, छू लिए, ठीक बोले इधर से निकल जा दिया। तो सर ये पोज़ीशन होती है, अगर किसी भी मंदिर पे कोई साधारण व्यक्ति मंदिर जाए, तो ना तो उसका प्रसाद चढ़ता है, ना उसको दर्शन होते हैं, धक्के खा के आ जाता है और आदमी हज़ारों किलोमीटर दूर जाता है और वो वहाँ एक बार देख तक नहीं पाता। और सर एक बात बताऊँ कि जितनी भी मूर्तियाँ हैं, उनमें क्या होता है कि वो आपको पूरा देखने नहीं देते ठीक से। वो जैसे आपके बाँके बिहारी मंदिर जाएँ, तो आप अगर अगर आप चाहें कि मूर्ति को 10 सेकंड देखना चाहें, तो आप नहीं देख सकते, उससे पहले वो पर्दा इधर से उधर कर देंगे।
हुँ।
ताकि जो है वो ये ना देख सको कि वो मूर्ति किसकी है।
जी। Okay, okay.
हाँ, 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 वो देखते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हाँ, वो जो है वो वो इसलिए बार-बार इधर से उधर करते हैं और बहुत थोड़ा-सा चेहरा ढकते हैं और उसपे भी नकली आँखें लगा देते हैं, तो आप मूर्ति देख नहीं सकते। मैंने तिरुपति बालाजी में भी देखा हुआ है, बिल्कुल बुद्ध की मूर्ति दिखती है, बाँके बिहारी में भी बुद्ध की मूर्ति दिखती है और इस तरीके से आपके मैं श्रीनाथ जी गया हूँ, वहाँ भी बुद्ध की मूर्ति है, अगर वहाँ चेकिंग करी लाइ करा ली जाए, तो सब बुद्ध की मूर्तियाँ हैं। क्योंकि मैं इंडिया के हर कोने में जा चुका हूँ।
जी, जी। ओके। जी।
अ, जी।
अच्छा अ, राममोहन जी आपका मैंने जो कहानी आपने जो अ, मतलब जो आपने स्टोरी बताई कि कैसे आपका बच्चा के साथ क्या हुआ, वो बहुत ही मतलब दर्दनाक है और ह- बहुत उसके लिए संवेदना है हम लोगों की आपके साथ।
जी। जी। हाँ। जी हाँ, जी हाँ।
आप स्ट्रॉन्ग रहें और मुझे बहुत खुशी है कि आप जो है इस तरह से हम लोगों के मंच से जुड़ रहे हैं, अपनी बातें रख रहे हैं।
जी। जी। जी, जी। जी, जी।
आपने जो पूरा एक अनुभव सच्चा अनुभव जो सुनाया है, मेरे ख़्याल से यहाँ पे जितने भी दर्शक हैं, आप सभी के लिए प्रेरणादायक होगा कि देखिए इत- अ, ऐसे अ, व्यक्तित्व जो है इतने स्ट्रॉन्ग व्यक्तित्व हम लोगों के साथ हैं और इन्होंने पूरा एक अ, मतलब एक कहा जाता है ना कि अ, उस घा- अ, घाट का भी पानी पीकर तब बताना कि वो मीठा है या खट्टा है।
जी। जी। जी, जी। हुँ। जी।
एक होता है कि दूर से कह देना, बिना जाने-समझे, तो इन्होंने हर चीज़ को अनुभव किया, देखा, समझा और देन उसके बाद से उन्होंने अपनी बातें रख रहे हैं।
जी। जी, जी, जी।
तो बहुत शुक्रिया राममोहन जी आपका।
सर हमारे बच्चे सर हमारे बच्चे ने जो उसकी वृंदावन की जो परिक्रमा होती है 21 किलोमीटर की, नंगे पैर जो है 2 बार यात्रा की परिक्रमा की और मैंने 3 बार परिक्रमा की, लेकिन उसके बाद भी नतीजा कुछ नहीं निकला और आज जो है हमारे यहाँ जो भगवान वहाँ से ₹4000 में फ़ोटो लेकर आया था और मंदिर बना हुआ आज वो सब धूल फाँक रहा है हमारे यहाँ।
क्योंकि वो कुल मिला के ये समझ में आ गया कि जो होना है वो होगा, हम अपना प्रयास करते रहें, लेकिन ये माथा पटकने से और अपना समय बर्बाद करने से इन सबसे कुछ नहीं होता है।
जी। जी, जी।
बाकी सर आपने हमें जोड़ा, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और अ, जो रामचरितमानस में कुछ चीज़ें मैं बताना चाहता था, बाकी जो है थोड़ा-सा भावनाओं में कुछ भूल भी गया हूँ।
जी। हाँ, उसपे हम लोग करेंगे।
और सर जो हाँ, हाँ, हाँ।
उसपे उस उसपे करेंगे, स्ट्रीम लाएँगे ना रामचरित वाला, उसमें दिखाएँगे इनकी चीज़ों को।
हाँ। हाँ, और सर अ, ये जो महामृत्युंजय का मैंने बताया था ना थोड़ा-सा उस पे ज़रूर जो है एक स्ट्रीम बनाइए कि महामृत्युंजय मंत्र में कहा जाता है कि मृत्यु के मुख से निकाल लाता है, उल्टा आदमी मृत्यु माँगता है।
हाँ, हाँ।
और दूसरा जो मैंने आपको बताया था कि जो है वो संकल्प पढ़ते हैं, तो संकल्प गलत होता है क्योंकि संकल्प में तो आर्यावर्त और वो भरत खंडे उस तरीके से होता है और आर्यवर्त तो ज़रा-सा है, बाकी तो आर्यवर्त है ही नहीं।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी।
हाँ, तो उसपे जो है कि किस तरीके से गलत मंत्र है।
ओके, ओके।
बाकी सर आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, आपने हमें जोड़ा।
जी, ज़रूर, ज़रूर, उस पे भी करेंगे। Okay, okay, thank you thank you Rammohan ji, thank you.
ji.
अच्छा, जी। अच्छा, इसके बाद से अच्छा अमित तिवारी जी का यहाँ सुपर चैट था, ये लिखते हैं जय भीम सर, आप सबको वीडियो लाइक और शेयर कीजिए दोस्तों। जी, बहुत शुक्रिया अमित जी आपका। अच्छा, यहाँ पे अ, विजय कुमार सौ जी का भी सुपर चैट था, ये लिखते हैं सर इतिहास को बदलना आज भी जारी है। हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने। बहुत सारी चीज़ें जो हैं अभी भी ये लोग बदल रहे हैं। गलत चीज़ें, गलत बातें, गलत कोट कितना गलत करते हैं, वहाँ पे मतलब कुछ और होता है, उसका मतलब ये लोग कुछ और निकालते हैं और then फिर जो है उसमें जोड़ देंगे कि नहीं, नहीं ये हमारी बात हो रही है। तो बिल्कुल अ, सही है कि आप लोग इन बातों को समझ रहे हैं और समझना बहुत ज़रूरी है। शुक्रिया आपका। अच्छा, इसके बाद से जो है प्रयाग सिंह जी की का भी सुपर स्टिकर था, आपका भी बहुत शुक्रिया। चलिए इसके बाद से अब कुछ कॉलर्स को लेते हैं, देखें कौन आए हुए हैं। अच्छा, जो नए साथी हैं ना, उनको मैं चाहूँगा कि जिन साथियों से बार-बार बात होते रहती है, तो जो नए साथी होते हैं उनको थोड़ा-सा मौका दीजिए। उनको भी जो है ना, उनको आने दीजिए, उनको आप लोग बॉक्स खाली करेंगे, वो लोग आएँगे तो बातें होंगी। जो लोग कन्फ्यूज होंगे वो अपने प्रश्न रखेंगे तो उससे कुछ समाधान निकलेगा, उसमें ना सुधार में भी मदद मिलेगी और उनके एग्जैक्टली पॉइंट क्या है वो भी आपको समझ में आएगा। हो सकता है कि उनका समुचित उत्तर अगर नहीं भी दिया जा पाए तो आप लोगों को प्रॉब्लम तो कम से कम समझ में आ जाएगी ना कि हाँ एग्जैक्टली लोग कहाँ पे फंसे हुए हैं। तो नए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लाइए और उन लोगों को जोड़ने में मदद कीजिए। चलिए यहाँ पे आए हैं रंजू आईएनसी, इनसे बातें करते हैं। जी, जी रंजू बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
अ, नमस्कार।
जी, नमस्कार।
हाँ, नहीं मैं कुछ कहना नहीं चाहता हूँ, मैं तो बस यूँ ही अच्छा लगा कुछ करना एक्स्ट्रा। तो आपकी बातें भी बहुत अच्छे लगते हैं, मैं हमेशा अक्सर सुनते रहता हूँ और देखता हूँ, वीडियो बहुत देखता था, ये लाइव स्ट्रीमिंग देखना थोड़ा वो बोरिंग हो जाता है।
अच्छा, ओके, ओके।
<laughs> फिर भी देखता हूँ।
अच्छा, ओके, ओके। जी, जी। ओके, ठीक है ठीक है रंजू आईएनसी।
हम्म, अच्छा एक चीज मेरे दिमाग में सवाल आता था।
शुक्रिया। बोलें, बोलें।
हेलो। हाँ, अ, जो आप इतना सब लोग बातें करते हैं, सच तो है, मुझे भी बहुत कुछ सच और झूठ में फर्क तो समझ में आता है, लेकिन झूठ को इतना सारा लोगों ने एक्सेप्ट कर लिए, ये बहुत अपने आप में ये होता है।
हाँ, बोलें।
हाँ, मतलब समझ में नहीं आता है कि इतने बड़े झूठ को इतने लोगों ने, थोड़े नहीं, आप बोलते हैं सेवेंटी परसेंट ना, सेवेंटी परसेंट लोगों ने तीस परसेंट लोगों के फैलाए झूठ को इतनी आसानी से एक्सेप्ट कैसे कर लिए?
अच्छा अ, हुँ, हुँ। ये बड़ा अच्छा सवाल है आपका। अभी 3 दिन पहले एक जो मूर्ति है उसको दूध पिलाया जा रहा था और पानी पिलाया जा रहा था, आपको याद होगा।
हाँ हाँ, वो ऐसा एक नहीं सौ चीजें मुझको याद है।
नंदी का। हुँ। हाँ, हाँ। अच्छा 1995 में 95 में 96 में भी दूध जो है, ये गणेश को पिलाया गया था पूरे भारत में, ये भी आपको याद होगा।
अभी अ, मुझे डेटा नहीं पता है, लेकिन मुझे चीजें पता है। हाँ हाँ, डेटा से मतलब है मेरा डेट।
ये पता है। तो सोचिए कि ये अच्छा ये ये बताइए कि ये चीज़ें क्या मूर्तियाँ दूध या पानी पी सकती हैं?
हाँ, ये बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है, नहीं समझने वाले लोगों को क्या कहें। मैं तो अ, अपने आसपास ही देखता हूँ कई लोग, और इवन जो पढ़े लिखे लोग हैं, बहुत ज़्यादा एजुकेटेड लोग हैं, उन लोग भी इसको मानते हैं।
इम्पॉसिबल है। ठीक है। जी।
हमारे यहाँ एक अ, कुछ ऐसा होता था कि पंडित जी ने ये किए, अ, एक मूर्ति रख दिए, बोलेंगे ये अ, <laughs> ये अ, बोलेंगे ये राक्षस खाता है, शैतान भूत खाता है, तो इसको अपने घर में रखो।
हुँ, हुँ।
फिर कुछ दिन के बाद उसने खा लिया तो बोले उसका पेट भर गया, अब तुमको भी खा जाएगा, नहीं तो इसको जमीन में गाड़ दो। तो इस तरह की चीजें हाईली एजुकेटेड लोग के लिए होते हैं और वो लोग करते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, देखिए यहाँ पे एक बात समझिए कि जब 1995 या 96 में जो दूध पिलाने वाली घटना थी, तब दुनिया इतनी ज़्यादा अ, तब दुनिया सैटेलाइट आसमान में भेज चुकी थी। सबके पास टेलीविज़न थे, सबके घरों में जो है लैंडलाइन फ़ोन तक भी आने शुरू हो चुके थे और ये देखिए आप उस समय के दौर में इतने जागरूकता होने के बावजूद, इतने साइंस का प्रचार-प्रसार होने के बावजूद लोग मूर्ति को दूध पिला रहे थे और बिलीव भी कर रहे थे और उसमें पढ़ा-लिखा बंदा भी बिलीव कर रहा था।
हम्म।
तो उसी तरह से इतने साल बीतने के बाद जब आप पिछले 3-4 दिनों के अंदर नंदी को ये दूध पिला रहे हैं, पानी पिला रहे हैं, इस बात पर लोग बिलीव कर लिए हैं। क्या ऐसे लोग ऐसे लोगों को अ, जो रामायण और महाभारत जैसी महाकाव्य हैं, उनको इतिहास समझा देना ये कौन-सी बड़ी बात है? आप बताएँ मुझे। इनको समझाने की भी ज़रूरत नहीं है।
सर जहाँ तक मैं समझ
आप इनके सामने इनके सामने आप रखेंगे, ये लपक के पकड़ लेंगे। उसको लपक के समझ लेंगे कि हाँ, ये सही है। तो इनको समझाया नहीं गया है, इनके सामने रखा गया है, ये लोग खुद लेते चले गए हैं।
हम्म,
लोभ जो होता है ना लोभ जो होता है, जैसे आपने कहानी सुनी होगी कि एक औरत का एक बच्चा मर गया था, तो उसको किसी ने समझा दिया कि बुद्ध से जाकर कहो कि ज़िंदगी वापस कर दे इस बच्चे का, वो कर देंगे, तो वो पहुँच गई।
अच्छा। हाँ। हाँ हाँ।
लगी कहने कि हाँ अ, बुद्ध जो आप मेरे बच्चे का ज़िंदगी वापस कर दो, कर दो। तो इंसान के अंदर जो लोभ होता है ना, अपनी चीज़ें वापस पाने का, अपनी चीज़ों को मुझे कुछ फ़ायदा हो जाए इसके लिए पर्सनली कुछ अगर कोई कुछ कह भी रहा है, झूठा कह रहा है, सच्चा कह रहा है, उसको वो फ़ॉलो करने लगते हैं। उन्हें ऐसा लग वो ये तनिक भी नहीं सोचते कि ये गलत होगा या इससे मुझे फ़ायदा होगा, नहीं होगा, ये नहीं सोचते। वो ये सोचते हैं ना कि क्या पता ऐसा करूँ तो कुछ मेरा फ़ायदा हो जाए। 1% भी चांस हो कि कहीं मेरा फ़ायदा हो जाए, तो लोग वैसा करने लगते हैं। एक छोटा-सा एग्ज़ाम्पल आपको देता हूँ। आप जो है देखे होंगे कि बहुत सारे अ, पढ़े-लिखे लड़के भी मोबाइल पे, व्हाट्सएप पे, मैसेज पे, उस तरह की बातें जो हैं प्रचारित करते हैं अ, सेंड करते हैं, जिसमें ये लिखा होता है कि इसको आप 10 लोगों के पास भेजोगे, तो आपको ना 5 जीबी डेटा मिल जाएगा अ, 256 का रिचार्ज हो जाएगा, 500 का रिचार्ज हो जाएगा। अब वो बेचारे उसके लालच में भेज रहे हैं, मिले या नहीं मिले, भेजे जा रहे हैं। जिस पर भेज दिए वो भी पढ़ा, अच्छा, अच्छा इनने कहा है तो फिर तो सही होगा। वो बंदा 10 जगह और भेज रहा है। इस तरह से पूरे भारत में वो मैसेज भेजी जाती है, मिलता किसी को नहीं है। तो लालच जो होता है ना इंसान को कि मेरा पर्सनली कुछ फ़ायदा हो जाए, उसके चक्कर में वो फेक न्यूज़ फैलाता है। फेक न्यूज़ फैला रहा है, उसे कोई मतलब ही नहीं है, वो अपना सिर्फ़ फ़ायदा देख रहा है। वो ये तनिक भी नहीं सोच रहा है कि जे 10 लोगों को मैं भेजूँगा, वो 10 लोग अगले 10 लोगों को, 100 लोगों को भेज देंगे वो, तो फिर एक फेक न्यूज़ क्रिएट हो जाएगी, उसके बारे में कतई नहीं सोचता वो। तो इस तरह से लोग जो है ना पर्सनल फ़ायदे के लिए ही इन कर्मकांडों में फँस जाते हैं और बहुत आसानी से जो फँसाने वाला है, वो फँसा लेता है। पहले छोटे-छोटे बुकलेट आती थी, 1 पेज के जिस पर लिखा होता था कि इसको अगर आपने फाड़ दिया तो अगले 1 दिन के अंदर या 10 दिन के अंदर आपके यहाँ कुछ अनर्थ हो जाएगा और इसको जिसको मिल जाए वो फिर 50 प्रति छपवा के और 100 लोगों में या 50 लोगों में बाँटे तो फिर उसे पुण्य मिलेगा। लोग करते थे बहुत लोग।
बहुत लोग देखते ही हटा देते हैं, नहीं, नहीं, नहीं मैं पढ़ूँगा नहीं, नहीं तो मुझे पाप लग जाएगा। तो लोगों में जो पर्सनल फ़ायदा या पर्सनल जो लॉस की जो बात होती है ना, वो इनको अंधविश्वासों में ढकेलती है। ये सबसे मुख्य रीज़न है। तो इसीलिए इनका फ़ायदा उठा के आप उनको किसी भी धर्म मज़हब में अ, घुसा सकते हैं, फँसा सकते हैं। बाहर निकालना टफ़ होता है। तो बाहर निकालने वाला जो हम लोगों का काम है, ये इसीलिए टफ़ है। जी।
हम्म, आपका काम टफ तो है। हाँ, चलिए ठीक है वैसे एक दूसरा था मेरा मुझको हाँ मुझको आपके यहाँ एक तिवारी जी आते हैं वो बहुत पसंद है अभी नहीं आए मेरे टाइम पे।
ठीक है, ओके, ओके।
<laughs>
हुँ, हुँ, हुँ। ठीक है, ठीक है, ओके।
बाद में फिर देखेंगे। ठीक है ओके Bye bye.
चलिए, ओके। हुँ। हुँ, बाय। अच्छा, इसके बाद से अर्चना अर्चना सुनाती आई थी, शायद चली गई हैं। अच्छा जी, चलिए देखें और कौन आए हुए हैं, बात करते हैं। हुँ, शायद आ गई हैं, चेक करते हैं। जी, अर्चना जी कैसी हैं आप? माइक अनम्यूट करें।
अच्छी हूँ मैं। आपको प्राइवेट चैट में कुछ शेयर लिंक शेयर किया। अ, अ, ये अम, हमारा तेलंगाना स्टेट फॉर्म हुआ 2014 में।
अच्छा, जी, जी।
तो उनके यहाँ के गवर्नमेंट पार्टी है ना जो बीजेपी के साथ मिलके ज- जब स्टेट डिवाइड हो गया ना तो तब से एक अ, जागृति बोल के एक ऑर्गेनाइजेशन उनका ही है लगा के they are no researching all Buddhist site और rock arts and uh, they are claiming even rock arts uh, in the rock art also Ram uh, Ram stories और राम का कुछ भी मूर्तियाँ निकाल रहे हैं।
ओके। हुँ, हुँ। hmm, hmm.
I have shared some im- link and I have some images. I don't know how to share images. Uh, un, and the archaeologist is claiming that it is one of the rarest Vaishnav Ram. Ram is having four hands and uh, I think it looks like a Buddha or some Raja. And the lady standing beside, she's standing and she is an attender with a वो पंखा चलाते हैं ना राजा के बाजू में। So that kind of relief है, छोटा सा रिलीफ है।
hmm, hmm.
And I cross question him also. And uh, there are some uh, two figures also relief, that too relief.
हाँ।
वो जो लाफिंग बुद्धा जैसा इमेज है, थोड़ा चाइनीज और जापानीज काइंड ऑफ है, और उसको Alvar, Brahmin Alvar is claiming and it he is claiming sixteen century का ही है बोल रहे हैं, मगर it is rarest, second rarest in India का वैष्णव राम बोल रहा है, चार हाथ है उनका।
हुँ, हुँ। okay. okay.
अच्छा, ओके, ओके। नहीं, ये आपने आपने जो लिंक शेयर किया है ना, वो एफबी लिंक है, तो वो मैं यहाँ पे नहीं शेयर कर पाऊँगा।
फेसबुक ग्रुप का है। हम्म, हाँ ग्रुप, हाँ ग्रुप, हाँ नहीं ओपन कर सकते। मैं इमेजेस है मेरे फोन में डाउनलोड है, मगर इमेज कैसे शेयर करना मेरे को मालूम नहीं है।
अच्छा, ओके। नहीं, उस उसको आप जैसे Google
I have the image of that Ram.
Google पे जैसे आप वो बताएँगे ना कि किस नाम से सर्च करने पर आएगा, तो मैं गूगल इमेज में भले ही ओपन कर दूँगा। अच्छा, आप ये तो चले गए। अच्छा जी। ठीक है, ठीक है, शायद कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है। एक मिनट।
सॉरी कट हो गया।
हम्म, हम्म।
गूगल लिंक नहीं है, ये they have opened Facebook group link and ये share all the archaeologists in Telangana, they are sharing.
अच्छा, कोई
They are not even proper archaeologists, but they are claiming self-claimed archaeologists and they are posting. They are all Brahmin only, and some people who follow those Brahmins who are non-Brahmins, चेला रहते हैं ना, वो सब सब किसी भी इवन रॉक आर्ट है ना, वो लीनियर फिगर्स रहते हैं, उसमें ही हंटिंग फिगर्स में भी राम फाइटिंग कर रहा, महाभारत का निकाल रहे हैं।
hmm.
We don't have any proper person in Telangana who can uh, no properly answer those people who who are well versed in history. तो आप, मैं एक आपको मैं रिक्वेस्ट करती हूँ sciencejourney जी, आप अकेले हैं जो आप इतना मेहनत कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
Why don't you, you know, build your army in every state? Why we want a person like you who can you know answer these archaeologists, fake archaeologists who are claiming Vaishnav Ram. I never heard any Vaishnav Ram till now. चार हाथ है राम का। <laughs>
नहीं, वो तो चार हाथ वाली जो बात है ना, वो, अ, कुषाणों की देन है, वो बुद्धिस्टों की देन है, बुद्धिस्ट शिल्पकला है वो।
हाँ, मैं मैं पूछे ये this looks like Buddhist बोले तो नहीं बोल रहा है।
जितने भी hmm, hmm. नहीं, वो नहीं बोलेंगे ना, वो लोग कभी नहीं बोलेंगे, क्योंकि उन लोगों ने अपना पूरा पैटर्न चेंज कर दिया है ना ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद से। वो लोग पूरी तरह से ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद से जो इन्होंने पैटर्न चेंज किया, तो इनके मन में खोट आ गया कि अब पूरी तरह से हम जो नया बनाए हैं उसको ही आगे बढ़ाएँगे और हर पिछली चीज को भी, अ, मिटा देंगे।
हाँ।
नई कथा कहानी, काल्पनिक चीजें, इन्होंने क्यों काल्पनिक चीजें बनाई हैं? इसीलिए तो बनाई है ना, क्योंकि इनको पिछला एक्चुअल रियल चीज बताना ही नहीं है। तो इसके लिए वो कल्पनाओं के गोते में महाभारत को पुराना बताएँगे, उसकी काल्पनिकता में खो जाएँगे, फिर then रामायण की काल्पनिकता में खो जाएँगे, लेकिन जो एक्चुअल भारत का इंडस वैली सिविलाइजेशन उसके बारे में इनको नो आइडिया, मौर्यंस के बारे में नो आइडिया, गुप्ता पीरियड के बारे में नो आइडिया, कुछ भी इनको नहीं पता, उनकी लिपि भाषा कुछ भी नहीं पता। ये सीधे-सीधे रामायण काल महाभारत काल की एक फर्जी इमेजिनरी चीज़ों की बात करेंगे। ये लोग जो दिखाते हैं ना आजकल की महाभारत का या समुद्र मंथन का जो चित्र बना हुआ है, इस तरह का जो आर्कियोलॉजी दिखाते हैं, वो भी बुद्धिस्ट अ, शिल्प कला है।
हाँ। हाँ।
जो वज्रयान है, वज्रयान का जब हम स्टडी करेंगे, ये लोग वज्रयान को कंप्लीटली जो है नेग्लेक्ट कर देते हैं। ये जो नटराज की मूर्ति है, ये भी बुद्धिस्ट शिल्प कला है। इसको इन लोगों ने शिव, नटराज इस तरह से करके प्रचारित किया हुआ है। तो ये हमें हमारे जो लोग हैं उनको हम लोग इन सत्य को सामने लाने का प्रयास कर रहे कर रहे हैं। ये लाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। ये अभी छह साल में न- कोत्ता तेलंगाना चरित्र मीन्स न्यू तेलंगाना हिस्ट्री बोल के सब सबको रामायण से महाभारत से जुड़ के क्लेम कर रहे हैं और थोपे जा रहे थोपे जा रहे लोगों के ऊपर अ, झुंड की तरह वो लोग एक क्या बोलते हैं group of people they claim self claimed archaeologist every in corner of Telangana they have spread and they are claiming everything of Buddhist.
क्योंकि 12 हुँ, हुँ। जी।
Buddhist का बहुत सारा भंडार है तेलंगाना में,
हुँ, हुँ, हुँ।
बहुत सारा भंडार है and everything they are claiming even rock art also rarest rock arts are available in Telangana.
जी।
We don't have proper persons to look into उनको रोकने के लिए या कुछ जवाब देने के लिए well educated well history versed person नहीं है।
hmm, hmm.
अब चार हाथ का राम कभी भी नहीं सुना।
<laughs> ये तो उम
पिक्चर है मेरे पास, मैं डाउनलोड करे सिस्टम में भी डाउनलोड आपको दिखाने के लिए।
जी।
चार हाथ वाला वो बैठा है and then the lady he is looking like a Buddhist king, broad shoulders, long ears.
hmm, hmm.
I am telling that I told him इनका ब्रॉड शोल्डर है, लॉन्ग ईयर्स है, और दो जो आलवाल बोल रहे हैं they are looking like Buddhist monks with clean shave head, long ears. बोल रहे तो no no those are Brahmin Alvars बोल रहे। So the, how can that he said that uh, in the post the Sita is sitting on his, on the Ram's lap, okay, left left leg la, lap, but the lady is very like she her dress costumes are like attender and she is standing and her legs are touching the ground.
<chuckles> hmm, hmm.
मैं वो लिखे भी uh, that lady is not Sita, she's an attender, she's holding the, the no, no, fan and she's standing and her legs are touching the ground बोल के बोले मैं तो उनका अब उसका अब आंसर नहीं दिया।
हुँ।
वो नहीं देंगे ना, ये लोग झूठ बोलने में माहिर है ना।
<laughs>
ये पूरी बुद्धिस्ट शिल्पकला को इन्होंने वो बनाए थे, अखाड़े बनाए थे। अखाड़ा एक शब्द होता है, अखाड़ों का मतलब होता है कुश्ती लड़ना आज के डेट में।
हम्म,
तो इन्होंने 10वीं 11वीं सदी से इन्होंने अखाड़े बनाने शुरू किए।
हाँ।
इन अखाड़ों का काम था कि जितने भी बुद्धिस्ट जो महाविहार हैं, उनको कब्ज़ा करना। तो ये उन-उन जगहों पर कब्ज़ा किए हैं और उन चीज़ों को अपने ढंग में अ, मोड़ते चले गए हैं। फिर जो है इसके बाद से इन्होंने कब्ज़ा करते गए, करते गए और पिछला 1000 इयर्स इतना क्रूशियल रहा कि तब तक इन्होंने नैरेटिव भी दो दो तरह से काम किया।
हम्म।
एक तो इन्होंने एजुकेशन से दूसरे को रोका ताकि वो अपनी चीज़ें भूल जाए, उसकी पीढ़ियाँ भूल जाए और दूसरी तरफ उन्होंने एक दूसरा नैरेशन सेट कर दिया कि अब ये चीज़ हमारी है और उसको उन्होंने मोड़कर उसका ब्राह्मणीकरण करके अब नई-नई कहानी, कथा कहानी से उसको जोड़ना शुरू कर दिया। इस 2 तरीकों से इन्होंने पूरे भारत का इतिहास पिछले 1000 इयर्स में बदला हुआ है।
और हमारे तेलंगाना में बहुत सारा बुद्धिस्ट केव्स है सर। वो पूरा पांडव गुफा, पांडव गुफा बोल के कितने सारे गुफा है Buddhist caves and they are very rarest.
हुँ, हुँ।
मैं मैं खुद देखे मैं दो तीन बहुत रेरेस्ट है और गवर्नमेंट भी नहीं केयर कर रहे उनको, सब पांडव गुफा कर रहे हैं।
हुँ।
And one more important issue here is that since six years we have a culture of non-Brahminical temples, goddesses.
Hmm, hmm.
Potharaju, Pochamma, Maisamma, ऐसा हमारे पूर्वजों का, एंसेस्टर्स का तेलंगाना में प्रे करने का और उनका छोटा सा टेंपल लगाने का है। वो टेंपल हिंदू टेंपल नहीं है और तेलंगाना पीपल और नॉन हिंदू, हम लोगों को ये हिंदू गॉड्स को प्रे करने का नहीं है पहले से भी, हम एंसेस्टर्स को प्रे करने वाले हैं। तो वो जो टेम्पल्स है ना, अब तक तेलंगाना स्टेट बनने तक वो सब बचे रहे। Once the state formed, the, this local party went into the hands of BJP and all thousands of temples have been converted into Brahminical. हमारे टेम्पल में ब्राह्मण कभी भी नहीं होते थे, हमको ब्राह्मण से कभी भी वास्ता ही नहीं रहता था।
हुँ, हुँ।
टेम्पल में ब्राह्मण नहीं रहते। एससी वुमेन, जो एससी शेड्यूल्ड कास्ट वुमेन ही वो वहाँ पे पूरा टेम्पल में जो भी फेस्टिवल के टाइम पे करती थी, और नहीं तो बूढ़े बुजुर्ग रहते हैं। And we don't go to temples every day Telangana में रोज हम लोगों को टेम्पल जाने का कभी भी नहीं है।
हुँ, हुँ।
We go only once in an year and that too in our own temple. हमारा टेम्पल में ही जाते हैं। अभी सब वो टेम्पल्स को ब्राह्मणाइज करके तोड़ फोड़ के नया टेम्पल, ब्राह्मणिक टेम्पल बना के government has appointed Brahmin in our temple.
हमारे festival I I went to the festival day and I try to हम लोग ही पूजा कर लेते हैं, भक्ति पूजा कर लेते हैं अंदर जाके, कोई भी प्रीस्ट नहीं रहता।
जी, जी।
तो मेरे को when the temple new temple form मेरे को गर्भगुड़ी से, गर्भगुड़ी भी कुछ नहीं रहता हमारे इसमें, गर्भगुड़ी बना के गर्भगुड़ी में ब्राह्मण को बिठा के and Brahmin has thrown me out of the garbhagudi.
हुँ, हुँ।
अंदर से बाहर निकले, तुम नहीं आना बोल के बोले। मैं बोला see we never had any Brahmin in our temple, this is our temple and आप कौन होते हैं, तुम अभी पहली बार इधर आके आप कौन होते हैं मेरे को इधर रोकने वाले, हम ही पूजा करते हैं, हम ही वो कोकोनट ब्रेक करते हैं, हम ही पूरा करते हैं कुमकुम वही। She is an ancestor, our ancestor, वो कुछ गॉडेस नहीं है, we respect her like that. तो मेरे को बाहर निकाले और हमारे लोग ही बोले हाँ अब नया टेंपल है ना, ब्राह्मण नहीं देखते, तुम अंदर नहीं जाना बोल के बोले। Then I stopped going to that.
<chuckles>
I know I from childhood I don't go to temples, but the ten, temple where I am now staying, that name is of my grandmother name. So with that sentiment, I <laughs> just go once in a year. बचपन से नहीं जाती मैं, दो तीन साल से ही जा रही हूँ और वो भी मैं मेरे को वहाँ से भी हकाल दिए।
हुँ, हुँ, हुँ।
And that is not even goddess.
oh!
हम लोग हिंदू धर्म से हमारे घर में कभी हिंदू शब्द ही नहीं सुना हम।
हुँ, हुँ। जी, जी।
आफ्टर आफ्टर 2010 हम हिंदू शब्द सुने, ये हिंदू क्या है बोल के। This so many things happening.
ji.
मैं बहुत टाइमली है, सॉरी। आप
नहीं, नहीं, नहीं अर्चना जी, बिल्कुल आपने सही बताया है और एक चीज़ जो आपने कहा ना ब्रह्म ब्राह्मण्स का कि ब्राह्मण हमारे यहाँ कोई प्राइस्ट नहीं है, प्रीस्ट नहीं है, हम लोग इसको रखते भी नहीं। एक्चुअल में देखिए, जो साउथ का जो हिस्ट्री जो बदला है, वो 9th century से बदलाव आया है। 9th century में शंकर शंकराचार्य जो है उसने जो पैटर्न खड़ा किया, तो भारत के उससे पहले के जितने भी धम्म अ, लोग थे, धम्म के लोग थे या उनके पैरेलल में भी जो लोग डिफरेंट मतावलंबी थे, इनमें कहीं भी हिंसात्मक भावना नहीं थी कि हमसे भिन्न मत वाला है तो उसको हम उसके साथ कुछ गलत करेंगे, चाहे जैनिज्म ही क्यों ना हो। इसका पूरा ह्वेनसांग का मैंने पढ़ा नोट्स जो और जितने भी ये अ, टू- टूरिस्ट थे उस समय के ट्रेवलर्स थे, इनने कहीं भी नहीं चर्चा किया है कि इन लोगों ने शास-, अ, शास्त्रों पर तो किया, शस्त्र से किया डिबेट, ऐसा कोई चर्चा नहीं है। लेकिन जैसे ही शंकर आता है तो उसकी जो जीवनी है, बायोग्राफी है, शंकर दिग्विजय, उसमें हमेशा ही शस्त्र शास्त्र के साथ-साथ शस्त्र का प्रयोग की बात आती है।
हम्म,
इवन जो रामानुजाचार्य है, जो इसके बाद शंकर से अलग निकल के जो विशिष्ट अद्वैतवाद खड़ा करता है, वो बताता है कि उसके एक चेले का जो ए, शंकर के जो अनुयायी हैं शैव वाले, उसका आँख निकाल देते हैं। कहते हैं कि डिबेट कर हमसे, शस्त्रार्थ कर और शस्त्रार्थ में उसकी बात को हर बात को काटते जाते हैं और फिर उसकी आँख निकाल लेते हैं कि तू शस्त्रार्थ करेगा हम लोगों से। फिर हिंसात्मक जो बातें हैं, ये लोग शुरू करते हैं वहाँ से 9th-10th century के बाद से और उसके बाद से साउथ का पूरा पैटर्न जो है हिंसात्मक होता है। ब्राह्मणिकल जो वहाँ के लोग हैं, वो इन पैटर्न को फ़ॉलो करने लगते हैं। एंड then फिर वहाँ का जो जैन है, जो बौद्ध है, उनका धीरे-धीरे ख़त्मा होते जाता है, ये बढ़ते जाते हैं और आज यही पैटर्न देखने को मिल रहा है। तो ये जो ब्राह्मण शब्द है, ये मे बी हो सकता है कि बमण या इस तरह का जो शब्द है, वो वास्तव में समण कल्चर का हिस्सा था। इन लोगों ने जिस तरह से बौद्धों के महाविहार पे कब्ज़ा किए हैं, उसी तरह से इस शब्द पे भी कब्ज़ा किया जिसको अब ब्राह्मण कहा जाने लगा है। तो शब्द जो है ना, उस शब्द को हमें समझना होगा, क्योंकि ये इनके जितने भी नोट्स हैं ट्रैवलर्स के, वो हर जगह बमड़ कह रहे हैं, लेकिन ये बौद्ध भिक्षुओं को कह रहे हैं।
हम्म। Yeah, they have uh, used our own words, our own terminology, I- our own iconography, our own sculptures, our own statues, everything हमारा ही लेके हमके ऊपर ही उनका like old wine in new bottle ऐसा कुछ रहता है ना, तो हमारा ही सामान हमको ही भेज रहा है और दूसरे गलत तरीके से they have using it.
hmm. हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। जी, जी। हाँ, हाँ।
Orange हमारा ही है ना, ऑरेंज कलर का।
जी, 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 जी।
हाँ, और एक बात है हमारा।
अन्यथा ये ये जो बात है, वसुधैव कुटुम्बकम वाली जो बात आती है, वो बिल्कुल समण कल्चर पर फिट बैठती है, इनके यहाँ नहीं फेट फिट बैठती।
हाँ हाँ, ये डिवाइड एंड रूल करते हैं ना।
ये लोग तो मारा-मारी करते थे ना।
हाँ
हाँ, डिवाइड एंड रूल एक-दूसरे की हत्या करना अ, गलत तरीके से शस्त्रार्थ करना, उसमें भी अ, वो करना, शस्त्रों का प्रयोग, इस तरह की चीज़ें इनका कल्चर ये हम लोगों का कल्चर कभी नहीं रहा है। जी।
सर, बचपन से हमारे तेलंगाना में ब्राह्मण को कम देखे सर, वो बेगर्स की तरह आते थे।
हुँ, हुँ।
मेरे को बहुत उनके ऊपर म, दया आती थी कि ये बेगर्स लोग हैं बोल के। मेरे को ये लोगों का इतना हिस्ट्री नहीं मालूम। हमारे तेलंगाना में ग- हमारे घर में भी ब्राह्मण आना कुछ करना, ब्राह्मण का कुछ नहीं रहता था तेलंगाना में।
हुँ।
ये जब स्टेट डिवाइड हुआ रिसेंटली 2014 से, तब से ब्राह्मण का बहुत ये कितना बोल गए कीड़ों की तरह स्प्रेड हो गए।
जी। हुँ, हुँ।
2014 तक भी ब्राह्मण का हमारे कल्चर में नहीं है।
हुँ, हुँ।
हुँ, हुँ।
2014 तक भी कल्चर नहीं हम बचपन से हमारे इसमें ब्राह्मण का ही कुछ नहीं रहता था। वो लोग बेगर सोचते थे, मेरे को तो कुछ नहीं मालूम। कास्ट के बारे में मालूम, वो लोग बेगर सोचते थे हम लोग, क्योंकि उन लोगों को कम देखते थे हम लोग। खाली घर के सामने आके भीख मांगते थे वो लोग।
हुँ, हुँ।
और 2014 से कीड़ों की तरह पूरा तेलंगाना को पूरा ब्राह्मणाइज कर दिए, हजारों टेम्पल्स। ये मैं तेलंगाना एक्टिविस्ट हूँ, तो हम जो भी को एक्टिविस्ट है उन लोगों को बोले तो नोबडी is responding.
जी।
इतना स्टेट कर लिए हमारा कल्चर प्रोटेक्ट करने के लिए, and why you people are silent on you know converting our temples into Brahmani बोले तो कोई भी बात नहीं कर रहा। मैं अकेले बात करके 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 थक जा रही हूँ। When I saw your science journey thing, when I found I found you through Global Ambedkarites, and I find like you know कोई भी है जो I, like it is like a good friend finding a good friend who you know like-minded people.
नहीं। हुँ। hmm, hmm. hmm, hmm.
बहुत अच्छा लगा, मैं बहुत टाइम लिए, sorry, thank you so much.
जी, जी, नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं। ओके, ओके अर्चना जी। अ, आप इस तरह से आते रहें और अपनी बातों को शेयर करते रहें।
Yeah, thank you.
Thank you.
Yeah, thanks, thank you so much.
Hmm, hmm, thank you. अच्छा, यहाँ पे वाइब्स स्टूडियो जी का भी सुपर स्टिकर था, बहुत शुक्रिया आपका। और यहाँ पे जनक चौधरी जी का भी सुपर स्टिकर था, आपका भी बहुत शुक्रिया। चलिए देखें और कौन आए हुए हैं। अच्छा, आकाश सिंह आए हुए हैं, चलिए इनसे थोड़ी बातें करते हैं। बताएँ आकाश सिंह क्या कहना चाहते हैं? हाँ, हेलो।
हेलो।
हाँ जी, बताएँ।
अच्छा सर, मैं ये बोला जैसे आप लोग पॉलिटिकल बात नहीं करते, लेकिन ये जो गवर्नमेंट है ये आप लोगों के की जो चैनल चल रहे हैं जैसे नेशनल दस्तक चल गए आपके चले, इन पे रोक नहीं लगाएगी क्या? मतलब जिस
लगा सकती है, लगाने में देखिए लगाने में कोई वो नहीं है। लेकिन हमारा क्या है ना कि हमारा जो काम है, वो काम तो हम लोग करेंगे ना, किसी के कहने से नहीं कहने से अवेयरनेस का काम अ, रुकेगा। आप ये बताओ रैदास जी जो थे, रैदास जी को सबने परेशान किया, चारों बगल परेशान किया। तो उन्होंने क्या अपने समय में जो भी चीज़ें थी या जो बातें कही गई है, बताई गई है हम लोगों को, उन्होंने छोड़ दिया? गुरु नानक जी ने अपने समय में जो बातें कहीं, किसी ने उनके समय में राजा ने प्रमोट किया, नहीं किया, <clears throat> तो कोई उसके लिए कि कोई हमें प्रमोट करेगा या डी-प्रमोट करेगा, उसके लिए हम लोग काम करना छोड़ देंगे?
भई उनके जो अपोज़िशन के लोग हैं, कोई किसी की भी सत्ता हो, क्या दूसरी भी पार्टी के लोग आएँगे, वो वो भी सपोर्ट ही करेंगे, आपको क्या लगता है? कोई भी आएगा इवन। हमारा काम नहीं है ना आप प- जिनको पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स कीजिए, जो पॉलिटिकल काम करना है कीजिए, लेकिन अवेयरनेस का भी तो काम होना चाहिए ना। मुझे नहीं लगता कि किसी भी बंदे को अवेयरनेस पे दिक्कत होनी चाहिए।
हाँ सर, हो, होना चाहिए, लेकिन जिस मुकाम पर आप लोग पहुँच गए हो सर, अब मान लो ये मेहनत है इतनी, उसको एक ही बार में डुबा दिया जाए, चैनल ही बंद कर दिया जाए, मतलब ये तो अच्छा नहीं होगा ना।
अब मान ली तो ठीक है, बंद कर दिया जाएगा तो अब भई किसी की सोच है कि बंद कर दिया जाएगा तो इस पर हम लोग क्या कर सकते हैं?
नहीं, सोच तो मतलब जो विपरीत में चल रहे हैं उन सबकी है, जो अपोजिशन में चल रहे हैं।
हाँ, तो वही वही अ, जो नहीं जो भी हो अब किस किस कोई भी हो, मैं तो कहता हूँ कि कोई भी हो, मान लीजिए चैनल बंद ही कर दिया जाएगा। पब्लिक की या गवर्नमेंट की यही डिमांड है कि भैया बंद ही कर दो, नहीं हम अ, अवेयरनेस चाहते हैं। तो ये उनकी है ना, इसमें हम लोग अब क्या कर सकते हैं?
नहीं सर, पब्लिक की पब, नहीं पब, पब्लिक की डिमांड नहीं है ये तो, मतलब कुछ लोग है ना वो मतलब उनके धर्म के खिलाफ जा रही चीजें तो उनको बर्दाश्त नहीं हो रही हैं।
नहीं, अच्छा आपको आपको आकाश सिंह क्या लगता है कि मतलब ये होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
एब्सोल्युटली नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप लोग सच्चाई दिखा रहे हो।
हाँ, तो सच्चा तो ये ये सीधे यहाँ पे ये मुद्दा नहीं है ना चैनल का, यहाँ पे मुद्दा है कि सच्चाई लोगों तक पहुँचनी चाहिए कि नहीं पहुँचनी चाहिए। ठीक है ना? ये मुद्दा यहाँ पे है कि भैया सच्चाई अगर कोई ऐसा चाहता है कि सच्चाई ही नहीं पहुँचे तो फिर पब्लिक के सामने एक वो होगा ना, एक बात होगा ना कि भैया सच्चाई को जो ब- बंद अ, करने की कोशिश कर रहा है, सच्चाई को भी रोका जा रहा है, तो फिर हमें कैसे लोग चाहिए, कैसे लोग गवर्नमेंट में चाहिए? ये फिर जनता को तय करना होगा ना फिर। तो इसलिए हम अच्छा हाँ।
हाँ सर, वही वही बात करनी थी मेरे को।
जी, जी। तो वो जनता पब्लिक के ऊपर है। देखिए हमारा काम है कि हम लोग अ, अननेसेसरी किसी का ऐसी किसी टॉपिक पे हम लोग नहीं बात करते हैं जिससे हमारे जो सुधार की प्रक्रिया हो उससे उसका कुछ लेना-देना ही ना हो। ठीक है ना?
सर एक बात बताइए, जैसे मतलब यूट्यूब जो इंडिया है, अगर ये गवर्नमेंट चाहे तो मतलब किसी भी चैनल को बंद कर सकती है ना?
हुँ। हुँ। देखिए, ये सब पॉइंट जो है उसका अब बैठ के आप सारे अ, नोट्स, नोटिफ़िकेशन जो भी उनकी चीज़ें हैं उसको आप पढ़िए, देखिए। यहाँ पे इसका कोई मतलब नहीं है, आप उस पे अपना पढ़ लीजिएगा ना, गूगल पे पड़े होंगे बहुत सारी चीज़ें। इसके बारे में कि क्या-क्या ये है, वो है, इसका कोई यहाँ पे मतलब नहीं है।
अच्छा सर, पढ़ लेंगे।
ठीक है आकाश सिंह, और कुछ कहना था आपको?
अच्छा सर, मेरे को एक बात और पूछनी है। हाँ, जैस- जैसे जो मतलब ब्रिटिशर्स आए थे, तो उन्होंने मतलब बुद्धा को खोज करके प- मतलब खोजा, तो उन्हें ऐसा नहीं लगा कि मतलब ये लोग भी मतलब पूजा पाठ कर रहे हैं बिल्कुल अ, मतलब महायानी के थोड़ा जो मिलता कल्चर, मतलब भगवा बिल्कुल सब कुछ मतलब उन्हीं का कल्चर है, मतलब मिलता है, तो इन्होंने अपने आप को ये क्लेम नहीं किया कि मतलब ये भी वही है सेम जो एशिया में कल्चर पाया जा रहा है।
हुँ। हुँ, हुँ।
किसने किसने नहीं देखा?
नहीं, जैसे ये लोग क्लेम करें कि ये बुद्धा को अपना नवा अवतार बता लिया है, बना लिया है, तो ये नहीं बोले कि मतलब हम सब जो वेस्ट एशिया में जो कल्चर पाया जा रहा है हम सब सेम है, अलग नहीं है।
हुँ।
ये तो कुछ कर ही होगी ना ना।
नहीं, वो तो लिखा ही है ना। ये तो पूरा ये तो पूरा लिखा हुआ है, आप उनकी किताबें कहाँ पढ़े हैं? आपको पढ़ने कहाँ दिया गया है? आपको जितने भी अंग्रेज़ स्कॉलर थे, उनकी किताब पढ़ाई कहाँ जाती है? या आपको आपने पढ़ी है आज तक किसी भी अंग्रेज़ स्कॉलर जिन्होंने भारत के बारे में क्या-क्या लिखा, कभी पढ़ा है आपने?
आ, वो थोड़ी सी पढ़ी थी आपने, एक बताई थी book UntoldHistory of Ashoka या कुछ ऐसी कोई बुक है ना करके, मतलब खो, खोए हुए सम्राट अशोक करके कोई।
हुँ। हुँ, हुँ।
और आपने एक बार बुक लगाई थी, ये मैंने बुक मंगाई है वैसे थोड़ी थोड़ी पढ़ी है ये ये जो आज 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 जो पढ़ा रहे हो।
हुँ, हुँ, हुँ। ये ये जो है ना हाँ, यहाँ पे देखो अ, ये तो नोट्स है तो पुराना नोट्स है। अंग्रेज़ों के नोट्स जितने भी अंग्रेज़ स्कॉलर थे, जैसे मैक्स मूलर था। मैक्स मूलर ने एक नहीं, सीक्रेट ऑफ बुक्स के नाम पर उसने बहुत सारे चीज़ों का अनुवाद किया है, सारे धर्मों का, पारसियों तक का, यहूदियों तक का, इस्लाम का, जैन का, बौद्ध का, ब्राह्मणिकल, सबका उसने किया हुआ है। वो किताब आपको थोड़े पढ़ने दी जाती है कि उसने अनुवाद किया, क्या पाया, क्या लिखा। उसने अपने नोट्स जो लिखे वो कहाँ आपको बताई जाती है। उन लोगों का जो अनुभव था इन टेक्स्ट के बारे में, उसको तो ये गाली कि मैक्स मूलर ने खराब ट्रांसलेशन कर दिया, खराब ट्रांसलेशन कर दिया करके उनको साइड लाइन लगा दिया गया। क्योंकि उनको जब आप पढ़ोगे ना तो फिर आपको सच्चाई कुछ पता चल जाती कि वो किस मुकाम पे पहुँचे थे पहली बार। अच्छा, उसके बाद से विवेकानंद हुए, विवेकानंद को भी, विवेकानंद ने भी तो बुद्ध को क्यों नाम लेते थे हर जगह, अपनी किताबों में बार-बार बुद्ध का नाम क्यों लेते थे? तो उनकी भी चीज़ों को साइडलाइन लगाया गया। उन्होंने तो खुद कहा है कि कई जो भारत के टेंपल हैं वो बुद्ध की मूर्तियाँ हैं, इसको कब्जा किया गया है, तो विवेकानंद तक ने भी कहा है। तो आपको उन जो आपके आइकन्स हैं उनकी भी उन बातों को आप तक नहीं पहुंचाया जाएगा जो बातें इनके खिलाफ जा रही हों। आपको उन चीज़ों के बारे में हाईलाइटेड किया जाएगा जो उनके सपोर्ट में जा रही हों। तो इसीलिए आपके पास वही चीज़ें पहुंचती है जो ये लोग चाहते हैं। जो चीज़ें आपके पास पहुंचे वो खुद आपको जाना होगा उन चीज़ों के पास। गूगल पे तो सब चीज़ अवेलेबल है, लाइब्रेरीज में, पुरानी ओल्ड लाइब्रेरी में अवेलेबल है। आप सोर्स खोजना पड़ेगा आपको कहाँ कहाँ क्या अवेलेबल है, वो खुद आपको तय करना पड़ेगा। लेकिन आप तक फ्री में व्हाट्सएप के माध्यम से या नॉर्मली सिंपल सर्च के माध्यम से जो चीज़ें वही चीज़ें पहुंची या पहुंचाई जाएंगी जो ये लोग ये चाहते हैं। वो चीज़ कभी नहीं पहुंचने दी जाएगी या इजी बनाई जाएगी जि-, जिससे पोल खुल रही हो या एक्चुअल इतिहास सामने आ रहा हो। जी ठीक है Akash Singh, okay.
Okay sir, thank you.
Hmm.
अच्छा, यहाँ पे जनक चौधरी लिखते हैं, seeing a light of ray in U S J. Ji, thank you, thank you. अच्छा, इसके बाद से शिवकांत एरा जी का भी सुपर स्टिकर है, आपका भी बहुत शुक्रिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखें और कौन आए हुए हैं। अच्छा, इन लोगों से बात हो जा रही है ना, थोड़ा सा बॉक्स खाली कर दीजिए। किल हेटर्स आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएं किल हेटर्स क्या कहना चाहते हैं।
Hello sir. Hello sir.
हम्म, हम्म, Hello.
आवाज आवाज आ रही है?
हम्म, हम्म, आ रही है,
सर सर मुझे एक एक्सपीरियंस शेयर करना था।
बताएं।
अ, मैं ओबीसी से बिलोंग करता हूँ, ओबीसी अदर बैकवर्ड से। तो मैं हम लोग जब गैदरिंग करने जाते थे, मतलब अपने दोस्तों के साथ गैदरिंग करने जाते थे, मतलब वहाँ पे जितने भी ब्राह्मण और ठाकुर लोग थे वो लोग मजाक उड़ाते थे, मतलब मतलब अपनी नीची से कास्ट वालों को गालियां दे दे के, मतलब अजीब अजीब तरीके से गंदी सी टिप्पणी दे के, जैसे बनिया को बनिया मर कल के, तेली बोल के, यादव को दूध वाला बना के, ऐसे ऐसे बहुत गंदी तरीके से बोलते थे, किसी को भी सुन के बहुत गुस्सा आ जाए।
जी। हम्म,
तो ये लोग ऐसे ऐसे करते थे। और एक तरफ ये लोग बोलते हैं हमारा धर्म satyasanatan धर्म है, मतलब ना कोई भेदभाव ना कुछ है, और ये ऐसी हरकतें करते हैं, मतलब किसी को आतंकित कर दे ऐसी मतलब चीजें ये लोग ऐसी टिप्पणी करते थे। और खासकर से ब्राह्मण और ठाकुर को मिल के करते थे, और कोई नहीं करता था, कोई नहीं करता था। और और दूसरी बात है कि ये लोग इंस्टाग्राम पे ना गैंग बनी हुई है, अ, एक इस्लाम की गैंग अलग बनी हुई है और इनकी गैंग अलग बनी हुई है।
हम्म, हम्म,
ये लोग लड़ते हैं एक दूसरे से और बहुत ही गंदी गंदी गालियां एक दूसरे को देते हैं, और मतलब एक दूसरे को ऐसे ही लड़ते रहते हैं लोग।
हम्म, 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 हम्म,
और आपस में हिंदू लोग लड़ते हैं, आपस में ही जात को लेके लड़ते हैं। और इन ग्रुप में ना सबसे इम्पोर्टेंट चीज है सर कि इस ग्रुप में ना जि- जितनी भी हिंदुइज्म की ग्रुप है, इसमें ज्यादातर जनरल्स ही दिखते हैं मेरे को, ज्यादातर जनरल्स, ओबीसी भी बहुत कम ही दिखते हैं, जैसे यादव हो गए, जाट को छोड़ के दिखते नहीं ओबीसी।
हम्म, हम्म,
और एससी तो बिल एससी एससी की तो बात ही छोड़ दीजिए, वो तो दिखते भी नहीं बिल्कुल।
हम्म, हम्म,
और ये लोग तो बाबा साहब अंबेडकर को तो भाई बता नहीं सकते कैसी कैसी गालियां देते हैं, उनकी उनकी फोटो फेस कट करके न्यूड बना देते हैं, आपको पता है, ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं ये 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 जो ब्राह्मण पंडित है ना, बहुत गालियां देते हैं, इनको इतनी घृणा है एससी ओबीसी।
हम्म, हम्म, हम्म,
ओबीसी को तो चलो ये लोग मक्खन भी लगा देते हैं थोड़ा सा सपोर्ट के लिए, लेकिन लोगों को बहुत बहुत ज्यादा नफरत है। मुझे ऐसा लगता है इन लोगों को मुस्लिम से भी ज्यादा नफरत है, एससी ओबीसी और एससी से।
हम्म, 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 बिल्कुल।
मुस्लिम से भी ज्यादा नफरत है, बहुत गालियां देते हैं, रिजर्वेशन के लिए भी गाली। और कुछ बेवकूफ ओबीसी में भी हैं। अ, ये लोग क्या करते हैं, इनकी साइड चले जाते हैं और गालियां देते हैं एससी वालों को <laughs> रिजर्वेशन के लिए।
हम्म, हम्म,
जो कि <laughs> मैं खुद बोलता हूँ ये चीज, मैं खुद मानता हूँ।
जबकि खुद रिज़र्वेशन उठा रहा है।
हाँ हाँ, मैं ये खुद चीज मानता हूँ।
जबकि खुद ही हुँ।
हाँ सर, ये चीज खुद मानता हूँ। और सर ये लोग अशोका द ग्रेट जो हैं, जिनका सब कुछ इन्होंने लिया है, चिन्ह लिया है, सब कुछ लिया है इन्होंने, चिन्ह हर जगह उसी का है, इंडिया के फ्लैग पर उसका है चक्र, पूरे वर्ल्ड वाइड उसने फेमस किया इंडिया को, पूरे वर्ल्ड वाइड लोहा मनवाया, विश्व गुरु बनाया इंडिया को।
हुँ। हुँ।
लेकिन इसका नाम नहीं लेते ये, जितना राम जी का नाम लेंगे, कृष्ण जी का नाम लेंगे, अशोका का नाम नहीं लेता।
हुँ, हुँ।
कौन लेता है? कोई नहीं लेता। आप देखेंगे भाषण में भी कहीं कोई नहीं लेता अशोका का नाम, ना ही चंद्रगुप्त मौर्य का नाम लिया जाता है, चाणक्य का जरूर लिया जाएगा।
<chuckles> हुँ।
<laughs> ये लोग क्रेडिट देते हैं तो चाणक्य को देते हैं मौर्यन एम्पायर का।
हुँ, हुँ, हुँ।
ये लोग और
हुँ, उसको क्रेडिट देते हैं ना क्योंकि उसका सबूत नहीं मिलता ना, इनको हर चीज़ हर उसका ही क्रेडिट देना है जिसका कोई सबूत नहीं मिलता, जिसका सबूत मिलेगा उसका तो नाम भी नहीं लेंगे, क्योंकि इनका अपना कोई सबूत नहीं है ना।
<laughs> और हम्म, जी सर।
इनका तो अपना कोई सबूत है नहीं।
जी सर। और हाँ, और ये ग्रुप में ना मतलब कास्ट को लेके बहुत लड़ते हैं ये लोग, मतलब जैसा, और ये लोग इंस्टाग्राम पे नीचे लिखते हैं राजपूत पंडित ब्राह्मण हूँ, डरता नहीं किसी से, मार दूंगा काट दूंगा, ऐसे ऐसे करते हैं लोग।
हुँ।
मतलब बहुत मतलब बहुत नीचा दिखाते हैं नीचे वालों को।
हुँ, हुँ, तो
और मैं, मेरी सिस्टर जो है वो सर कैबिन क्रू है, वो वर्ल्ड वाइड घूमती है इंटरनेशनल। उन्होंने बोला कि ऐसा बाहर तो है नहीं, कैटेगरी में नहीं बटे हुए हैं लोग। ये लोग एग्जाम्पल देते हैं कि सिया सुन्नी वाहम जी अहमदिया है उस इस्लाम में, क्रिश्चियंस में ऑर्थोडॉक्स और कैथोलिक हैं, लेकिन सर ऐसे कैटेगरी में नहीं बटा हुआ है कोई, बाहर ऐसे नहीं होता भेदभाव।
हुँ।
वहां पे तो शादी करते हैं, साथ में काम कर रहे हैं, आप तो शादी करना पाप मानते हैं, नीचे वालों से शादी कर लो तो पाप हो जाता है। जब वो वैश्य तक से शादी नहीं करते सर, तो वो B S C S T की तो बात ही छोड़ दीजिए, जब वो बनिया लोग से नहीं करते।
हुँ। हुँ, हुँ।
हालांकि किसी को बांटना नहीं चाहिए ऐसे कैटेगरीज में। और ये इंडिया के लिए कैंसर है सर, ये कास्ट सिस्टम इंडिया के लिए कैंसर है ये ये इंडिया को खा जाएगा, ये बात सही है, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आती है। ये तीन परसेंट लोग और ऐसी ऐसी मतलब बता नहीं सकता मैं, बी- भीमराव अंबेडकर सर को, मतलब कितने महापुरुष थे, उन्होंने मतलब जो भला करके जाता है उसको ये गाली देते हैं, पता नहीं। और बोलते हैं मनु महाराज को मत गाली देना, मनुस्मृति हिलाएंगे हम, कॉन्स्टिट्यूशन तो कचरा है, कॉन्स्टिट्यूशन तो कुछ भी लाता नहीं, ना ही कोई सजा दिलाता है, क्रिमिनल छूट जाते हैं, मनुस्मृति तो हमारी इतनी अच्छी अच्छी सजाएं लिखी हुई है उसमें, ऐसे ऐसे बताते हैं।
हुँ।
आपको ना, आपका जब मैंने, आपने जो मनुस्मृति एक्सपोज किया था तो मैंने इनको भेजा था, इनको मैंने भेजा था स्क्रीनशॉट।
हुँ। हुँ, हुँ।
मैं भी ग्रुप में था, उस वाले ग्रुप में, अनफॉर्चुनेटली अब नहीं हूँ, मैंने छोड़ दिया, जब से आप आपका चैनल देखने लगा मैंने छोड़ दिया। तो मैं इनको भेजा तो ये बोलते हैं ये सब चमार साले भीमटे, ऐसे बोल रहा है, ऐसे बोले ये लोग। ये जो पंडित और ठाकुर यही करते हैं सबसे ज्यादा, बहुत कास्टिस्ट हैं ये ब्राह्मण लोग, बहुत ज्यादा कास्टिस्ट, ये बिल्कुल नफरत करते हैं आप सर, ये बिल्कुल नफरत करते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ। तो इससे जी, जी। तो देखिए इससे इससे क्या पता चला आपको? आपका क्या कन्क्लूज़न है इस पर?
सर मैं, मैं तो यही सोच रहा हूँ कि भाई मैं फंस चुके हैं हम लोग दलदल में बस। बहुत बुरी तरीके से इन लोगों ने फंसा लिया है हम लोग को, ओबीसी और एससी एसटी को।
हुँ, हुँ।
ओबीसी भी बेवकूफ हैं, बहुत ज्यादा बेवकूफ हैं, आपको पता नहीं है, बहुत लोग इनके कावे में आ जाते हैं ओबीसी में, बहुत कावे में आ जाते हैं।
हुँ, हुँ।
और एससी एसटी को तो ये लोग जैसे मतलब चमार चमार करते हैं, पता नहीं मतलब बोलते हैं बहुत नीचे नीचे बताते हैं, मतलब कोई भी अगर इनके धर्म के खिलाफ बोलते हैं उसको चमार बोल देंगे, भीमटा बोल देंगे, चमार बोल देंगे।
अच्छा तो एक चीज़ बताइए आप एक चीज़ बताइए कि मान लीजिए कि मनुस्मृति की बहुत तारीफ़ करते हैं, तो ऐसी स्थिति में मनुस्मृति पूछना चाहिए ना कि उसमें हम शूद्रों के लिए क्या-क्या अच्छा लिखा हुआ है?
सर एक भी श्लोक नहीं पढ़ा है मैंने।
और शूद्रों के लिए क्या-क्या खराब लिखा हुआ है शूद्रों के लिए क्या-क्या खराब लिखा हुआ है, वो भी तो फिर शूद्रों को बताना पड़ेगा ना, यही तो हक है ना?
हाँ जी सर। जी सर।
मनुस्मृति खोलने की क्यों ज़रूरत पड़ रही है? क्योंकि वो उसकी तारीफ़ कर रहे हैं।
हम्म, सर ये बोलते हैं ये।
अगर कॉन्स्टिट्यूशन से कॉन्स्टिट्यूशन से आपको राइट मिला है, तो बाबा साहब तो गंदे हो गए। मनुस्मृति आएगी इनकी क्योंकि बाबा साहब तो अब गंदे हो गए, तो मनुस्मृति जब आएगी, तो मनुस्मृति खोल के तो दिखाना पड़ेगा ना।
हम्म, जी सर।
तो आप दिखाओ कि भैया अब कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ खराब लिखा है और तुम्हारे इसमें मनुस्मृति में कहाँ अ, अच्छा लिखा हुआ है या खराब लिखा हुआ है। तो फिर क्यों ना तुम्हारे मनु की और तुम लोगों की ही जो गंदी तस्वीर तुम बना के घूम रहे हो बाबा साहब की या जो लोग अच्छे काम कर रहे हैं, तो फिर क्यों ना तु- तुम लोगों की फिर वैसे ही बनाया जाए?
अच्छा। हाँ हाँ सर। हाँ सर।
क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन तो अधिकार की बात कर रहा है, तुम्हारे में तो पार्शियलिटी है।
<laughs>
तो फिर तुम्हारी क्यों ना बनाया जाए?
बाबा
ये सवाल कौन खड़ा करेगा?
सर, बाबा साहब की तो छोड़िए, लोग बुद्ध को भी गाली देते हैं।
तो इसीलिए हाँ, देंगे ना ये। बुद्ध को तो गाली देंगे ना क्योंकि उनकी पोल अब खुल रही है ना।
बोलते हैं ये बुद्धिस्ट।
अब तो पोल खुल रही है।
हाँ सर, ये बुद्धिस्ट एम्पायर मतलब नहीं लेते, मौर्यन एम्पायर के टाइम का चाणक्य को ही देते हैं सिर्फ क्रेडिट, अशोका को नहीं देते, ना ही अशोक को देते ना।
हाँ। हाँ।
और ये लोग डिफाइन डिफेंड करते हैं कास्ट को, पता नहीं किस चीज के लिए डिफेंड करते हैं, समझ में नहीं आता।
हाँ, हाँ।
ये ब्राह्मण, सिर्फ ब्राह्मण बहुत ज्यादा करते हैं डिफेंड।
बस इतनी ही बात बस इतनी ही बात जो आपने समझी है, यही इतनी बात जो है ना पब्लिक को भी समझाने की ज़रूरत है, कि ये क्यों कास्ट सिस्टम को जस्टिफाई कर रहे हैं। ठीक है ना?
ये नहीं चाहते सर कि हम लोग आगे जाएं, ओबीसी एससी एसटी आगे जाएं, नहीं चाहते।
हुँ। हाँ, तो ये यही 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 बात तो ओबीसी को समझानी है ना, कि ये क्यों जस्टिफाई कर रहे हैं कि कास्ट सिस्टम अच्छा है।
और बहुत नफरत है इनको। सर ये लोग मुस्लिम्स को अपना दुश्मन मानते हैं, जो भी बहुत गालियां गलौज बहुत गंदा गंदा बोलते हैं, लेकिन ये लोग शोषण तो ओबीसी एससी एसटी का ही करते हैं।
हुँ। हुँ।
इस मुस्लिम्स का तो बात ही छोड़ी, मुस्लिम्स से तो मैंने कई सुना है शादी वादी भी कर लेते हैं, लेकिन ओबीसी एससी एसटी को कहाँ शादी करते हैं।
एग्ज़ैक्टली।
ओबीसी वाले भी सर अपने आप को जनरल मानने लगे हैं, बहुत सारे कास्ट में जनरल मानने लगे हैं।
हुँ।
वो अपने आप को उसी के औलाद समझते हैं, पंडित की।
तो उनके मानने से उनके मानने से वो शूद्र से ऊपर थोड़े ही हो जाएँगे।
सर एक ठो आज लड़का बोल रहा था कि अगर हमारे जातिवाद को फॉलो नहीं करना है, हमारे नीचे दब के नहीं रहना तो इंडिया छोड़ दो, ऐसे बोल रहा था, कमेंट बॉक्स में मैंने पढ़ा था, किसी को बोल रहा था, किसी किसी को बोल रहा था।
उनके मानने से हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, तो उसके बाबूजी का है ना, उसके बाबूजी का इंडिया है ना।
<laughs> वो राजपूत था सर, राजपूत था वो, सो कॉल्ड राजपूत।
नहीं, वो राज- राजपूत है तो उनको पूछना पड़ेगा ना कि आपके बाबूजी का है क्या ये दुनिया?
<laughs>
भारत जो है उनके बाबूजी का हो तो लिखवाए नहीं राजपूत है ठीक है, लेकिन वो दिखाए ना सर्टिफ़िकेट कि उसके बाबूजी का है इंडिया।
सो कॉल्ड क्षत्रिय सर सो कॉल्ड है ना ये लोग, सो कॉल्ड अपने आप को ऊपर इन्होंने बना रखा है ना, ये है नहीं ऊपर।
<laughs>
इंसानों में कौन सी कास्ट होती है सर?
हुँ, हुँ।
जानवरों में होती है। बकरी होता है, भेड़ होता है, उसमें गाय होता है, जो एक दूसरे से शादी नहीं कर सकते, मतलब एक दूसरे के साथ रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और, और लेकिन इंसान तो सब एक ही जैसे होते हैं। और ये लोग काले गोरे का भेदभाव बताते हैं अमेर- बाहर देशों में, अमेरिका वगैरह में, तो हम बोलते हैं यार वो तो स्किन का भेदभाव है, हम तो अपने जैसे दिखने वालों से करते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और बहुत मतलब
देखिए अ, कि हेटर किल हेटर्स आप देखिए एक चीज़ समझिए आप, जो आपका अनुभव है ना, इस अनुभव को बस इतना ही समझा दीजिए बाकी पब्लिक को, जो भी ओ ओबीसी, एससी, एसटी हैं, इतना भी समझ जाए ना बस कि हाँ, ये लोग कैसा चाहते हैं, इस इनके चाहने में आपका क्या स्थान है। जैसे कॉन्स्टिट्यूशन है, उसने आपको रिज़र्वेशन दिया 27% दे दिया, ओबीसी आपको हक दे दिया। अ, जब तक वो नहीं दिया था मंडल कमीशन तब तक कहाँ ओबीसी की कुछ भी मिलता था।
नहीं सर, नहीं सर, हमारे घर में तो बहुत इज्जत है।
अब दिया तो कुछ थोड़ी बहुत हाँ, उम उम
बी आर अंबेडकर सर की बहुत इज्जत है हमारे घर में तो। मेरे पापा खुद बोलते हैं, मेरे डैडी तो।
हाँ, नहीं। वो वो बात नहीं, आप मेरी बात समझें कि लेटर्स हमें ये कहने का मतलब है कि ओबीसी को बस इतना ही समझा देना है कि आपको हक किसने दिया है।
इसलिए
मनुस्मृति में अगर हक दिया है पिछड़े वर्ग को, तो दिखा दें पिछड़े वर्ग को तो शूद्र कहा है ना। अंत्यज उसने कहा है एससी, एसटी को, तो दिखा दें कि शूद्र को कहाँ हक दिया है, पढ़ने तक का हक नहीं है।
सर
अगर पढ़ने का हक होता तो ये बैठे रहते ना आज मंदिरों में, सबसे ज़्यादा ज्ञानी ये होते हैं। ये तो कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से इनको पढ़ने का हक मिला, रिज़र्वेशन भी कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया। जब ओबीसी का रिज़र्वेशन दिया गया था, तो विरोध में कौन खड़ा हुआ था? पूछिए हर ओबीसी से कि अगर जब 90 में या 92 में जब रिज़र्वेशन की बात आई थी ओबीसी को, तो आपके अगेंस्ट में कौन बंदा खड़ा हुआ था कि नहीं ओबीसी को रिज़र्वेशन नहीं देनी चाहिए।
जी
बस इतना पता लगा लीजिए, इतना ओबीसी को पता लग जाए कि हाँ, उसके अगेंस्ट में कौन खड़ा होता है, उसके हक मारने में कौन खड़ा होता है, तो फिर उसको पता चलेगा ना सच्चाई कि कौन उसके विरुद्ध है।
सर ये एक और चीज बताते हैं। जी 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 जी। जी सर। जी सर ये एक चीज बताते हैं कि विक्रमादित्य परमार एक किंग थे जिन्होंने हाफ वर्ल्ड मतलब एशिया पूरा कैप्चर कर लिया था, रूल किया था उन्होंने।
हुँ।
ये ये बोल के बताते हैं कि हमारे एंसेस्टर हैं ये। मौर्यन एम्पायर तो कुछ नहीं है।
कौन से कॉमिक्स से? कौन से कॉमिक्स से?
बोलते थे मौर्यन एम्पायर वम्पायर तो उससे भी बड़ा था, ऐसे ऐसे बताते।
वो वो तो ठीक है लेकिन वो तो ठीक है, लेकिन कौन से कॉमिक्स पढ़ के वो बताते हैं?
पता नहीं सर, मेरे को एक तो मतलब स्क्रीनशॉट भेजते हैं गूगल का, उसमें पूरा कैप विक्रमादित्य परमार लिखेंगे ना तो आएगा।
नहीं, वो तो ठीक है। नहीं, वो तो ठीक है, वो तो स्क्रीनशॉट और फ़ोटोशॉप कोई भी बना लेगा, लेकिन सवाल ये है कि वो कौन-सा स्क्रीन वो कॉमिक्स कौन-सा पढ़ते हैं वो? म नंदन का होता है, चंपक का होता है, गंगाधर वाला होता है, शक्तिमान का होता है, किसी न किसी कथा कहानी का तो होगा ना?
<laughs> और सर आपको बताएं, ये लोग अशोक का भी ज्यादा निकालते हैं सर, पता है अशोक का भी बोलते अगर उसका भी क्रेडिट ले लेंगे कि ये भी ये क्षत्रिय था, ये ये कोई नीची का मौर्य पर नहीं थे, मौर्य और्य नहीं था।
<chuckles> हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। ठीक है, ठीक है। ओके, ओके किल हेटर्स अ, काफ़ी आपने अपना अनुभव शेयर किया और ओवरऑल आपका जो कन्क्लूज़न होगा, जो पब्लिक देख रही होगी, उसको भी समझ में आया होगा कि बहरहाल ओबीसी का भी इस्तेमाल सिर्फ़ इसलिए किया जा रहा है ता ताकि जो है हाँ, ताकि वो ये सपोर्ट देते रहें, हम लोग जो है मौज बिल्कुल।
सर हाँ सर। सर सिर्फ सपोर्ट के लिए, सिर्फ हम लोग को हथियार की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है, आगे आगे लड़ाया जा रहा है बस। मैं तो समझ गया हूँ सर, लेकिन मेरे जैसे बहुत लोग हैं ओबीसी में जो नहीं समझ रहे हैं, वो अभी भी पंडित के ही चक्कर में पड़े हुए हैं, पंडितों के चक्कर में पड़े हैं वो, और जातिवादी करते हैं वो लोग भी।
हुँ, चलिए। हुँ। हुँ। ओके, ओके। ठीक है, तो ये ठीक है, ये क्लिप जो है ना इसको आप शेयर कीजिएगा, लोग आपकी बात को समझेंगे, ठीक है ना?
जी सर।
ओके, ओके।
सर मैंने शेयर की थी, लेकिन वो लोग बत, बोलने लगते हैं भीमटे हैं ये सब चमार, इन सब की बात मत सुना करो।
कोई बात नहीं, उनको नहीं उनको उनको आपको शेयर करने की उनसे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा ना। आप अपने ओबीसी बंधुओं को शेयर कीजिए ना, उनको सच्चाई पता चले ना।
जी सर।
आप ये बताओ, आप ऐसा क्यों सोचते हो कि जो हज़ार साल तक शोषण करते रहा, उसको आप एक क्लिप भेज दोगे या थोड़ी-सी सच्चाई बता दोगे रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ किल हेटर्स, थोड़ा-सा सुना करो पहले।
जी सर। हम्म। अच्छा सर, इन्होंने बोला है कि आपने आपने एक वीडियो में ब- हाँ।
आप ऐसा क्यों सोचते हो कि जो हज़ार साल से आपका हक मार लिया, उसको आप थोड़ा-सा सच्चाई बता दोगे, थोड़ा-सा क्लिप दे दोगे, तो वो आपकी बात को सच मान लेंगे? वो क्यों मानेंगे? जब हज़ार साल से नहीं सुने तो अचानक से वो थोड़े सुन लेंगे। वो बहाना खोजेंगे ना, ये चक्कर है। चलिए क्या पूछ रहे थे वो पूछ लो आप।
सर ये लोग दिखाते हैं स्क्रीनशॉट में, आपने बोला था कि टेंथ सेंचुरी के बाद कास्ट सिस्टम फैला है पूरे इंडिया में। ये लोग स्क्रीनशॉट मेरे को शेयर किया था इन्होंने, जो पंडित थे लोग, इन्होंने शेयर किया था कि जब वेंग सांग आया था और फाहियान जब आए थे फिफ्थ सेंचुरी सेवन सेंचुरी में, तो ये जो इन लोग को क्लैप करना रहता था, मतलब जितने भी चंडाल से इनको जो भी बोला जाता है, अ- जो अछूत जिनको बताया गया है, वो सब क्लैप्स करके जाना रहता था उनको, सड़क पे क्लैप करके जाना रहता था और अ, लेके चलते थे बाल्टी, थूक नहीं सकते, और झाड़ू लेके चलते थे, मतलब ये चीज लिखा है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। तो पूछे नहीं इनसे? इनसे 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 पूछते ना कि अरे तो किल हेटर्स पहले पूछते हैं ना कि भारत में चंडाल जाति आज कौन है?
ये बुक बुक का दिखाते हैं।
चंडाल नाम से कौन-सी जाति है उनसे पूछते ना एक बार, फिर तो आपको सच्चाई पता चलती।
बताइए सर, इंडिया ही इंडिया छोड़ने को कह रहे हैं, बताइए सर, जात को लेके।
आप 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 किल किल हेटर्स ये बताइए चंडाल नाम की जाति आज पाई जाती है?
नहीं नहीं सर, मुझे तो नहीं लगता।
नहीं पाई जाती है ना, तो फिर क्यों आप ऐसी अफ़वाहों पे उतना ध्यान देते हैं? पहले उनसे पूछिए कि यार जो आप किसी भी बुक का तो जाति आप जब एक्सिस्ट नहीं करती है, तो उस समय कहाँ से जातिवाद आ जाएगी?
सर वो बुक का दिखाते हैं, बुक का। सर वो बोलते हैं बुक में लिखा है देखो।
आप पहले इस बात पहले इस बात को समझिए, पहले उनसे ये पूछिए ना कि 7वीं सदी में जब ह्वेनसांग पूरा भारत में घूम लिया तो तुम्हारी जाति कहाँ थी? ये दुबे, चौबे, छब्बे, नब्बे एक का नाम तक नहीं लिया उसने। पूछिए ना उनसे।
सर वो लोग बोलते हैं वंश चलता था, वंश चलता था तब वंश।
नहीं वंश अरे वंश चलता था वंश चलता था तो पूछिए ना कि दुबे, चौबे, छब्बे, नब्बे ये दीक्षित-फ़ीक्षित कब तुम लोग लगाना शुरू किए? कब से तुम्हारा सनातन तभी जब लगाए होंगे तभी से तो इनका सनातन शुरू हुआ होगा ना, फिर सनातन कहाँ रहा?
जब उस समय में ये नहीं लगाते थे तो इनने ये सारी चीज़ें जो हैं इन्होंने गोत्र में कब बाँटा, इनके गोत्र कब बने हैं, पता लगाइए तभी तो इनके ऋषि-मुनि का इनका इतिहास पता चल जाएगा ना।
जी सर।
यहाँ पे आप जो है दूसरे से प्रश्न पूछना सीखिए। यहाँ ज़रूरत आपको अब नहीं बची है कि दूसरा कोई आपको समझाए। अब आपके पास ये समय आ गया है, उन्होंने जो 1000 साल से रचना था रच लिया है। अब आपके पास गेंद है कि अब आप उनसे प्रश्न खड़ा करना शुरू कीजिए कि भैया तू अब बता हमें तुम्हारा कहाँ अस्तित्व था उस समय? और तू जातिवाद कैसे उस समय फैला रहा था?
जी
तू कितने शूद्रों चंडालों से शादी करता था? पूछिए ना उनसे कि तू
सर, गवर्नमेंट भी नहीं लेती है कोई एक्शन सर।
तो आप क्यों किल किल हेटर्स कि किल हेटर्स मेरी बात समझें आप।
वोट बैंक बना के रखा है कास्ट को, कोई जागरूकता नहीं है, एजुकेशन नहीं बढ़ा रहे हैं।
आप जो हैं किसी दूसरे-तीसरे से नहीं, अभी आपकी जो फाइट है ना, वो आप जो लोग हैं, जो पब्लिक है, उनकी जागरूकता से है। तो जो लोग ये प्रश्न खड़े कर रहे हैं, उनसे पहले प्रश्न खड़ा करना सीखिए।
और कुछ लोग बोलते हैं रिजर्वेशन हटाओ, जाति हटा देंगे।
जो वोटिंग है हाँ, तो उनसे बोलिए ना कि जब रिज़र्वेशन नहीं था तो जातियाँ क्या हट गई थी क्या?
बोलते हैं कि हम लोग घमंड करेंगे क्योंकि तुम लोग रिजर्वेशन लेते हो।
हुँ। नहीं तो आप पूछो ना कि ईडब्ल्यूएस रिज़र्वेशन कौन ले रहा है? मंदिरों में 100% रिज़र्वेशन कौन ले रहा है?
बोलते हैं सर फायदा नहीं उठा पा रहे हैं उसका।
आप सवाल किल हेटर्स आप ये बताओ आप सवाल क्यों नहीं खड़ा करते हो?
सर मैंने ये सारे सवाल पूछ चुका हूँ सर, आपकी वीडियो मैं बहुत पहले से देख रहा हूँ।
नहीं पूछे हो ना आप मुझे आपसे आप मुझे तो लग रहा है कि आपको सवाल या तो पूछना नहीं आता है या फिर आप जो है फाइट करना सीख नहीं पा रहे हो।
नहीं सर, सर मैंने आपकी सारी, सर मैंने आपकी जितनी भी आपने बोला है ना।
आप आपको किल किल हेटर्स मेरी बात समझें आप मेरी बात को। आपको इस बात नहीं सोचना है कि कौन क्या कह रहा है, उसको जो प्रश्न पूछना था, कहना था वो कह चुका है, कर चुका है। Now it's your turn, raise your questions. आपको क्वेश्चन अब खड़ा करना है, आपको अब करना है, दूसरे की सुनना आप छोड़ दीजिए, हज़ार साल से सुन ही तो रहे थे ना। अब आप खड़ा कीजिए, नैरेटिव्स खुद बिल्ड कीजिए, ये अब आपका हक है। कब तक दूसरे के नैरेटिव में फँसे रहेंगे? अब आपका समय आ चुका है, कॉन्स्टिट्यूशन आपको राइट दिया है, उनका राइट हज़ार साल से पहले से है।
जी सर।
आपको राइट अब मिला है तो राइट यूज़ कीजिए, अब आप प्रश्न खड़े करना शुरू कीजिए।
जी सर।
दूसरे का प्रश्न लेके नहीं बैठना है, आप उस पे प्रश्न करना सीखिए।
जी सर। जी सर।
ये वीडियोज़ जो हैं, स्ट्रीम है, इससे क्या सिखाया जाता है आपको?
जी सर। जी सर।
इसमें यही चीज़ सिखाई जाती है कि क्रॉस क्वेश्चन कैसे करें, ठीक है ना?
सर आप, हाँ सर, सर आपकी वीडियो देख के मैं फैन हो गया हूँ आपका सर, बिल्कुल बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके।
चलिए। ठीक है। ठीक है, ओके।
Sir thank you sir, add करने के, thank you.
ठीक है, किल हेटर्स Okay, okay, hmm, welcome. अच्छा, यहाँ पे अरुण गागट लिख रहे हैं, बहुत ही बहुत ही सच्चाई से आप सच को सामने रखते हैं, बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, आपका शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका अरुण गागट जी। और इसके बाद से सचिन जयठौर जी ने भी कुछ लिखा है, जय भीम सर, आपको दिल से नमो बुद्धाय। जी, बहुत शुक्रिया आपका।
अच्छा, इसके बाद से और कौन आए हैं इनको भी देख लेते हैं। अच्छा, वर्ल्ड ऑफ मोरालिटी जी भी कुछ लिख रहे हैं। ये लिखते हैं political and economical reforms cannot happen without social change. In India this means annihilation of caste and adopting path discovered by Buddha. जी बिल्कुल सही कहा है आपने वर्ल्ड ऑफ मोरालिटी। ये बिल्कुल सही है कि सोशल, जो सोशल चेंज है उसी से तो पब्लिक उठ के पॉलिटिक्स में भी जाती है ना। किसी भी पार्टी की हो, कोई भी, कोई भी सत्ता में हो, उठ के तो समाज से ही जाएगा ना। तो जब समाज ही बदला हुआ होगा तो वो उसी नेता को चूज करेगा ना जैसी छवि वो समाज में चाहता है। तो इसीलिए समाज को चेंज करना जरूरी है। जैसा समाज चाहेगा वैसा ही वो नेता चूज, चूज करता है। तो समाज आप बदलिए ना, समाज बदलेगा तो नेता भी आप उसी तरह का चूज करेंगे। Thank you, thank you world of morality. अच्छा, और कौन बचे हैं जी? अच्छा, यहाँ पे अर्चना जी का भी है, इन्होंने लिखा है thank you जय भीम। जी जय भीम आपको। अच्छा, जिन साथियों से बात हो गई है वो बॉक्स खाली कर दीजिए, नए लोगों को आने दीजिए, डिस्कशन करने दीजिए। अच्छा, यहाँ पे आए हैं एस के बी आए हुए हैं, चलिए इनसे थोड़ी सी बातें लेते हैं। बताएँ एस के बी क्या कहना चाहते हैं?
सर नमो बुद्धाय, जय भीम।
जी नमो बुद्धाय, जय भीम।
सर थोड़े कुछ मेरे विचार थे जो मैं रखना चाह रहा था।
हाँ बोले।
सर एक तो अभी जो ये ओबीसी भाई साहब आए थे तो ये बता रहे थे क्रेडिट का, तो ये क्रेडिट की बात करें, हमारे महापुरुषों को ये क्रेडिट क्या देंगे सर?
हम्म हम्म। हम्म, हम्म, बताएं।
जैसे ये बत, ये, हाँ, ये अभी कह रहे थे कि इनको ये क्रेडिट, उनको क्रेडिट की जरूरत नहीं, हमारे महापुरुषों को ये क्रेडिट क्या देंगे। दूसरी बात सर, एक हमेशा अनजाना सा डर लगा रहता है आपके लिए, अमित जी के लिए, आपकी पूरी टीम के लिए। आप जो कर रहे हो ना वो इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ होगा, मैं मेरे अनुभव से कह रहा हूँ सर। आप जो मतलब जागरूकता जिस हिसाब से, जिस ढंग से हम जैसों को समझा के जागरूकता पैदा करें, और ये अपने आप में बहुत बड़ा काम है सर, इतना बड़ा काम है कि कल्पना से भी परे हो जाता है ये।
हम्म, हम्म।
तो इसके लिए सर आपको धन्यवाद। और सर कुछ मेरी छोटी सी जैसे बातें थी, ये जैसे हम कोरे कागज की जो बात करते हैं, जो कोरा कागज होता है, जैसे हमारे आ, समाज का, हमारे देश का भविष्य, जो जिन्हें हम बच्चे कहते हैं, तो उनके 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 विषय में थोड़ी सर मेरे को बात करनी थी आपसे।
जी। जी। हुँ, हुँ।
जैसे बच्चों के शुरुआत से कुछ उनको अच्छी चीजें देखने को मिल जाए ना, तो और भी अच्छा रहता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
जैसे ये आप जातक कथाओं के माध्यम से, अब तो ये तो सर क्लियरिटी हो गया, मैं अपने आप में मेरे में ये मान रहा हूँ, जैसे समुद्र की गहराई से लेके हिमालय की शिखर तक ये बात आईने की तरह साफ हो गई है कि पूरा का पूरा जो है ये गालमेल है, इन्होंने किया हुआ है।
हुँ, हुँ।
और अभी मैं जैसे एकदम अंदर से पूरा संतुष्ट हो गया, मुझे मेरे घर का पता मिल गया, जैसे मुझे पूरा पूरी कहानी पूरी चीज समझ में आ गई।
जी।
तो मैं ये चीज मेरे बच्चों को भी आगे बताना चाहता हूँ, भाई हमारा वास्तविक हमारा असली घर जो है ये वो ये है। तो उस हिसाब से जैसे ये छोटे छोटे जैसे कार्टून आते हैं, वो रियली मतलब बुद्धा की जो पूरी जो हिस्ट्री है ना, उनके ऊपर ये छोटी छोटी कुछ जैसे कार्टून के माध्यम से कुछ ऐसे सीरियल है जो टीवी में आ रही है, ये वास्तविकता जो क्लियरिटी है उस हिसाब से बन के हमारे बच्चों के सामने आती है, तो ये मतलब और भी अच्छी बात है सर।
हुँ। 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 जी, जी।
तो इसमें क्या है कि ज्यादा इसमें क्या है, ज्यादा भटकन नहीं रहती है, जैसे बच्चे हमारे मतलब शुरू से ही इन चीजों को समझने लग जाते हैं।
हुँ, हुँ।
ये थोड़ा
जी, बिल्कुल सही कहा है आपने, बिल्कुल सही कहा है एसकेबी जी। अच्छा यहाँ पे मनदीप कुमार जी का सुपर अ, जय भीम लिख रहे हैं। जी, जय भीम आपको मनदीप कुमार जी। और यहाँ पे वज्रमोहन जी का अ, मेंबरशिप था। Thank you thank you Vajramohan R Narayan ji आपका। जी, देखिए एसकेबी जी आपने कहा ना, आपने बहुत ही खूबसूरत एक बात कही है कि जो चीज़ें आप समझ लिए हैं, वो आगे आपकी जो जनरेशन है उस चीज़ को प्रमोट करेगी और आगे प्रोपेगेट करेगी। तो ये बहुत बड़ी यही तो चेंज है ना, यही चेंज है। हमारा इतिहास क्या था, हम जब तक जब तक पेरेंट्स नहीं देखिए पेरेंट्स जो होता है बच्चों का जो पहला शिक्षक कहा गया है कि पेरेंट्स होते हैं। पेरेंट्स जो चीज़ें देखिए हाँ, जो जो ब्राह्मणिकल लोग हैं, वो अपने बच्चों को जब कट्टर बना सकते हैं, तो वो लोग इस चीज़ें नफ़रत सिखा सकते हैं, ह्यूमैनिटी के बजाय नफ़रत करना सिखा सकते हैं, कि दूसरे से हेट करो, नीच समझो इस तरह की।
वही होते हैं।
तो हम तो अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें सिखा रहे हैं ना, मानवता की, ह्यूमैनिटी की बात, भारत का एक्चुअल इतिहास की बात सिखाएँगे ना। तो ये तो कितनी अच्छी बात है और ये तभी हो सकता है ना जब पेरेंट्स भी जाने कि सच्चाई क्या है।
तो ये बहुत अच्छी बात है।
बिल्कुल।
जी। जी, एसकेबी जी।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। और एक थोड़ा अनजाना सा ये भी डर रहता है हमारे महापुरुषों को लेके, जैसे बाबा साहब के नाम से अ, अनेकों ऐसी संस्थाएँ चल रही है, उनमें भी ये षड्यंत्र पूर्वक फूट जैसे हमको आपस में लड़ाने की बात आ रही है इसमें। तो संस्थाओं के नाम से, मतलब बाबा साहब के नाम से जिस गाँव में, छोटे से गाँव में, बड़े शहर में, जहां जहां भी ये संस्थाएँ चलती है ना, तो हम आपस में भाइयों को लड़ाने की ही बात आती है उनमें, उन्हीं संस्थाओं के माध्यम से।
हुँ, हुँ।
तो इन पे भी थोड़ा मतलब आप प्रकाश डालें।
देखिए, भारत में तो बहुत सी संस्थाएँ हैं जो बाबा साहब का नाम लेकर अपना काम कर रही हैं। साथ में 1-2 और आइकन भी चिपका लेंगी और काम कर रही हैं। तो इस तरह का हाँ, हाँ, इस तरह का बहुत चीज़ चल रहा है।
बस वही सर, वही षड्यंत्र।
लेकिन हमें ये बात समझना होगा ना कि एक्चुअल में बाबा साहब का उपयोग किस काम के लिए किया जा रहा है? क्या वो सिर्फ़ एक अ, पॉलिटिकल व्यू है या फिर अ, सोशली चेंज भी कुछ चाहते हैं? तो हमें ना ये दोनों तीनों पॉइंट ये देखना पड़ेगा कि अगर स सोशली चेंज क्योंकि मेन हम लोगों का जो मकसद है वो सोशल चेंज से है।
ना,
सोशल चेंज अगर नहीं होगा तो पॉलिटिकल चेंज तो वो हर 5 साल पे हो रहा है ना। हमें तो पूरा एक सोशल चेंज चाहिए ना हमें। हमें तो पूरा का पूरा एक सोशल चेंज चाहिए, लोग अ, एक समान हो जाएँ, भारत के लोग जो हैं, जो भेदभाव है वो मिटे, कास्टिज़्म मिटे, लोग इंसान को इंसान समझना शुरू करें, नफ़रतें कम हों, ख़त्म हो नफ़रतें। नफ़रत क्यों करे कोई एक-दूसरे से? क्यों नीच क्यों समझे?
बिल्कुल।
तो ये चीज़ें सोशली चेंज से लोगों में जो ये घृणा है, कहाँ से आई है, कैसे जनरेट हुई है, इसी से तो ख़त्म होगी ना। तो इसीलिए मेरा ये मानना है कि अ, हमें ये बात समझना होगा कि सोशली चेंज कौन-कौन लोग चाहते हैं। उनके मेन पर्पस में से ये भी एक पर्पस है कि नहीं है। अगर नहीं है उनका ये टारगेट तो फिर हमें ये समझना होगा कि फिर वो सिर्फ़ अ, वर्तमान में अपना कुछ लाभ लेना चाहते हैं, वो पूरी तरह से एक सॉल्यूशन नहीं देना चाहते। जी।
बि, बिल, बिल्कुल सर, क्योंकि यही रहता है कि मतलब आने वाली टाइम में ऐसा ना हो कि कहीं ये बाबा साहब का भी मंदिर बनाने में सक्षम हो जाए।
हुँ, हुँ। हाँ, तो वो तभी करेंगे ना कि लोगों को अब इ इनके मंदिर में घुसा दो, उधर वो मंदिर में घुसा दो, उनको उधर मंदिर में लेकिन अल्टीमेटली एम ये हो कि मंदिर में ही पब्लिक घुसे, किसी का भी मंदिर हो, ठीक है ना? तो वो कुल मिला के अ, वो बनाना हो जाएगा।
हम्म।
पब्लिक को भटकाना हो जाएगा, वो चेंज नहीं होगा वो। वो फिर अपना ही वही काम कर रहे हैं।
क्योंकि क्योंकि सर मेरा अपना मानना ये है कि जैसे जिस जिस महापुरुषों ने ये सच को सामने लाने की कोशिश की है ना, उनको जहर का प्याला ही मिला है।
हुँ।
शायद शुरू से लेके जय लेके उदाहरण ले, लाउत्से से अगर उदाहरण ले, तो जिस जिसने महापुरुषों ने ये हमारे समाज में सच को आगे लाने की कोशिश की है तो उनको बस ये जहर का प्याला ही मिला है।
<laughs> हुँ, हुँ।
तो इसीलिए हमेशा से ये डर रहता है।
जी, जी। ठीक है, ठीक है SKV ji, thank you, thank you.
ठीक है जी।
Okay. अच्छा, यहाँ पे लिख रहे हैं पंकज कुमार लिख रहे हैं, मुस्लिम भारत में शूद्र ही हैं इसीलिए उनसे नफ़रत करते हैं, जबकि काम करने के लिए अरब देशों में जाते हैं। हाँ, हाँ, ये बात बिल्कुल आपने सही कहा है। अच्छा, यहाँ पे विजय नागरे जी का भी सुपर स्टिकर है, आपका भी बहुत शुक्रिया। ठीक है ना? देखिए साथियों, एक चीज़ आप अ, समझें, इस बात को समझें कि निराश तो हम थाउजेंड ईयर्स से रहे हैं ना, हम लोग पिछले एक हज़ार सालों से निराश रहे हैं ना। तो अब निराशा का दौर नहीं, अब जो है आपको आगे बढ़ने का समय आ चुका है। खुद भी आगे बढ़ें, दूसरों को भी आगे बढ़ाएँ और सबका साथ सबका विकास करें, सबको आगे बढ़ाएँ। अब ये दौर नहीं रहा है कि ये हुआ वो हुआ। मैं तो कहता हूँ कि बाबा साहब एक ही क्यों, आज इतना समय बीत गया, एक ही बाबा साहब क्यों, अनेक बाबा साहब क्यों नहीं, आज की डेट में तो हर घर से एक बाबा साहब निकलना चाहिए। और एक बाबा साहब कब निकलेंगे, कब आप बच्चों को निडर बनाएंगे, कब अपने बच्चों को सच कहना सिखाएंगे, कब अपने बच्चों को जो है आप उस तरह से ट्रेंड करेंगे, उसे डरने की बजाय उसे आगे बढ़ने की शिक्षा देंगे कि तुम्हें निर्भीक बनना है, आगे बढ़ना है। तो जब तादाद होगी ना, बुद्धिजीवी वर्ग कब हम पैदा करेंगे? वो इतनी किताबें छापते जा रहे हैं, हम कब किताबें छापना शुरू करेंगे? हमारे लोग जो हैं, हमारे पब्लिक जो है वो कब इन चीज़ों पर आगे बढ़ेगी? तो दोस्तों साथियों, जो भी आप सुन रहे हैं वो आप लोग किताबें पढ़ें, बाबा साहब की जो किताबें हैं उसको पढ़िए, समझिए उनके क्या विचार थे, बच्चों में ये चीज़ प्रोपोगेट कीजिए, उनको आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट कीजिए, तभी ये चीज़ें आगे बढ़ेंगी। अच्छा विजय, इसके बाद से मेंबरशिप था ज्ञान रोशनी जी का, बहुत शुक्रिया आपका ज्ञान रोशनी जी। अच्छा, इसके बाद से जो है और कौन है?
चलिए यहाँ पे पीवी अच्छा फ़ारूक आए हुए हैं, चलिए इनसे थोड़ी बातें करते हैं। जी फ़ारूक बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
तो मेरा आपके यहाँ बात करना का मतलब ये था कि बहुत फंडामेंटल क्वेश्चंस होते हैं। जैसे अभी क्वेश्चंस ये होते हैं कि जाति कैसे हो जाएगा, अच्छा रिजर्वेशन छोड़ दो तो जाति खत्म हो जाएगी। तो आप सोचिए ये ये किस तरह का क्वेश्चन आप पे दिया गया है, मतलब ये बहुत भ्रमित करने वाला आपको क्वेश्चन दिया गया है। जो लोग लाए हैं ये जातिवाद वही वही हटाएँगे। वो हटाएँगे कैसे, पहले ये बताइए। हटेगा तभी ना कि जब वो हमें उतना ही सम्मान देने लगे जितना अपने जाति को देते हैं। हमारे घर में भी शादी करे बगैर हर्ष उल्लास के साथ, तभी जाति हटेगी कि ऐसे रिजर्वेशन या कुछ करने से जाति हट जाएगी। और ये कौन करेगा जो ऑलरेडी प्रिविलेज्ड है। तो जो जाति जातिवाद शुरुआत किया वही हटाएगा, तो हटाएगा कैसे? लेकिन ये क्वेश्चन आप पे दिया जाता है, आप जातिवाद हटाओ, हम लागू करेंगे, आप हटाओ, आप रिजर्वेशन मत लो। सुन रहे हैं सर?
हुँ, हुँ, बताएँ, बताएँ, मैं सुन रहा हूँ।
हम्म। और मैं जुड़ा रहा हूँ बच्चों को आ, मतलब है ये करने के लिए आ, उसमें जो मेन है, जो हमारे यहाँ बच्चे फंस जाते हैं जाल में, वो मेन है क्रिटिकल थिंकिंग हम नहीं देते। हम अपने बच्चों को नहीं बताते हैं कि सवाल पूछो। सवाल पूछने का एक जो उसमें प्रेरणा देना होता है वो नहीं कर पाते हैं बचपन में। तो वो क्या होता है, जो सुनता है उसको मान लो वाली बात होती चली जाती है, उसकी पूरी जिंदगी में सब कुछ मान के ही चला जाता है। वेरी सिंपल चीज है कि ये ऐसा होता है तो ऐसा क्यों होता है। ये चीज ची, ये, ये चीज अगर हम बच्चों में कर दें तो वो ऑलरेडी वो you know तर्कशील बन जाएँगे।
हुँ, हुँ।
तब ये सब जो ये सब जो चीज है चीजें इसमें विश्वास ही नहीं करेंगे, इस इस चीज में पड़ेंगे ही नहीं। अभी अभी एक और चीज चला आ रहा है, अभी जो जिसको छोटी जाति बोली जाती है अपने भारतवर्ष में, उसको बताया जाता है कि आपका जो हिस्ट्री है बहुत गौरवपूर्ण रहा है, ये रहा है।
जी।
और वो भी खुश हो जाता है, प्रफुल्लित हो जाता है, बोलता है हाँ ये राजा से किसी से कनेक्ट कर दिया कि ये राजा आपका था, उसी में वो खुश होकर नाचने लगता है। उसको ये नहीं समझ में आता है कि अभी उसका क्या है, प्रेजेंट में उस वो समाज का क्या हाल है, कनेक्शन हो कि ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
अगर आपको सवाल पूछा जाए तो कुछ और चीज बताया जाता है कि इसके कारण ऐसा हुआ है।
जी, जी।
तो ये चीज जो हम अपने बच्चों को बच्चों को critical thinking, analytical thinking start कर दे, तो हमें नहीं लगता है कि वो फिर इस इस जाल में फंसेगा आगे चल।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैं यही अनुरोध करना चाहता हूँ तमाम इसको, अपने बच्चों पर जरूर ध्यान दीजिए, उनको क्रिटिकल थिंकिंग बताइए। अपने जो महापुरुष हुए हैं बड़े, जो रैशनैलिटी सिखाए हैं, जो सिखाए कि कैसे एक दूसरे को रिस्पेक्ट कर सकते हैं, उसका बुक पढ़वाइए, तो वो कभी भी इस जाल में नहीं फंसेगा। यही मेरा कहना है सभी से। तो जब भी आप रहे चर्चा करें, अपने परिवार में भी चर्चा करें और अपने समाज में भी इस चीज की चर्चा करें।
हुँ, हुँ। जी, जी। फ़ारूक जी आपने बहुत अच्छा बताया है और उम्मीद है कि जितनी भी पब्लिक सुनी होंगी, उन्होंने गंभीरता से आपकी बात को समझा होगा कि एक बच्चे को जब आप खुद ही अ, एनालिटिक रूप से उसको क्रिटिकल थिंकिंग आप स- सिखाते हैं, तो फिर उस बच्चे को कोई जाल में फँसा नहीं पाएगा। बचपन में भी जब आप उसको अ, हाँ, अच्छे से अगर आप उसको ट्रेंड करते हैं, तो फिर नहीं फँसा पाएगा।
नहीं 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 पता।
अभी तक क्या प्रॉब्लम थी कि पेरेंट्स तो उतने एजुकेटेड नहीं थे, उनके पास भी ज्ञान का सोर्स नहीं था। तो उन उनके बच्चों को एक कहावत है ना कि जो छोटा बच्चा होता है, छोटा एक पेड़ है, जब हम पेड़ लगाते हैं, तो अगल-बगल में जो गाय-भैंस होती है ना, वो आसानी से घूमते रहती है।
नहीं था।
वो क्या करेगी ना उस पेड़ के खा जाएगी, पत्तों को खा जाएगी, फिर पेड़ जो है सूख मुरझा जाता है।
जी।
तो छोटे जो बच्चे होते हैं ना बड़े कोमल होते हैं, उनको जो इस तरह के गलत-सलत चीज़ है या अ, जो फ़र्ज़ी काल्पनिक चीज़ें पकड़ाना ना बहुत आसान है।
हम्म।
कोई भी अगल-बगल घूम रहा है, कथा-कहानी पकड़ा दिया, बेचारा वो आसानी से उस पे बिलीव कर लेता है। तो उसको जो है ना शुरू में आपको एक क्रिटिकल थिंकिंग सिखाना होता है, एक झाड़ एक लगा दीजिए अगल-बगल, एक घेरा लगाइए जो साइंटिफिक टेम्परामेंट का हो। अब जैसे कोई अ, आलतू-फालतू यह चीज़ें आए ना तो वो फ़िल्टर हो जाएँ उसमें, उस झाड़ से पार ही ना जा पाएँ कि उसका कुछ नुकसान कर पाएँ।
यस।
तो वो साइंटिफिक टेम्परामेंट का जो झाड़ है उसके बगल में क्रिएट करना, वो सबका दायित्व है। हम लोग यही कर रहे हैं और सबको करना चाहिए ये चीज़ का। बच्चों पे ध्यान दीजिए, बड़े-बुज़ुर्ग जो हो गए हैं, वो तो बदलेंगे नहीं बदलेंगे।
मैं कुछ कुछ एग्जाम
जी, जी, बोलें, बोलें फ़ारूक जी।
कुछ एग्जाम्पल देना चाहता था, एक दो लाइन बस, तब अपना टाइम नहीं लेंगे ज्यादा।
हाँ, बोलिए, बोलिए।
हम क्योंकि मैं लर्निंग से जुड़ा हूँ, मैं एमएनसी में काम करता हूँ और वहाँ पे लर्निंग लोगों को सिखाता हूँ कि आप कैसे अपने आप को डेवलप कर सकेगा, लर्निंग स्किल कैसे डेवलप कीजिएगा। तो मैं यही बताता हूँ कि बच्चे को आपको क्या करना है।
हुँ।
अब जैसे बच्चा होता है उसको बोलिए कि अच्छा बताओ ब- बेटे या बेटी जो भी हो, बारिश कैसे होती है, ये चीज उसके दिमाग में डालिए। अब क्या होता है कि हमारे घर में उसको, हाँ इंद्रदेव थे, वो आकर बादल को झाड़े, बारिश हो गई।
हुँ, हुँ।
अगर ये चीज पढ़ाइएगा तो फिर उसमें क्रिटिकल थिंकिंग कहाँ से आएगा?
हुँ, हुँ।
तो छोटी छोटी चीजें जो है हम लोग बोलते हैं बच्चे को, पूछते हैं, फिर उसके दिमाग में बैठेगा कि और भी सवाल करेगा उस तरह का।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो यही चीज मैं बताना चाहता कि अब एक मिसाल दी है कि आप बच्चे को बोलिए कि बारिश कैसे होती है, पानी कैसे बरसता है, तो छोटा सा बताना है कि यही पे यहाँ स्टीम बनता है, सूरज का धूप लगता है, ऊपर जाके बारिश होती है, बस इतना ही बताना है उसको।
हुँ।
उसके बाद देखिए फिर वो सवाल की झड़ी स्टार्ट कर देगा, खुद सवाल करेगा इस तरह का साइंटिफिक सवाल।
हुँ।
लेकिन हम लोग अपने घर में इस चीज को बढ़ावा नहीं देते हैं। हमेशा कथा कहानी पुराना, ये राजा था, ये भगवान ने उसको ऐसे कर दिया, ये शराब था, ये ऐसे हो गया, ये सब कहानी सुना सुना करके उसका जो है दिमाग बिल्कुल वो भ्रमित कर देते हैं। वो कहीं सफल नहीं हो पाएगा अच्छा से वो बंदा। पैसा कमाना तो खैर अलग बात है।
हुँ।
और हमने ये भी देखा है कि हमारे जो ओबीसीज है, जब भी वो इंटरेक्ट करते हैं खास करके अपर कास्ट से, वो उसको अपनाने की कोशिश करता है।
जी।
वो अगर हवन कराता है तो ये भी हवन कराएगा, वो पंडित से मिलेगा तो ये भी जाके पंडित से मिलता है।
हुँ।
ये भी चीज हमने देखा है, जो ओबीसीज हमारे यहाँ हम जिससे बात करते हैं वो टू कॉपी उसका ये करता है, क्योंकि वो उस समाज में रहने लगता है जहां पर ज्यादा जनरल है, और उसी तरह से बिहेव करने लगता है वो भी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
बस यही कहना था, अपने को पहचानिए और आ, हमेशा बातचीत में ये सब चीज रखिए।
जी, जी। बिल्कुल।
हमेशा समाज में जब बैठिए तो कुछ इस चीज पे भी चर्चा कीजिए। ये आप अपना दायित्व समझिए, चाहे घर हो या समाज हो, आप चेंज ला सकते हैं।
हुँ। हुँ।
ये मत सोचिए कि हम हमसे अकेला से क्या होगा। जैसे अगर ये चीज सोचिएगा तो फिर कुछ नहीं होने वाला है।
हुँ।
जैसे ये सोच लीजिए कि हमसे जितना बन पाता है हम दूसरों को तर्कशील बनाए, हम दूसरों को साइंटिफिक टेम्परामेंट का आदमी बनाए, दूसरों को ये ना बोले कि तुम तुम घृणा करने के लिए, तो आप इसमें सफल रहेंगे, तो जान लीजिए। बस यही है कि हिम्मत रखिए।
हुँ, हुँ। जी, जी।
चलिए, thank you Ajit जी, आप हमारे टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, okay, thank you, thank you. अच्छा जी, इसके बाद से अब कौन आए हुए हैं यहाँ पे चंद्रशेखर रा अच्छा ये आशीष जी कुछ लिख रहे हैं, sir battle of Bhima Koregaon debate करें फिर से प्रोफेसर विलास खरात के साथ, जो विजय स्तंभ के इंचार्ज हैं, रोहन मालवेकर जमादार, उसने एक बुक पब्लिश की है मराठी में, तो उस बुक का रिव्यू करें। अच्छा ओके, ओके, ये टॉपिक पे होगा अ, इस टॉपिक को जो है मैं बात करूँगा और फिर से हो जाएगा। कोई भी अगर किसी तरह की कोई बुक पब्लिश्ड करता है तो बुक केवल पब्लिश्ड कर देना कोई बात नहीं होती है। उनके जो आंकड़े हैं वो कितने सही हैं या फर्जी बातें लिखी हैं, उसको तो प्रॉपर रिव्यू किया जाएगा और उसमें जो है प्रोफेसर साहब से बात होगी, वो आते हैं तो और अच्छी बात हो जाएगी, क्योंकि जब वो बातें कहेंगे तो उनकी ऑथेंटिसिटी और ज़्यादा बढ़ जाएगी फिर। बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पे चंद्रशेखर राव आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। आपकी डबल साउंड आ रही है चंद्रशेखर।
हेलो।
हाँ, बोलें, बोलें। डबल साउंड आ रही है, आपने कुछ वो भी ओपन कर रखा है। हेडफ़ोन लगाएँ।
सर हेडफोन लगा रहा हूँ।
हाँ, हेडफ़ोन लगा के फिर बात करें। हाँ, बोलें, बोलें, माइक अनम्यूट करें। माइक अपनी अनम्यूट करें। आपकी माइक म्यूट हो गई है, आप उसको अनम्यूट करें।
करें।
देखिए, अभी भी डबल साउंड आ रही
हाँ जी सर।
देखिए अभी भी डबल साउंड आ रही है।
है। आपकी ना डबल साउंड आ रही है चंद्रशेखर राव, आप सारे सिस्टम अपने लिंक कॉपी कर लीजिए, सब चीज़ क्लोज करके सिर्फ एक पेज ओपन कीजिए और लिंक पेस्ट करके उसी से जुड़िए। फिर मैं आपको फिर दोबारा ट्राई कीजिए, फिर मैं आपको जोड़ लूँगा। अच्छा और कौन आए हुए हैं? अच्छा जिन लोगों से बात हो गई है ना, वो कृपया बॉक्स खाली कर दीजिए ताकि नए लोग आ सकें। यहाँ हरि हरिओम कोरी आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। जी, हरिओम जी बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
आवाज आ रही है सर?
आ रही है आ रही है, बताएँ।
हेलो।
हुँ, हुँ।
सर सर हम ये कह रहे हैं कि जैसे विभिन्न धर्म है संसार में
जी।
संसार में विभिन्न धर्म है तो उनका उनके नॉन वेज से वेज से क्या संबंध है? ये पूछना चाहते हैं सर।
फिर से पूछिए क्या कहना चाहते हैं?
हम ये चाह रहे हैं नॉन दो तरह के लोग हैं एक नॉन वेज है एक वेज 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 वेजिटेरियन है तो उनका संबंध क्या है?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
मतलब धर्म धर्म से इसका क्या संबंध है?
धर्म से कुछ भी संबंध नहीं है, धर्म से वो लोग संबंध बनाते हैं ना, जोड़ते हैं, जो लोग अ, जि जिन कट्टर बनाते हैं पब्लिक को, वो लोग उसको धर्म से जोड़ते हैं। जिनको भी अपने लोगों को कट्टर बनाना है, वो खान-पान को भी धर्म से जोड़ लेते हैं, टट्टी करना, सुसु करना, उसको भी धर्म से जोड़ लेते हैं। तो बेसिकली वो और कुछ करें या ना करें, पब्लिक को कट्टर ज़रूर बना देते हैं। जी।
अच्छा सर। सर दूसरी बात यह है जैसे महात्मा बुद्ध थे उन्होंने हम ये पूछना चाह रहे हैं जो महात्मा बुद्ध के नाम से जो पहले महात्मा लगाया गया ये कब लगा?
नहीं, महात्मा शब्द तो उनके समय में था नहीं, महात्मा बाद में किसी ने बनाया है और उसी ने जोड़ा है।
अच्छा।
ठीक है ना? महात्मा शब्द उस समय नहीं होता था।
अच्छा अच्छा।
हुँ, हुँ।
अच्छा तो उन्होंने ये भी कहा है कि जो हाँ हाँ बोलिए।
महात्मा शब्द ब्रिटिश काल में महात्मा शब्द का दौर चला था। रविंद्रनाथ टैगोर जो है किसी को महात्मा बोल रहे हैं, कोई और महात्मा बोल रहा है, तो ये सब ब्रिटिश काल में खूब महात्मा-महात्मा का खेल खेला गया है। उस समय जो है महात्मा-महात्मा इस तरह का कोई शब्द ही नहीं था। जो व्यक्ति आत्मा को ही नहीं मानता, जो इसमें कोई आत्मा का ही कांसेप्ट नहीं है, उसको उसमें <chuckles> वहाँ पे वो शब्द कैसे आ जाएगा महात्मा?
अच्छा तो ये ये सब बाद में लगाया गया।
हाँ, बहुत बाद में आया है ये सारे शब्द।
अच्छा तो ये अब ये मतलब महात्मा बुद्ध ने ये कहा था ना कि भाई अहिंसा के पुजारी है, एक तरफ जो है ये मतलब वो नॉन वेज वेज की बात कर रहे हैं, तो ये बात एक मतलब समझ नहीं आ रही कि मतलब भाई अहिंसा होनी चाहिए। महात्मा बुद्ध ने कहा था कि भाई किसी को जीव को ना सताना या किसी जीव को कष्ट नहीं देना, लेकिन कुछ लोग जो है उसमें उसके मतलब वो जो बौद्ध धर्म के अनुयायी है या मतलब कुछ लोग ऐसे हैं कि वे मतलब वेज वेज नॉन वेज भी खा रहे हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। नहीं बुद्ध मार्ग में अलाउ है ना।
तो ये बात मतलब समझ में नहीं आ रही।
क्यों आपको क्यों नहीं समझ में आ रही है? हरि ओम स- कुरी जी?
नहीं हम ये कह रहे हैं जो बुद्धिस्ट है, जो लोग ये आते हैं हम बुद्ध धर्म पालन कर रहे हैं, वे वेज वे नॉन वेज भी खाते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
हम तो इस बात को कह रहे हैं।
हाँ, तो उनमें अलाउ है ना नॉन-वेज खाना। कोई भी बुद्धिस्ट है, वो नॉन-वेज खाता है ना, उसमें कोई कंपल्सरी नहीं है कि नहीं खाना।
अच्छा, अच्छा।
ये सब चोचले मैंने क्या कहा आपको, खान-पान में जो चोंचलाबाज़ी करे, सुसु-पोटी में जो चोंचलाबाज़ी करे, तो समझिए कि फिर अपने पब्लिक को कट्टर बना रहा है।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा।
जो इंसान होगा, जो ह्यूमन होगा, वो साइंटिफिक रूप से आगे बढ़ेगा ना वो।
हुँ।
वो जो है लोगों को उस तरह से समझाएगा कि क्या चीज़ अ, प्राकृतिक है, नेचुरल है।
अच्छा।
हिंसा की जो बात है, अहिंसा नहीं है इसमें, बुद्ध मार्ग में अहिंसा लोग कहते हैं अहिस- अहिंसा की शिक्षा दी है, अहिंसा की शिक्षा जैन मार्ग में है। बुद्ध मार्ग में है हिंसा नहीं करना है, ये चीज़ है। उसमें ये नहीं है कि आपको आत्मरक्षा भी नहीं करना है। अगर आत्मरक्षा करने की बात नहीं होती तो आप देखिए बोधिधर्मन जो है कुंग फू और ये स- मार्शल आर्ट ये सब कहाँ से सब जनरेट कर लिए।
अच्छा।
इतने सारे बौद्ध भिक्षु जो हैं, इतने लड़ने में पारंगत थे, इतने अच्छे से मार्शल आर्ट, कुंग फू, शाओलिन का जो गुफ़ाएँ हैं, केव्स हैं, वहाँ जाकर देखिए तरह-तरह के पोज़ीशन में बनाए हुए हैं, ताइक्वांडो, ये सब कहाँ से डेवलप किए।
ठीक है।
तो हम लोग जो है ना ये हाँ, यहाँ पे जिन लोगों ने बौद्ध मार्ग को पिछले 100 सालों में परोसने की कोशिश की, इन लोगों ने गलत तथ्य अर्थ निकाल दिए।
ठीक है सर।
आपको किसी भी अ, धर्म को धर्म को समझना है ना तो पूरा हर चीज़ समझिए उसका। उसमें सब के सब मांस खाते थे।
ठीक है सर।
सम्राट अशोक जो हैं, उनके शिलालेख पे लिखा हुआ है कि मैं मांस जो है कम कर दूँगा। ये थोड़े बोल रहे हैं कि अब नहीं बिल्कुल शाकाहारी बन जाऊँगा। वो बोलते हैं पहले सैकड़ों खाता था, अब मैं सिर्फ़ 3 खाऊँगा, आगे इसको भी कम कर दूँगा। तो कम करने की बात कह रहे हैं, ये नहीं कह रहे हैं कि खाना ही नहीं है।
नहीं, वैसे तो ब्राह्मण धर्म में भी ये देखो अब जा जो मतलब ये था वो राम जो है सो राम ने हिरण को मार दिया, तो अहिंसा तो उन्होंने भी की है हिंसा तो उन्होंने भी की है, लेकिन उन्हें कहते हैं वे तो क्षत्रिय धर्म था, उन्होंने मारना धर्म था उनका।
हुँ।
ये बात वो होगी ना अपना वो
नहीं, मारना थोड़े था। जब रावण जब रावण आता है रावण जब आता है, तो सीता रावण से तो कहती है कि भैया तुम ब्राह्मण बन के आए हो तो चलो आओ बैठो, हमारे पति अभी आते होंगे, सूअर बनैले इन सबका मार के आते होंगे शिकार करके, अभी आएँगे तो तुमको भी सूअर खिलाएँगे।
हुँ।
तो तो सूअर खिलाने की वहाँ बात चल रही है ना।
वहाँ पे सीता जो है बोल रही है कि राम जो है वो लेकर आएँगे।
यही तो बात है।
ये बात मैं अपने से नहीं कह रहा हूँ। ये नेट पे पड़ा हुआ है। द्वारिका अ, चतुर्वेदी द्वारिका प्रसाद शर्मा हैं। उनका जो किताब है अनुवाद किया है 1927 का रामायण है, आज का नहीं रामायण है वो 1927 का। आजकल ये लोग अर्थ बदल के लीपा-पोती करते हैं, उस समय की किताब में लिखा हुआ है।
ठीक है सर।
उस समय के किताब में लिखा हुआ है कि जो वहाँ अगस्त ऋषि है, उसी में अ, अरण्य कांड देखिए ना उसमें पूरा डिटेल लिखा हुआ है। वो बोलता है कि उसमें जो जाता है तो जब लोग मरते थे तो मरते समय में माँस खाने की प्रावधान किया गया है। इनके मनुस्मृति में पूरा माँस खाने की बात कई जगह दी हुई है, हर जगह चर्चा है। इनके गीता में जो अ, प्रभुपाद इस्कॉन वाले हैं वो तक बोलते हैं मछली खाने की बात कहते हैं। उसमें भी लिखे हैं कि हाँ, मछली खाना चाहिए, इस तरह की बात करते हैं। तो ये लोग माँस तो हमेशा खाए हैं ना, इनके नवमी में जाकर देखिए ना दुर्गा अष्टमी जब ज बनाते हैं तो। इनके टेंपल में जाकर बकरा काटते हुए, बछड़ा काटते हुए, भैंसा काटते हुए पाए जाते हैं।
हाँ वो तो वो तो होता है, ये तो बहुत वो- परंपराएं भी बहुत है इस, इस टाइप की।
हाँ। हुँ। तो ये लोग फर्जी फर्जी बातें करते हैं ये लोग।
सर एक चीज और पूछनी थी।
हुँ।
हाँ सर। सर ये पूछना था जो प्राकृत अब जो ये भा- एक तो प्राकृत भाषा है, एक पाली भाषा है।
जी, बोलें।
तो हम ये पूछना था जो पाली भाषा की लिपि कौन सी है? जैसे हिंदी की लिपि देवनागरी है, तो पाली की लिपि कौन सी है?
हुँ।
हेलो।
आप मेरी आप मेरी स्ट्रीम नहीं देखते हैं क्या?
अजी देखते हैं, अभी दस बारह दिन से शुरू किया देखना।
अच्छा, अच्छा। Okay, okay.
हाँ।
आ, आप एक काम कीजिए, वीडियो 140 देखिए sciencejourney पे।
वन फोर्टी, ठीक है सर।
नोट कर लीजिए 140, 127, 127, 127 नंबर, 124, 124 और 171।
ओके ओके। ठीक है जी। ठीक है। ठीक है सर।
ये चार वीडियो जो है ना बैठ के देखिए, पूरा आपको ए टू जेड सब समझ में आ जाएगा।
ठीक है।
लिपि, भाषा, पाली, प्राकृत की क्या है, वो सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी।
ठीक है sir, okay.
ठीक है, ओके हरिओम Ji.
ठीक है sir, okay. Thank you, thank you, okay sir.
Hmm, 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 thank you. अच्छा, यहाँ पे श्रीकांत आज़ाद जी हैं, उनका वो लिखते हैं हिंदू धर्म का लिखित प्रथम स्रोत टुन्नी का क्या है? हिंदू ही इनके शब्द का पता लगा लीजिए पहले कि इनके हिंदू शब्द कब आया है, तो वही पता चल जाएगा। ये तो इनका हिंदू ग्रंथ कहाँ से हो जाएगा? इनका तो ब्राह्मण ग्रंथ होता है ना, हिंदू को लिखने का थोड़े अधिकार है, हिंदू तो शब्द ही नहीं है। लिखने का काम वेद को, वेद को पढ़ाने का अधिकार सिर्फ ब्राह्मण को है ना, ये तो इनके धर्म ग्रंथ में लिखा हुआ है ना। पढ़ाने का अधिकार सिर्फ ब्राह्मण को है, तो लिखने का अधिकार भी तो सिर्फ ब्राह्मण को होगा ना। क्षत्रिय वैश्य शूद्र को थोड़े अधिकार है। शूद्र को तो पढ़ने पढ़ाने दोनों का अधिकार नहीं है, और क्षत्रिय और वैश्य को पढ़ाने का और लिख-, अधिकार नहीं है, पढ़ाने का अधिकार नहीं है तो लिखने का अधिकार कहाँ से होगा?
पढ़ने का अधिकार है उन दोनों को, पढ़ाने का अधिकार नहीं है। तो लिखित जो बात है ना, हिंदू ग्रंथ मत कहिए उसको, भेदभाव हो जाएगा फिर। क्योंकि हिंदू में क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र को लिखने का अधिकार नहीं है। लिखने का काम सिर्फ ब्राह्मण का। तो कहिए कि पहला लिखने वाला ब्राह्मण कौन हुआ, ये क्वेश्चन करते ना तो वो ज़्यादा अच्छा रहता। जी। अच्छा, ये वीडियो 171 देखिएगा, वहाँ पे भी क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। इसके बाद से जो है नागसेन जे जी का सुपर स्टिकर था, आपका भी बहुत शुक्रिया। और कोई डिबेट के लिए कोई दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन कुछ नए लोग तो दिखाई दे रहे हैं, डिबेट वाले नहीं दिखाई दे रहे हैं। चलिए इनसे बातें करते हैं। विजय जी आए हुए हैं, इनसे थोड़ी बातें करते हैं। जी विजय जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
अ, नमस्कार sciencejourney सर जी।
जी नमस्कार, बताएं।
हेलो जी, मेरी आवाज़ आ रही है आपके यहाँ पे?
हम्म हम्म बोलें। आ रही है, आ रही है।
अ, सर अ, मैं आपका वीडियोस बहुत देखता हूँ, आपके वीडियोस बहुत एजुकेशनल होते हैं और अ, बहुत से मतलब वीडियो देख के मेरे जो अ, प्रश्न प्रश्न थे मुझे जो पढ़ते थे हमेशा, तो अ, वो अ, बहुत हद तक अ, अ, मतलब अ, पूरे कंप्लीट हुए हैं, मतलब उसके उत्तर मिले हैं मुझे।
जी। हम्म, हम्म,
सर मैं अ, आपके स्ट्रीम पे एक बात रखना चाहता था कि मैं हमेशा देखता हूँ आपकी वीडियोस, तो उसमें अ, कुछ लोग रहते हैं जो आरक्षण के अगेंस्ट में या फिर अ, अ, ऐसे भी लोग भी देखता हूँ कि अ, जो एट्रोसिटीज एक्ट रहता है इसके अगेंस्ट में बोलने वाले बहुत लोग रहते हैं, लेकिन ये लोग कभी अ, जातिवाद के बारे में कभी इनकी आवाज़ नहीं निकलती सर।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
इवन सर एक, हाँ जी, इवन एक अ, बात मैंने नोटिस की कि आज मैं एक मूवी देख के आया, अ, नागराज मंजुले जी का झुंड मूवी।
हम्म, हम्म।
तो उन्होंने जो ये जो मूवी बनाया था, उनका जो ट्रे, ट्रेलर रिलीज हुआ था, तो अ, उस ट्रेलर के इसमें जो बाबा साहब अ, जो अपने महामानव है, उनके सामने अमिताभ बच्चन जी नमस्कार करते हैं, वो ट्रेलर में दिखाया है।
जी। हम्म, हम्म।
तो उसके ऊपर नेगेटिव कमेंट भी मैंने देखे, तो मैंने देखा ये लोग कौन है नेगेटिव कमेंट करने वाले, है ना।
हम्म, हम्म।
तो ऐ- ऐसी चीज मुझे अ, लगी सर कि ये जो आरक्षण के खिलाफ बोलने वाले या फिर अ, अ, जो एट्रोसिटीज एक्ट है उनके खिलाफ बोलने वाले या फिर मतलब अ, जो बहुजन लोग हैं उनके खिलाफ बोलने वाले, ये कुछ ही विशिष्ट अ, कास्ट के ही लोग हमें दिखाई देते हैं, इनको अ, इस चीज़ की आपत्ति रहती है।
हम्म, हम्म।
लेकिन कोई ऐसा सब्जेक्ट कहा जाता है, हमारी स्टोरी बताने वाली कोई मूवी आती है, जो वंचित वर्ग की मूवी आती है, उसके बारे में कोई अगर लिखना।
हम्म, हम्म।
जी, बोलें।
जातिवाद।
आपकी साउंड कट रही है।
हेलो।
हुँ, हुँ, हुँ। साउंड कट गई थी, बीच में आपकी बहुत सारी साउंड चली गई थी।
हेलो।
मुझे लग रहा है कि शायद टेक्निकल प्रॉब्लम है।
साइंस।
अच्छा ठीक है ठीक है विजय जी, आपकी ना कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है, तो साउंड नहीं आ रही थी, बीच में क्रॉस हो रही थी। नेटवर्क प्रॉब्लम है, उसको आप देखिए सॉल्व कीजिए, फिर मैं आपको जोड़ता हूँ। तब तक यहाँ विवेक त्रिपाठी आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। जी विवेक जी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं? माइक अनम्यूट करें अपनी। माइक अनम्यूट करें विवेक त्रिपाठी। क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? अरे भैया माइक ऑन कर लो। क्या हुआ त्रिपाठी जी को? ये तो बोल ही नहीं रहे हैं, आ गए हैं। भैया ऐसा आप लोग क्यों करते हो, आ जाते हो फिर माइक ऑन भी नहीं करते, ना बोलते हो। हम्म, फिर कहोगे कि आप लोगों को जोड़ा नहीं जाता। हम्म, चलो। अच्छा, अनुराग मौर्य आए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। अनुराग जी फेस कैम आना चाहते हैं या वैसे केवल वॉइस ओवर? ये तो नहीं बोल रहे हैं कुछ, चलिए इनको जोड़ते हैं। हाँ बताएँ, क्या बोलना चाहते हैं अनुराग जी?
हेलो।
अ, हाँ बोलें बोलें। अच्छा ये तो चले गए। अच्छा जी, अब कौन बचा है? सम्यक धारा आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। जी सम्यक धारा बताएँ।
जी सर मैं मैं एक टीचर हूँ।
अच्छा ओके।
हेलो।
हाँ हाँ बोलें बोलें।
हाँ, तो मुझसे मुझे आपसे ये जानना है कि मैं अभी तो गुजरात से हूँ, तो यहाँ मैं लैंग्वेज पढ़ा रहा हूँ, तो वहाँ जो बच्चों को मैं कुछ ऐसी रैशनल बातें कैसे सिखा सकूँ?
जी।
ये यहाँ तो होता है बस लैंग्वेज में हरे राम हरे कृष्णा। तो मुझे आपसे यही सलाह चाहिए कि मैं उन बच्चों को क्या पढ़ाऊँ।
<laughs>
मैं कोई कविता या पाठ जो भी पढ़ाना चाहता हूँ, लेकिन उसमें बस यही होता है, तो मैं उन बच्चों को रैशनल कैसे बनाऊँ?
हम्म।
देखिए, आप सबसे पहले तो ये आप डिसाइड कर लीजिए कि आप क्या पढ़ाते हैं, कौन-सी सब्जेक्ट पढ़ाते हैं। जो सब्जेक्ट आप पढ़ाते होंगे, अगर मान लीजिए आप लैंग्वेज पढ़ाते हैं, तो लैंग्वेज में ही ये सारी चीज़ें लोग जोड़ते हैं, तो आपको ना ये देखना होगा, आपको ये सब नहीं बताना है कि राम होते हैं, कृष्ण होते हैं, ब्रह्मा विष्णु होता है कि नहीं होता है, भगवान होते हैं कि नहीं होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
क्योंकि जो इन लोगों की जो संस्थाएँ हैं, उसमें तरह-तरह के बच्चे आते हैं और ये लोग जाके अ, फर्जी बातें करते हैं कि अरे! ये कैसे बताया, किसने बताया, क्या बताया। हमें बच्चों को एक्चुअली में कैसे ट्रेंड करना है, इसको समझना पड़ेगा कि बच्चे जो हैं कैसे साइंटिफिक पॉइंट ऑफ वैल्यू को समझें। उसके लिए ज़रूरी है कि हम ना उनके माइंड को साइंटिफिक ढंग से सोचना सिखाएँ। जैसे बारिश होती है, तो वो आप उस पहलू को बताएँ उन्हें कि बारिश कैसे होती है। तो जब बारिश होती है तो वहाँ पे एक आप प्रश्न खड़े कर सकते हैं, क्या ऐसी पॉसिबिलिटीज़ है कि कोई ऐसा अ, सुपरनैचुरल पावर जो है वो बारिश करा सकता है? अगर नहीं करा सकता है तो कैसे होता है ये आप बताएँ। तो वहाँ पे किसी भी धर्म, मजहब और इस तरह की चीज़ों का नाम लिए बिना आप जो है क्लासरूम में, क्योंकि क्लासरूम जो होता है ना वहाँ पे आपको किसी धर्म मजहब अ, को नहीं लेना है, नहीं तो आप जैसे हिंदुइज़्म का लोगे तो कोई ये कहेगा कि ये हिंदुइज़्म के खिलाफ कर रहे हैं या फिर जो है मुस्लिम के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं, अल्लाह का नाम क्यों नहीं लिया या इसके नाम नहीं लिया। आपके अपने बच्चे हों वहाँ पे आप ले सकते हैं, सार्वजनिक प्लेस पे जहाँ पे इस तरह की चीज़ें हैं वहाँ पे साइंटिफिक टेम्परामेंट पे फ़ोकस कीजिए। उनको वो चीज़ सिखाइए कि ये चीज़ें कैसे घटती हैं, ची सूर्य कैसे बना, धरती कैसे बना। जब ये चीज़ें उनको ऑटोमेटिकली पता चलेगी ना तो ऑटोमेटिकली वो थियरी फ़ाल्स हो जाएगी उनकी, दूसरी वाली थियरी। बच्चे को साइंटिफिक सोचना, कोई घटना घटी, उनके सामने एग्ज़ाम्पल दीजिए। मान लीजिए कि कोई बैल अ, कोई मूर्ति है, वो पानी पी रही है या नदी अ, दूध पी रही है। अब बच्चे पे पूछिए कि क्या वो पी सकती है, क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ है कि वो पी सकती है, नहीं पी सकती है।
हम्म,
बच्चा बोलेगा ना कि हाँ सर पी रही थी। तो आप बोले कि तो अगर मूर्ति को थोड़ा-सा हल्का-सा तिरछा किया जाए या उसके पीछे जो अ, ये अ, इस मौसम में जो थोड़ा-सा गैप बनता है, वैक्यूम गैप बनता है, उसके थ्रू पास होते हुए नीचे जाती है, वो पता नहीं चलता है, रिश्ता है। तो इस तरह के साइंटिफिक टेम्परामेंट वाली चीज़ें जो हैं वो आप उनको बताते जाएँगे, धीरे-धीरे बच्चों का डेवलप होता है। उनकी थिंकिंग एक बार ह- आ गई ना सोचने की कि ची- चमत्कार नाम का चीज़ होता ही नहीं है। कोई भी चमत्कार नाम का चीज़ होता ही नहीं है, हर चीज़ के पीछे कारण है, वो कारण हमें पता लगाना है। उसके अंदर बस एक चीज़ जो है ना वो आप उस पे डाल दीजिए।
कि वो हर हाँ, हर बीती हुई घटना के पीछे का कारण खोजे साइंटिफिक रूप से।
हम्म,
कोई भी अनसाइंटिफिक चीज़ प्रयोग ना करे कि हाँ, हुआ होगा मैं मान लिया, उसने कह दिया मान लिया, नहीं। उसके पीछे का ना कारण खोजे और कारण खोजने का जो तरीका है वो साइंटिफिक होना चाहिए। ये चीज़ बच्चों में ना बिल्ड कर दीजिए। तो जैसे-जैसे वो चीज़ बिल्ड होगा ना तो बच्चा जो है वो अ अ, आराम से समझ लेगा, उसके पेरेंट्स धार्मिक हुए ना तो वो भी समझ लेंगे। अब क्या होता है कि बच्चे को जैसे आपने ये बता दिया है कि भई बच्चा जो है अ, देखो पानी नहीं बरसता इसका मतलब इंद्र नहीं होते, इसका मतलब भगवान नहीं होता, इसका मतलब वो नहीं होता। तो अब बच्चा छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, घर पे जाके अब माता-पिता से कहेंगे अरे सर ने तो बता दिया कि भैया इंद्र नहीं होता है, भगवान नहीं होता है। अब घर वाले मान लीजिए कि वो हैं, धार्मिक लोग हैं, तो उनको क्या समझ में आता है कि अरे टीचर तो हमारे बच्चों को नास्तिक बना रहा है। ठीक है ना?
हम्म, हम्म,
उनको ये समझ में आता है कि अरे ये तो नास्तिक बना रहे हैं। अब वो चूँकि धार्मिक हैं, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। आप बच्चे को साइंटिफिक टेम्परामेंट भी दे रहे हैं, लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पे चीज़ क्या है, उनके माता-पिता आपके इस अच्छी वाले पहलू को नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी धार्मिक है, उनसे आपका डायरेक्ट इंटरेक्शन है नहीं।
हम्म,
तो इसीलिए बच्चों में जो साइंटिफिक टेम्परामेंट हमें डेवलप करनी है ना, उसको बिल्कुल ही साइंटिफिक वे में ही डेवलप करनी है।
हम्म, हम्म,
बच्चा अगर बड़ा है 18 इयर्स प्लस है, तो फिर आप उससे फ्रीक्वेंटली बात कर सकते हैं, जैसे हम लोग बातें करते हैं। जैसे अ, आम पब्लिक जैसे बातें करती है या फ्रीक्वेंटली ऐसे जो बातें होती है वन टू ऐसे में आप बात कर सकते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं, हमें ना उनकी सोचने की जो वो है, वे है, उसको ही साइंटिफिक कर देना है। उसको ही सु- अ, सिखा देना है कि वो साइंटिफिक रूप से ही सोचे। जैसे साइंटिस्ट सोचते हैं, कोई भी चीज़ बिल्कुल साइंटिफिक रूप से ही सोचते हैं। तो तभी वो कुछ नया कर पाते हैं।
हम्म,
साइंटिस्टों का खूब उदाहरण दीजिए कि साइंटिस्ट कैसे सोचते हैं, इसके जगह पर अगर साइंटिस्ट नहीं होता, नॉर्मल बंदा होता तो वो कैसे सोचता?
हम्म,
वो सोचता कि अरे कोई चमत्कार हो गया होगा, लेकिन साइंटिस्ट होगा तो वो नहीं सोचेगा कि चमत्कार, वो फिर कारण खोजेगा। तो इस तरह से आप चीज़ों को हवाला देकर और डेवलप कर सकते हैं बिना किसी उसके लाग-लपेट के। इस समय।
जी। और अ, मैं क्या अभी यहाँ ट्राइबल एरिया में पढ़ रहा हूँ तो वो थोड़ा अभी थोड़ा दिक्कत हो रहा है कि अभी वो बच्चे दो कोरोना में है तो ये वो बच्चे दिक्कत है। वो अभी अभी मैं वो जो अ, पानी पिलाने का वो ढोंग कर रहा था तो मैंने एक ईंट का टुकड़ा लिया और उनको बताया कि वो अगर गर्म है उसको पानी पिला उस, उस, उसको सोख लेगा। तो ऐसी बातें होती वो मैं बता रहा हूँ लेकिन फिर भी वो ज्यादा
आपकी आवाज़ ना काफ़ी क्रॉस हो रही है, बहुत ज़्यादा क्रॉस हो रही है, क्लियर नहीं आ रही है।
ओके।
हुँ, आप अ, आप जुड़िए।
हाँ तो मैं यही
अच्छा, ठीक है। ठीक है, ओके, ओके सम्यक जी।
अच्छा और एक एक और प्रश्न था कि हाँ कि मैंने आपको एक Instagram पे एक मैसेज किया था वो और लिपि के बारे में था कि सम्राट अशोक की जो उन्होंने लिपि लिखा है तो अयम धम्म लिपि ऐसा लिखा है।
बोलिए, बोलिए। अच्छा।
तो उससे तो होता है कि ये धम्म लिपि है लेकिन मैंने कहीं एक पोस्ट पढ़ा था कि उन्होंने पाकिस्तान की जो कोई जगह है वहाँ खरोष्टी लिपि में भी ऐसा ही लिखा कि अयम धम्म लिपि तो वो लिपि है या वही कोई लेख है ऐसा कोई पोस्ट मैंने पढ़ा था वो मैंने आपको मैसेज किया था।
हुँ, हुँ। हुँ।
आपने देखा था लेकिन कोई रिप्लाई नहीं किया तो मैं यहाँ पूछना चाहता
हुँ, समय धारा उस पे मैसेज बहुत ज़्यादा आते हैं ना तो पता कम चल पाता है, लेकिन मैं आपने यहाँ पूछा है तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए स- जो आपने कहा ना पाकिस्तान का जो मनसेहरा या जो भी आपने जगह बताया, वहाँ पे जो सम्राट अशोक का आपने बताया, तो खरोष्टी लिपि जो है ना, उसमें लिखावट जो है हल्की-सी डिफरेंस हो सकता है लिखावट लिखने में, क्योंकि लिपि बदल रही है।
हूँ। हम्म, हम्म,
लेकिन जो मूल सिद्धांत है, जो वो लिखवाना चाहते हैं, वो मैसेज दोनों जगह वही है कि यह धम्म लेख है। धम्म लेख कहने का मतलब उस समय कोई बुद्ध धर्म नाम नहीं था कि कोई बुद्ध धर्म है। उस समय जो भी बुद्ध से रिलेटेड जो जीवन का आचार-विचार था, जो जीवन जीने की कला थी, उसको कहा जाता था कि ये धम्म का विचार है, ये धम्म का लेख है, यही धम्म लेख है। ठीक है ना? तो इस चीज़ को समझिए, ये धम्म लेख है, मतलब जो धम्म है उसका लेख है।
हम्म, हम्म,
लेकिन इसमें क्या है कि उस लेख का जो नाम है, उस जो लिपि का नाम है, वो भी उसको धम्म का ही लिपि कहा गया कि ये धम्म की ही लिपि है, क्योंकि उससे पहले देखिए चले गए, क्योंकि उससे पहले जो है किसी भी तरह की कोई अ, वो चीज़ नहीं मिली है। अ, कोई ऐसा लिखा हुआ नहीं मिला है कि ये अ अ, किसी उम, आप कह सकते हैं उसका नाम क्या होगा, उस ले अ, लेख का नाम क्या होगा, उस लिपि का नाम क्या होगा। तो उस लिपि को भी धम्म की ही लिपि कहा गया है, लिपि कहा गया है। समुद्रगुप्त ने भी कहा है कि अ अ, यम धम धम्म लिपि कहा है उन्होंने कि ये लि लिपि है, धम्म का लिपि है। ठीक है ना? तो वो चीज़ है। अच्छा अ, अभी ये जो ब्राह्मी वाला जो कांसेप्ट आया है ना कि इसको ब्राह्मी कहा गया है, वो बहुत बाद में आया है। वो आया है तकरीबन 7वीं 8वीं सदी के बाद से उसको कहा जाना शुरू हुआ है।
जी
ठीक है ना? वो भी बम्भ कहा गया है, बम्भ भी जो है ना बुद्ध मार्ग से ही रिलेटेड है।
जी और
वो भी किसी ब्राह्मणिकल शब्द नहीं है।
हम्म, हम्म,
अ, वो भी बौद्धों का ही ग्रंथ है ललित विस्तर, उसमें ये शब्द आया है।
जी जी।
जी।
हाँ, आपकी एक स्ट्रीम सुन के ही मैंने वो साची दानम पुस्तक भी खरीदी है, वो भी अभी मैं पढ़ रहा हूँ।
हुँ, हुँ।
हाँ, और एक बात मैं कहना चाहा कि अगर आप स्ट्रीम स्ट्रीम यार्ड को पिन अप कर दे तो ज़्यादा आसान रहेगा।
ठीक है और
वो खोजना पड़ता है लिंक मैं आज पहली बार जुड़ा अ, कई दिनों से ट्राई कर रहा था।
नहीं, आप नहीं अ, देखिए सम्मक धारा सम सम्मक धारा मेरी एक बात समझें, पिन अप कर देने पर यहाँ पे 1000 लोग से भी ज़्यादा हो जाते हैं, वो अ, 10 लोग ही भीतर आ सकते हैं, तो कुछ लोग आके ना ऑलरेडी बैठ जाते हैं, ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है।
ठीक ठीक।
तो यहाँ पे मैं लिंक जब कोई डिमांड करता है तब तो शेयर करता ही करता हूँ, जैसे ही मेरा लेक्चर खत्म होता है, तुरंत मैं शेयर करता हूँ। तो जो लोग भी लेक्चर अटेंड करते हैं उनको बहुत आसानी से मिल जाएगा। जो लोग Patreon फॉलोअर हैं, Patreon पे जो लोग सपोर्ट करते हैं उनको भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे भी लिंक डाल देता हूँ मैं। अच्छा, जो कम्युनिटी पोस्ट जो लोग मेम्बरशिप लिए हुए हैं उनके लिए भी कम्युनिटी पर भी अवेलेबल करा देता हूँ। कभी एक आध बार नहीं हो पाए नहीं हो पाए, लेकिन हमेशा मैं वहाँ पे अवेलेबल करा देता हूँ, आगे भी अवेलेबल कराता रहूँगा। तो इसलिए जो लोग अ, जो डायरेक्ट चैट बॉक्स से लेना चाहते हैं, तो फिर उनको ना समय देखना पड़ेगा, जब लिंक शेयर की जाती है, तो फिर उनको लिंक वहाँ से लेनी होगी या मॉडरेटर से आप बोल के ले सकते हैं। आप डिमांड कर सकते हैं कि मुझे लिंक चाहिए तो भी लिंक शेयर कर दी जाती है। ठीक है, ओके सम्यक धारा।
ओके thank you sir जय भीम।
हुँ, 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 जय भीम। अच्छा, यहाँ पे लिखा था जीरो जी ने कुछ लिखा है, ये लिखते हैं शहद भी नॉन-वेज है, दूध भी, यहाँ तक हवा में भी जीवाणु है, तो वेज कहाँ है? हैं सब। हाँ, ये वेज नॉन-वेज की परिभाषा बहुत अलग-अलग है ना, बहुत अलग है। जिसको जैसा मन में आता है, वो अपनी परिभाषा बना लेता है। कुछ लोग कहेंगे कि पेड़-पौधों की हत्या करोगे तो वो भी नॉन-वेज हो जाएगा, कुछ लोग कहेंगे नहीं पेड़-पौधों की हत्या नॉन-वेज नहीं है, जिससे खून निकलता है वो। इस्लाम वाले तो और महान हैं, ज़िंदगी भर हलाल हलाल की बात करते रह गए हैं। जैसे मछली का आप पूछोगे तो उसमें बताएँगे नहीं, नहीं, नहीं जी उसका तो हलाल थोड़े करना होता है, उसमें तो कर ही नहीं सकते ना। तो कुछ नई कहानी बना देंगे। सब जहाँ-जहाँ फँसते हैं ना, वहाँ पे जो है अपना एक नई कहानी गढ़ लेते हैं। उन वेज नॉन-वेज की भी कहानी जो है इसी तरह की ही है। अच्छा जी, जीरो जी थैंक यू आपको। चलिए और देखें कौन है, सच्चाई का देवता आए हुए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ सच्चाई का देवता क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हुँ, हुँ, हेलो।
हेलो सर, जय भीम।
हुँ। हुँ, जय भीम। बताएँ।
सर मेरा एक क्वेश्चन है सर। I mean दो क्वेश्चन है। तो
थोड़ा-सा मुँह अपना मुँह जो है ना माइक से थोड़ा-सा दूर रखिए, आपके साँसों की साउंड ज़्यादा आ रही है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। हेलो।
हुँ, हुँ। बोलिए, बोलिए।
क्लियर वॉइस है सर?
क्लियर है।
हाँ जी। तो मैं कह रहा था कि क्या नाम है उम, जो गौतम बुद्ध ने जो ज्ञान प्राप्त किया वो कौन सा किस टाइप का ज्ञान था वो मतलब उस ज्ञान की क्या क्वालिटी थी वो कैसा ज्ञान था सर?
हुँ।
मेरे को थोड़ा सा आप बताएँगे सर।
अच्छा। आप आत्मा परमात्मा मानते हैं?
नहीं नहीं।
ईश्वर को?
नहीं सर।
आप एथिस्ट हैं, नास्तिक हैं?
हाँ जी हाँ जी।
अच्छा, अच्छा। तो आप एक काम कीजिए, आप जो है ना इसी चैनल पे SJL68 है, उसका शुरू का 1 से डेढ़ घंटा उसको देखिए, पूरा ए टू ज़ेड जो आपका प्रश्न है ना, उसका उत्तर बहुत ही डिटेल्ड में टू द पॉइंट आपको मिल जाएगा। उसको देखिए SJL68।
जी जी।
ठीक है?
जी जी।
चलिए।
मैं कह रहा था सर क्या नाम है एक और प्रश्न था सर मेरा कि जैसे जैसे हम तो मतलब इन सारे आडंबरों से निकल आए हैं लेकिन अभी भी कुछ लोग क्या नाम है जाते के साथ ही मतलब वो जय भीम तो छोड़ी तो खैर जय भीम तो उनका बोलने का बस की नहीं है लेकिन वो जाते के साथ ही जय श्री राम जय श्री राम करेंगे या जय श्री कृष्णा करेंगे ऐसी मतलब उसमें फंसे हुए हैं लेकिन तो मैंने देखा कि रेडियोलॉजी है एक डॉक्टर हैं वो भी जय श्री राम कर रहे थे मुझे आज आकर।
हुँ। हुँ, पूछ लीजिए। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो मैंने मेरे को बहुत धक्का सा लगा यार ये डॉक्टर होके भी ऐसे मतलब बोल रहे हैं जबकि साइंस तो इस चीज को मानती नहीं है बिल्कुल भी इसका अगेंस्ट है साइंस तो है ना?
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो मैं इस चीज को थोड़ा समझ नहीं पाया कि मतलब डॉक्टर ऐसा कैसा कर सकता है। यार इसको तो क्या नाम है बोलना चाहिए था या तो गुड इवनिंग बोलना चाहिए था या गुड आफ्टरनून बोलना चाहिए था कुछ भी बोलना चाहिए था लेकिन जय श्री राम कैसे बोल सकता है?
उसका कारण है ना बोलने का।
हाँ जी हाँ जी।
देखिए, एक चीज़ एक चीज़ समझिए पहले आप कि इनका कारण क्या है। ये हमेशा ही इन लोगों का प्रयास है कि कोई भी प्रैक्टिकल या वास्तविक या रियल चीज़ का नाम नहीं लेना है। हमेशा ही कल्पनाओं का एक संसार खड़ा करना है, जिसके चरित्र भी काल्पनिक हो, सोच भी काल्पनिक हो और शोषण जो है ना सामने वाले पर वो प्रैक्टिकल हो। कब्ज़ा हमारा प्रैक्टिकल हो, उनके संसाधनों पर कब्ज़ा हमारा प्रैक्टिकल हो, लेकिन उनको गुलाम बनाने की जो तकनीक है, वो पूरी तरह से वर्चुअल कथा कहानी पे आधारित हो। और ये वर्चुअल कथा कहानी जब तक बनी रहेगी तो उसकी कोई फैक्ट चेकिंग होगी नहीं।
क्योंकि रियल होगा तो उसको तो हिस्टोरियन भी खोज के निकाल के उसकी सच्चाई बता देंगे। जब वर्चुअल होगा तो अब लड़ाई क्या हो जाएगी, वो कहेगा काल्पनिक है, ये कहेंगे नहीं काल्पनिक नहीं है। क्योंकि सबूत ही नहीं देने की ज़रूरत पड़ जाएगी ना, जब कह दिया कि काल्पनिक है तो उसमें ऐसे ही हवाबाजी में चलती रहेगी बातें। हिस्ट्री पर होगी तो 50 लोग रेफरेंस लेके आ जाएँगे, उस हिस्टोरियन ने ये लिखा है, उस हिस्टोरियन ने ये लिखा है, तो वो जो सही होगा वो सामने आ जाएगा। तो इनको हमेशा ही एक काल्पनिक पात्र समाज में खड़े करा करके रखना है और इसी कड़ी में ये लोग बात करते हैं। जो आपने कहा ना कि जय भीम को छोड़ दीजिए, जय भीम प्रैक्टिकल नाम है। जय भीम बिल्कुल प्रैक्टिकल नाम है, वो एक इंसान थे, उनकी विचारधारा है और वो विचारधारा है कि जो शोषण है उसके खिलाफ जो है आवाज़ बुलंद करनी है। तो जो शोषण के खिलाफ आवाज़ बुलंद करता है, जो प्रैक्टिकल है वो बिल्कुल सही है और उस पर तब तक लोग कायम रहेंगे जब तक कि शोषण नहीं खत्म हो जाता है। जैसे जब भूख होती है तो लोग क्या कहते हैं कि भैया भूख लगी है, भूख लगी है, तभी तक तो चिल्लाते हैं ना। जब भूख मिट जाती है तब थोड़े चिल्लाते हैं, फिर ज़रूरत पड़ती है तो फिर चिल्लाते हैं। जब नौकरी नहीं मिलती है तो लोग रोड पे खड़े होते हैं, कहते हैं नौकरी चाहिए, नौकरी चाहिए। जब नौकरी मिल जाती है तो शांत हो जाते हैं। तो जय भीम का नारा भी इसीलिए बुलंद है क्योंकि लोग शोषण बरकरार है। जब शोषण खत्म होगा तो वो खत्म होगा, लेकिन इनका जय श्री राम या जय श्री कृष्णा या अल्लाह हू अकबर, ये जो नारे हैं ये काल्पनिक नारे हैं ना। इनका वजूद किस चीज़ के लिए? शोषण के खिलाफ थोड़े है ये। ये शोषण के खिलाफ कहाँ है? ये अगर नारा शोषण के खिलाफ होता है, किसी को अ, सही चीज़ें प्रोपोगेट कर रहा होता तो इसका लोग समर्थन भी करते हैं। अल्लाह हू अकबर काल्पनिक चीज़ है, कोई मतलब ही नहीं है। जय श्री राम का नारा में देख लीजिए, आप खुद ही देख लीजिए क्या है, हाथ में तीर लेके खड़े हैं। अब इस समय हाथ में तीर लेकर रावण तो है नहीं भैया कि हाथ में तीर लेकर खड़े हैं कि उस सामने वाले को तीर मारना है। कौन है रावण? नहीं है। लेकिन जय भीम का नारा जो है वो बिल्कुल अलग है। उसका नारा जो है भाई जो भारत के S C S T O B C वर्ग हैं उन पर सदियों से अत्याचार करते आए हो, वो अभी नहीं मिला है, इसलिए नारा बुलंद है। तो नारा वाला जो खेल है ना, इसको हमें थोड़ा समझना होगा, फ़र्क करना भी सीखना होगा। कुछ लोग व्यक्तिवाद से जोड़ते हैं कि व्यक्तिवाद हो गया। जब व्यक्तिवाद हो गया तो फिर भगत सिंह का जोड़ने के आइकन लगा के घूमने की क्या ज़रूरत है फिर? फिर तो भगत सिंह का, फिर बाबा साहब का फ़ोटो लगा के सब लोग घूम रहे हैं, उसकी फिर क्या ज़रूरत है? तो इसीलिए नाराबाजी जो है ना, इसका खेल हम लोगों को थोड़ा-सा समझना होगा कि चक्कर क्या है इनमें। जी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। सर एक और क्वेश्चन था कि
हुँ, हुँ। बोलें, बोलें।
कि क्या नाम है, जैसे बहुत से लोग ये कहते हैं कि मतलब जो शिव थे उनके उनके गले में सांप था और क्या नाम है वो मतलब राख राख लपेटते थे। लेकिन मेरे को समझ <laughs> एक ये नहीं आता कि मतलब जो अ, मतलब वो जो त्रिशूल रखते थे अपना पास या उनके गले में जो सांप था वो क्यों था उनके अ, ऐसे मतलब गले में सांप और अपने पास त्रि- त्रिशूल रखना। अब भैया जो मतलब कमजोर इंसान होगा या किसी को डर लग रहा होगा कि कोई मुझे मार ना दे, कोई मुझे कुछ हानि ना पहुंचा दे, वही तो अस्त्र शस्त्र रखेगा, है ना सर?
हुँ, हुँ, हुँ।
कोई हाँ जी।
बिल्कुल।
तो मैंने उनसे पूछा, अब वो कह रहे हैं कि क्या नाम है वो तो उनका एक वो था कि क्या नाम है एक जैसे रख लेते हैं ना कुछ अच्छी लग रही है चीज तो वो अपने पास रख लेते हैं। मैंने कहा तो लेकिन वो त्रिशूल ही क्यों मिला, एक नुकीली चीज ही क्यों मिली? उससे किसी को प्रहार करना था क्या?
<chuckles> हम्म।
फिर मैंने पूछा कि क्या नाम है फिर वो म, राख क्यों लप- लपेटते थे?
<chuckles>
तो वो कहते हैं कि क्या नाम है ये राख तो मुर्दे की होती थी वो। मैंने कहा मुर्दे की राख होती थी? यार मुर्दे की राख अम, क्या नाम है लपेटने से क्या फायदा है? उस टाइम में साबुन था नहीं।
हुँ।
वो कहते हैं उस टाइम पे साबुन था नहीं इसलिए वो राख से लपेटते थे। मैंने कहा तो अ, अ, क्या नाम है शिव के मानने वालों को भी यही करना चाहिए, राख लपेटनी चाहिए और उनसे ही नहाना चाहिए, साबुन का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं?
हम्म।
है ना?
<chuckles>
लेकिन एक एक बात मुझे अब भी समझ नहीं आती, लेकिन चलो ठीक है कोई बात नहीं, त्रिशूल रख लिया अपने पास और क्या नाम है चोटी में से भी गंगा बहा दी, लेकिन ये जो अ, स- गले में सांप बांधने वाला जो कॉन्सेप्ट है ये ये क्यों रखा, ये समझ नहीं आई मेरे को।
देखिए, जो शिव की मूर्ति है ना, पहले तो बनती नहीं थी शिव की कोई मूर्ति। ये तो इन लोगों ने चोरी किया है भारत के बुद्ध मार्ग से।
हाँ जी, हाँ जी।
मूर्तियाँ बनाने की कला कल अ, कला जो है बौद्ध मार्गियों की है, वही तो मूर्ति बनाते थे।
हाँ जी।
तो साँप बनाने की नाग परंपरा जो है, वो तो बौद्धों की है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
साँप जो है बुद्ध के ऊपर साँप रहना, बुद्ध के अ, जो नीचे जो है साँप ऐसे गोल-गोल रहना, उसके ऊपर बुद्ध का बैठना, फिर उसका छत जो है बुद्ध को छाँव देना, इस तरह की परंपरा जो है बौद्धों की रही है। इसी कड़ी को इन लोगों ने आगे जब बढ़ाया है ना, तो 9th-10th century के बाद से शैव मार्ग आता है।
हाँ जी।
तो पहले जो है छोटे-छोटे स्तूपों को लिंग बना के, लिंग-लिंग करके लिंग बनाता है। फिर जब मूर्तियाँ बनाना शुरू करता है तो उस उसी कड़ी में वो साँप भी बैठा देता है।
हाँ जी, हाँ जी।
तो बुद्ध की ही मूर्ति से जुड़ा हुआ साँप है। इसको इन लोगों ने जोड़-तोड़ के बाद में बना लिया, फिर कथा पिरो दी गई।
हाँ जी।
इनको तो किसी भी मूर्ति की जस्टिफ़िकेशन देना हो ना, किसी भी मूर्ति का जस्टिफ़िकेशन देना हो, तो पुराणों में ये काल्पनिक कथा लिखेंगे कि ज़हर था, ज़हर पी लिया, ये कर लिया, वो कर लिया। कहाँ से चोरी किए होंगे? ज़्यादा कथाओं से चोरी किए हैं। पूरा जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि वहाँ-वहाँ से चोरी मिल जाएगी।
हाँ जी, हाँ
तो उसको बना के प्रोपेगेट कर देते हैं, एक्चुअल कथा किसकी है, कहाँ से चीज़ें ली गई हैं, वो पब्लिक तक नहीं पहुँचती है, ना पहुँचाते हैं, तो सच्चाई नहीं सामने आ पाती है।
जी जी।
तो बस यही चक्कर है इनका। जी।
जी जी।
ठीक है, सच्चाई का देवता। ओके।
ठीक है सर, थैंक यू सर, आपने मुझे जोड़ा और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सर।
हुँ।
और मैं तो चाहता हूँ कि सभी सच्चाई को जाने और इस अंधविश्वास से निकले।
हुँ, हुँ।
अच्छा सर, एक अंधविश्वास और फैला हुआ है सर कि क्या नाम है उसका, जो वो था ना, नंदी, नंदी जो इसका क्या नाम है, भगवान शिव शिव का जो बताते हैं नंदी, वो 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 दूध पीता है, दूध पी रहा है वो चम्मच से।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
उसका जो मतलब मूर्ति है वो दूध पी रहा है, बताओ।
हुँ। <chuckles>
अब भला कोई मूर्ति <laughs>
अ, लोगों ने मान लिया इसको। तो इससे समझिए ना कि हमने इसे समझिए कि हमारा एजुकेशन सिस्टम, हमारे लोगों की समझ हमने कितनी कुंद कर रखी है, कि वो बेचारे इतना भी नहीं सोच पाते हैं कि मूर्ति दूध कैसे पी सकती है।
वही है ना। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
हमारा धर्म जो है, जो धर्म मानते हैं उस धर्म ने हमारे इंसानों को कितना अंधा बना दिया है कि एक छोटी-सी बात उनको समझ में नहीं आ पा रही है। तभी तो मैं कहता हूँ ऐसे धर्म की हमें ज़रूरत ही नहीं है जो साइंटिफिक टेम्परामेंट की अ, अब क्या कहें उसको साइंटिफिक टेम्परामेंट की वाट लगा देता हो। ऐसे धर्म की हमें ज़रूरत ही नहीं है।
जी जी जी। जी।
तो यही बात तो दिखाना है ना, पब्लिक के सामने यही तो चीज़ लाना है कि ऐसा हमारा इतना धर्म वो हो चुका है, संकीर्ण है, इतना बेकार हो चुका है कि हमारे पब्लिक को एक छोटी-सी बात समझने तक की अकल नहीं दे पा रहा है। हमें नहीं ज़रूरत है इतने पुराने और इतने बेकार घटिया धर्म की, जो इ- इतनी छोटी-सी समझ नहीं विकसित करे।
हाँ जी मैं
और एक बात और, जो हमारे शंकराचार्य बैठे हुए हैं इतने बड़े-बड़े टेम्पलों में, इन लोगों ने एक बार भी बाहर निकल कर ऐलान नहीं किया कि भैया ये झूठी बात है, मूर्ति दूध नहीं पीती है, ये बकवास है, कोई भी दूध ना पिलाए।
हाँ। हाँ जी। हाँ।
इनका कर्तव्य था ना इनको पिलाने का ये बताने का, क्यों नहीं बताए ये? धार्मिक लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं, बैठ के चुपचाप देख रहे हैं। तो इससे भी पता चलता है कि ह- हमें अब जो है अ, ये लोग पूरी तरह से उतारू हो गए हैं कि पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए, पब्लिक जितनी बेवकूफ होगी उतना ही आसान होगा ना देश को कमज़ोर करना।
जी जी जी। जी जी जी।
उतना ही तो उतना ही देश कमज़ोर होगा, उतना ही वैज्ञानिक रूप से पिछड़ेगा और जब वैज्ञानिक रूप से पिछड़ेगा तो फिर दूसरे देशों से हम सामान खरीदेंगे, हथियार खरीदेंगे, सब चीज़ विदेशियों के हाथ में रह जाएगा। हमारा अपना क्या होगा?
और सर
बस दूध पिलाना मूर्तियों को।
और सर इसीलिए शायद भारत इसीलिए पीछे है क्योंकि आप देखिए क्या नाम है, चीन, जापान और जर्मनी और ये सब देश इस अंधविश्वास में नहीं पड़ते, पड़े ही नहीं कभी वो इस अंधविश्वास में, इसीलिए वो आगे हैं।
हुँ। हुँ।
अब ये कहते हैं कि हमारा भारत पीछे है, हमारा भारत पीछे है।
हुँ।
अरे जब तुम इसी झाड़ फूंक में और मूर्तियों में उलझे रहोगे, पड़े रहोगे, तो तुम बढ़ोगे आ, आगे कैसे?
<chuckles> ठीक है।
जब जब नई चीज जब नई चीज आपको लेनी होती है तो पुराना तो आपको छोड़ना ही पड़ता है।
अ
है ना?
हुँ, हुँ। ठीक है, ओके, ओके।
तभी तो आप नई चीज के लिए बढ़ेंगे।
हुँ, हुँ। चलिए काफ़ी अच्छा आपने बताया सच्चाई का देवता और आप आगे भी जुड़ते जुड़े रहें।
जी जी।
चलिए, ओके सच्चाई का देवता, थैंक यू।
जी जी।
अच्छा यहाँ पे रक्षिता जी का सुपर स्टिकर था, बहुत शुक्रिया आपका रक्षिता जी। और इसके बाद से एमडब्ल्यू ऑनलाइन जी ने कुछ लिखा है, ये लिखते हैं ये सब ग्रीक और ईरानी देवताओं का प्रभाव है। हाँ, बिल्कुल। मूर्ति कला जो है वो ग्रीकों से होते हुए, कुषाणों से होते हुए धीरे-धीरे आती गई है और इसीलिए ये चीज़ें जो हैं डेवलप हुई हैं। और ओवरटेक जी का भी ये लिखते हैं ओवरटेक जी, जय भीम। जी, जय भीम आपको, बहुत शुक्रिया। इसके बाद से जो है वाइब्स स्टूडियो लिख रहे हैं, सर ज़ीरो का इतिहास क्या है? बढ़िया काम। हाँ, वाइब्स स्टूडियो देखिए ज़ीरो जो है ना, ज़ीरो आप समझिए इस बात को, ज़ीरो शब्द भारत का शब्द नहीं है। ज़ीरो जो है ये ग्रीक नेम है या आप कह सकते हैं लैटिन नेम है। ये ज़ीरो शब्द जो है बाहर से आया हुआ शब्द है। भारतीयों ने जो शब्द दिया है वो शब्द है शून्य। इस चीज़ को समझिएगा। भारतीयों ने जो शब्द दिया है ज़ीरो का जो इक्विवेलेंट वो दिया है शून्य। और शून्य जो है, समझिए इस बात को, भारत ने साइंस का जो हिंदी में नाम दिया है वो विज्ञान नाम दिया है। शून्य का जो स-, नाम दिया है वो दिया है ज़ीरो। और ये दोनों ही जो वर्ड हैं ये बौद्ध मार्ग के शब्द हैं, इनके ब्रांचेस के नाम हैं। पहली दूसरी सदी में ये ब्रांचेस डेवलप हो गई थी ऑलरेडी। तो इससे आप समझ सकते हैं कि शून्यवाद, शून्यवाद मतलब जो किसी भी सत्ता को ऐसा मान के चलता हो कि कोई भी सत्ता ना बाहर है ना भीतर है, शून्य, शून्य की बात कर रहा है। तो ये पूरी एक फिलॉसफी है बौद्ध मार्ग की, और ये चीज़ ऑलरेडी पहली दूसरी सदी में खोजी जा चुकी थी। पूरा एक ब्रांच इस पर बन चुका था, माध्यमिक मार्ग भी कहा जाता है। तो ये देखिए, वो इस सिद्धांत को छुपा दिया गया, बताया नहीं गया, और उसके जगह पे एक कोई बंदा है आर्यभट्ट, ठीक है ना, उसको लाकर बैठा दिया गया पांचवी सदी में। ये पांचवी सदी में शून्य की खोज भारत ने कर दी। देख लीजिए, पहली दूसरी में शून्यवाद खोज हो चुका है, बौद्ध मार्ग की ब्रांच है, नाम नहीं बताया इनने, आज भी नहीं बताते हैं। बुद्ध का नाम ले लोगे पोल खुल जाएगी भाई सब, नाम मत लेना बस।
कुछ ले लो नाम, आर्यभट्ट का नाम ले लो, कह दो ब्राह्मण ब्राह्मण होगा, चुटिया उटिया बना के कुछ दिखा दो, बस हो गया। लेकिन बस गलती से ये मत बता देना कि शून्यवाद जो है वो बुद्ध मार्ग की शाखा है और उस ब्रांच का फिलोसफी का मतलब ही है कि सत्ता जो है न बाहर है न भीतर है। जैसे हम कहते हैं ना निगेटिव पॉजिटिव, ठीक उसके बीच में जीरो होता है, शून्य होता है, वही चीज़ तो वो भी है, उसी की बात कर रहा है। तो ऑलरेडी ये चीज़ जो है ना भारत में थी, बताया नहीं गया है, यही इसका इतिहास है। हाँ, इसके पीछे जब आप जाएंगे और पीछे जाएंगे कि शून्य का इस्तेमाल और कहाँ-कहाँ हुआ है, तो ग्रीक में तो वहाँ पे 3000 4000 इयर्स पहले भी शून्य जैसी आकृतियों की वो लोग बातें करते हैं और भी तरह-तरह की बातें करते हैं, लेकिन ये चीज़ें भारत में आर्यभट्ट से पहले बौद्ध मार्ग दे चुका था। ये चीज़ समझनी होगी हमें। अच्छा जी, इसके बाद से और क्या प्रश्न है वो भी देख लेते हैं। हम्म। अच्छा, यहाँ एम ऑनलाइन और कुछ लिख रहे हैं। ये लिख रहे हैं जिन देवताओं को पश्चिम दुनिया कब का छोड़ चुकी है उन्हें हम आज भी ढो रहे हैं। नहीं, एम, एम ऑनलाइन एक बात समझिए, वो देवता जो थे ना, वो देवता वो छोड़ चुके थे, भारत में बोधिसत्व बना लिए गए। इन लोगों ने भारत में बोधिसत्व बनाया और वो मूर्तियों के रूप में थे। ऐसा कुछ नहीं था कि उसकी पूजा पाठ बना के उनसे कोई ईश्वरीय चमत्कार ले रहा है। कुछ लोगों ने धंधा खोल लिया उस पे। मूर्तियां तो और भी देशों में है ना, जाइए ना उसको रख दीजिए, संग्रहालय में रख दीजिए, पर्यटन स्थल बन, स्थल बना दीजिए, लोग घूमेंगे फिरेंगे, जाएंगे वहां पे, अर्निंग होगी, लोग आएंगे देखेंगे, कहेंगे हाँ भैया ये कुषाण काल बौद्धों ने इतनी अच्छी शिल्पकला बनाई थी, अजंता एलोरा की गुफा देखिए, और भी जो प्राचीन मूर्तियां रख दीजिए। टेम्पल खोल के जो टिकट का पैसा गवर्नमेंट को जाता टैक्स में, वो ब्राह्मणों को जा रहा है, वो बैठ के दान ले रहा है। उन प्राचीन मूर्ति बता रहा है कि प्राचीन मूर्ति है, तो यही तो आपको समझना होगा कि जो पर्यटन का शब्द है, जो गवर्नमेंट को मिलना चाहिए था, वो टैक्स मिलता है गवर्नमेंट को, फिर गवर्नमेंट जो है उस पैसे का उपयोग करती है आपके लिए स्वास्थ्य संबंधी शिक्षाओं में, पर्यटन का डेवलप करने में, और भी तरह तरह। वो पैसा कहाँ किसके पास जा रहा है, तो ब्राह्मणों के पास जा रहा है। किसके नाम पे? तो धर्म के नाम पे। यही तो सबसे बड़ा घपला है। ये समझना होगा हमें कि कैसे हमारे संसाधनों की, हमारे चीजों की बर्बादी की जा रही है धर्म के नाम पे। अच्छा, चलिए और देखते हैं और कौन आए हुए हैं। अच्छा, पांडे जी आए हुए हैं, चलिए इनसे भी थोड़ी बातें करते हैं। सौरभ पांडे, बताएं सौरभ पांडे क्या कहना चाहते हैं?
हाँ जी सर, नमस्कार।
हम्म हम्म, नमस्कार।
सर मैं ये कह रहा था कि नाम में अगर मेरे पांडे लगा हुआ है तो इसका मतलब क्या मैं टुन्नी हूँ?
हम्म हम्म।
आपके नाम में पांडे लगा हुआ है, तो आप हो सकता है कि टुन्नी हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि टुन्नी हो।
तो सर मैं पहले भी आ चुका हूँ और मैं मैं किसी आत्मा में परमात्मा में विश्वास नहीं करता, मैं किसी चमत्कार में विश्वास नहीं करता हूँ।
अच्छा। हुँ, हुँ।
और ना ही मैं किसी परलोक की जो भी बातें हैं, थॉट है, उसमें भी विश्वास करता हूँ।
हुँ, हुँ, हुँ।
और मेरा कहना ये भी है सर कि अगर इसे नास्तिक कहते हैं तो हाँ मैं नास्तिक हूँ।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। अच्छी बात है।
और सर जी सर, और मैं ये कहना चाहता हूँ, कमेंट में ना सर देखिएगा, कुछ लोग हैं जो गालियां बके जा रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि प्लीज आप दो मिनट मॉडरेट कर दीजिए उनसे, उन्हें क्या दिक्कत है आकर के डायरेक्ट बात कर लें आपके माध्यम से यहाँ।
हुँ, हुँ। हुँ। नहीं, सौरभ पांडे एक बात समझिए आप मेरी बात को।
जी सर।
जो आप चीज़ जो फेस कर रहे हैं ना, आपको बुरा लग रहा होगा कि यार ये कैसे मैं तो नास्तिक हूँ।
नहीं सर, नहीं सर, मुझे बुरा नहीं लग रहा है। बिल्कुल नहीं सर, मुझे बुरा नहीं लग रहा है।
<chuckles> मेरी मेरी बात समझे, थोड़ा-सा मुझे बोलने दीजिए।
जी। जी, जी।
तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार मैं तो सौरभ पांडे लगा दिया तो इसमें मेरी क्या गलती है, तो बाप-दादाओं का दिया हुआ सरनेम है, उनने आइडेंटिटी दी है, उनने नाम मैंने तो नाम खुद थोड़े चूज़ किया है। ये तो उनका दिया हुआ है, उनने ही लिखवाया होगा सर्टिफ़िकेट वगैरह में तो अब लिख दिया तो लिख दिया, लेकिन मैं तो नास्तिक हूँ, फिर इन लोगों मुझे क्यों अ, ट्रोल कर रहे हैं बाकायदे। ज़रा सोचिए पांडे जी कि भारत में इतने जो एससी, एसटी, ओबीसी हैं, इनको कैसे ट्रोल किया जाता है भीमटा कह के, एससी, एसटी उनके जातियों का नाम लेके हर घर में गालियाँ दी जाती है। कितना बुरा लगा होगा ना पिछले थाउज़ेंड ईयर्स से इन लोगों को।
बिल्कुल सर, मैं उसके विरोध में हूँ, मैं हमेशा उसके विरोध में हूँ।
हाँ, तो ये हाँ, हाँ, तो ये ये चीज़ हमें ये चीज़ हमें समझना होगा ये चीज़ हमें समझना होगा कि ये लोग ट्रोल करते हैं, तो ट्रोल होगा, चारों तरफ से होगा, लेकिन हमें आप भी विक्टिम हैं, जैसे ये हम लोग विक्टिम हैं, वैसे आप भी विक्टिम हैं।
लेकिन सर एक बात,
तो आपको स- वो इस चीज़ से सहानुभूति होनी चाहिए कि भई अ, आप इस चीज़ को समझ रहे हैं कि कैसे ट्रोल अ, कैस- कैसा महसूस होता है ट्रोल होने पे। तो हमें ना इस पूरी व्यवस्था से ही फाइट करनी है कि ये व्यवस्था कैसे हमें जातियों में बाँटती है, कैसे हम एक-दूसरे से नफ़रत करना सीखते हैं, कौन सिखाता है, इसका ओरिजिन क्या है, कैसे इन चीज़ों को मिटा दिया जाए कि ट्रोल खत्म हो, भेदभाव खत्म हो। यही तो हम लोगों की फाइट है ना?
जी सर, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। सर मैं एक बात और कहना चाहूंगा कि सर क्या अगर एक रेशनल या फिर फ्री थिंकर होने वाला व्यक्ति अगर वो नमो बुद्धाय और जय भीम नहीं बोलता है तो गलत करता है?
हुँ। हुँ, हुँ। नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है, वो तो नमो बुद्धाय और जय भीम कहना एक लोगों को जोड़ने का एक साधन बना है, उन लोगों को जिनको कभी मंदिरों में घुसने नहीं दिया गया, जिनको हमेशा ये कहा गया तुम नीच हो, शूद्र हो, अछूत हो, तुम अ, असुर हो, तुमको कैसे हम कोई चीज़ ये घुसने देंगे। तो लोगों ने अपना एक खड़ा किया है कि अरे तुम जिस चीज़ को लेकर बड़ा बनते हो तो हमारे पास भी एक बहुत बड़ा आइकन है। हम संगठित होते हैं, तुम उसके नाम पर संगठित होते हो।
जी सर, मैं विरोध नहीं करता, मैं बाबा साहब आम्बेडकर का बहुत ज्यादा सम्मान करता हूँ, उनकी विचारधारा का बहुत सम्मान करता हूँ, लेकिन किसी को ये फ़ोर्सफुली नहीं कहना चाहिए कि तुम्हें नमो बुद्धाय या फिर जय भीम बोलना ही है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
यह भी एक तरीके की गलत बात ही है, जहाँ तक मैं सोचता हूँ। आपको कहना है बिल्कुल कहिए, मैं उसका पूरा समर्थन करता हूँ कि जय भीम हमें कहना चाहिए और बाबा साहब आंबेडकर की बातों को याद करते हुए, उनकी विचारधारा को समझते हुए कहना चाहिए।
हुँ, ये कोई देखिए अ, अम, सौरभ पांडे एक बात समझिए आप, ये जो आप पॉइंट रख रहे हैं ना, आपका विरोध इन लोगों से नहीं होना चाहिए, हम लोगों से नहीं होना चाहिए। इसलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि ये जो आप पॉइंट रख रहे हो ना, ये चीज़ सदियों से आप सोचिए आपको कितना बुरा लग रहा है कि यार मैं मैं इनकी ही विचारधारा का हूँ।
मुझे बुरा बिल्कुल नहीं लग रहा है। मैं मैं चाहता हूँ जो गालियाँ बक रहे हैं
सुनिए सुनिए मेरी बात को। हुँ, हुँ। नहीं, यही स- यही मैं आपको बता रहा हूँ सौरभ पांडे, समझिए।
सर आप अपना कमेंट देखिए ना सर। सर 1 मिनट मुझे दीजिएगा।
हुँ, हुँ।
आप अपना कमेंट देखिए ना, वो बातें सभ्य तरीके से भी हो सकती है ना। आपके मेरे विचार नहीं मिल रहे हैं, तो हम बातें भी तो कर सकते हैं ना। चैट सेक्शन में ही प्रेम से भी तो बातें हो सकती हैं।
देखिए चैट सेक्शन से देखिए चैट सेक्शन से एक चीज़ आया है कि कोई गाली-गलौज करेगा तो ब्लॉक हो जाएगा। चलिए, देखिए आपको आपकी बात जो है अ, जो कमेंट में अ, लोग जो हैं, वो इस बात को लिख रहे हैं कि अब से कोई भी कमेंट करेगा तो उसको सीधे ब्लॉक कर दिया जाएगा, ठीक है?
जी सर। सर बात क्या हुई है कि कल हमारी एक रैशनल बहन, जिनका नाम मैं नहीं लूँगा, एक चैनल चलाती हैं, उनकी लाइव हो रही थी।
हुँ। हुँ।
उसमें बातें चैट सेक्शन में हो रही थी तो आपने बोला था कि ऐसा साक्ष्य मिलता है कि 5वीं सदी के करीब में बुद्धिस्ट लोग या बुद्ध के फॉलोवर जो थे, वो अमेरिका गए हुए थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो उसी को लेकर के ट्रोल किया जा रहा है, बोला जा रहा है कि मैंने आपको मिसकोट कर दिया है, मैंने कह दिया कि आपने बिग बैंग को बुद्धिज़्म से जोड़ दिया है। तो मैं वो क्लैरिफ़ाई करना चाहता हूँ कि मैंने वैसा कुछ भी नहीं कहा था और जिसको जो सोचना है सोच सकता है, मैं किसी की सोच पे तो रोक लगाने वाला नहीं हूँ।
हुँ, हुँ। नहीं तो ये बात कौन कह रहा है कि अ, 5th century में नहीं मिला है?
नहीं सर, मैं नहीं मिला की बात नहीं हो रही है। मैंने यही कहा था कि आपने बोला था कि 5th Century में कुछ लोग यहाँ से गए थे अमेरिका और वहाँ पे उसके कुछ साक्ष्य मिलते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, तो ये बात हम लोग थोड़े बोलते हैं, ये तो बात जो फ़ॉरेनर राइटर हैं वो खुद बोल रहे हैं ना।
जी, जी, मैं भी उस वही बात बोला था।
ऐसा थोड़े है कि हम लोग हाँ, हाँ, ये बात हम लोग अपने तरफ से थोड़े बोल रहे हैं। अब कोई फ़ॉरेनर राइटर पूरा एक किताब लिख देता है, किताब लिख के पूरा का पूरा एक सबूत दे देता है कि भैया जो चीज़ है वो यही है, तो इसमें अब हम लोग क्या कर सकते हैं? हम तो उसी की बात को कोट करेंगे ना कि भैया फ़ॉरेनर राइटर जो है वो ये बात कहता है।
जी स-
अब देखिए मैं आपको ना अ, स्क्रीनशॉट रुकिए दिखा ही देता हूँ, कि उसने लिखा हुआ क्या है। लोग जो है खुद तो पढ़ते नहीं हैं।
सर मैंने देखा था, मैंने वो आपकी स्ट्रीम देखी हुई थी, जिसमें आपने दिखाया हुआ था और बताया हुआ था।
जब खुद नहीं हुँ, हुँ।
तो मैंने भी वही बात बस वहाँ रखी हुई थी कि आपने ये बात बोली थी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। नहीं तो जिनको ट्रोल कौन कर रहा है ये आप समझिए ना कि वो वो बंदा कर रहा है जिसको नॉलेज ही नहीं है, जो किताबें नहीं पढ़ता है, तो ट्रोल ही तो करेगा ना और क्या करेगा?
सर बात ट्रोल की नहीं है, जो एक विचारधारा आप लेकर के चल रहे हैं, हम लोग जुड़े हुए हैं, उसे आगे बढ़ाने की बात है यहाँ।
हुँ, हुँ।
इसमें अवरोध नहीं बनना है, इसे आगे ले जाना है, लोगों तक पहुंचाना है, जो हमारी बात है, जिस जो हमारा कह सकते हैं उद्देश्य है।
हाँ, तो इसमें कौन बनेगा? इसमें यही देखना होगा ना कि अवरोध कौन बन रहा है। अगर कोई सत्य बात कह रहा है, अगर मान लेते हैं कोई विदेशी राइटर है, वो कुछ सर्च करता है, कुछ रिसर्च करता है, कुछ रिसर्च करके किताब लिखता है और रिसर्च करके किताब लिखने के बाद से कुछ पहलू कोई देता है, उसको अगर कोई कोट कर दे, तो वो बुरा हो गया। कौन बुरा हो गया? लिखने वाला राइटर को क्यों नहीं बोल रहे हैं कि वो राइटर कैसे लिख दिया? आर्थर लिली नाम का राइटर है, उसका किताब है बुद्ध एंड बुद्धिज़्म। उसको जाके बोले ना ये लोग।
जी सर।
उसको जाकर ये बोले हाँ, उसको जाकर बोले ना कि भैया तूने कैसे ये किताब लिख दी, क्यों नहीं उसको बोल रहे हैं?
जी सर।
उसको बोलने से इन लोगों को क्यों डर लगता है कि भैया तुमने अपने किताब में इस तरह की बातें क्यों लिखी है कि बुद्ध और अ, जो बुद्ध जो हैं या बुद्ध के जो अनुयायी हैं, वो उस समय गए थे और तुम किस आधार पर इस तरह की बातें कर रहे हो? उससे जाके पूछे ना, उसने पूरा एक चैप्टर लिख रखा है। उसने जो है पूरा एक हाँ।
जी हाँ, आपने दिखाया था। आपकी लाइव में आपने दिखाया था और पूरा स्क्रीन दिखा करके आपने उसे पढ़ा था और पूरा एक्सप्लेन किया हुआ था।
हुँ, हुँ। मैं फिर से दिखा देता हूँ ना, इन लोगों को यहाँ पे जब प्रश्न उठा ही है, तो पब्लिक को पता भी तो चलना चाहिए ना कि है क्या?
जी सर।
लोग जो है 1 मिनट दिखाता हूँ मैं। हम्म। कहाँ गया? ये रहा। हम्म, ये रहा स्क्रीनशॉट, इसको मैं पढ़ देता हूँ क्या लिखा हुआ है। इसमें आप देखेंगे कि ये लिखा लिखते हैं ये कि आर्थर लिली ने बुद्ध एंड बुद्धिज्म नामक पुस्तक लिखी है। यह T and T Clark Edinburgh से छपी है। ये जिसको चेक करना है जाके चेक कर ले, जिसको भी डाउट है ना वो जाए खोल ले, चेक कर ले। मैं पूरा रेफरेंस बता देता हूँ कहाँ पे ये सारी बातें लिखी हैं। तो उसके बाद से आगे इसमें लिखा है कि पुस्तक के ट्वेल्व अध्याय में, ट्वेल्व चैप्टर में विस्तार से बताया गया है कि जर्मेनिक लोगों के देवता वोडेन वास्तव में बुद्धा ही हैं। अब ये आर्थर लिली जो है ये अपने ट्वेल्व चैप्टर में खुद लिख रहे हैं और उसको T and T Clark Edinburgh छाप रहा है। भारत की किताब नहीं है कि कोई छाप दिया, ये विदेशी खुद छाप रहा है, उसका ये दावा है। तो अब ये बात कह रहा है। अच्छा, ट्वेल्व अध्याय का चैप्टर का नाम देखिए क्या है, तो चैप्टर का नाम है Buddha in Norway and America.
अब वो पूरा चैप्टर का ही नाम रखा है Buddha in Norway and America. वो सिर्फ अमेरिका की बात नहीं कर रहे हैं, नॉर्वे की भी बात कर रहे हैं। एक बार इसी बात को कुछ रेशनल लड़के थे जो अपने को रेशनल बताते हैं, तथाकथित रेशनल, उनको बड़ा दिक्कत हो गया कि यार हम लोग आज तक विदेश नहीं गए समुद्र पार करके, बुद्ध के अनुयायी कैसे फिफ्थ सेंचुरी में उधर जाने की बात हो रही है या उससे पहले जाने की बात हो रही है। तो ये चीज़ हमें समझनी पड़ेगी ना कि ये लोग क्यों इस तरह के प्रश्न खड़े करते हैं। ये इसलिए खड़े करते हैं क्योंकि इनके अंदर अभी भी जो वो चीज़ें बची हुई हैं, इनके अंदर जो अ, एक कहते हैं ना कि सुप अ, स- अ, आप क्या कह सकते हैं, जो इनके अंदर एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स जो होता है वो बचा हुआ है।
हाँ, एक कुंठा भरी हुई है।
तो लग कुंठा भरी हुई है बुद्ध के प्रति। इनके अंदर किसी ने बैठा दिया है कि भारत का मूल धर्म बुद्ध है, उसको कभी सामने आने मत देना, आएगा तो तुम्हारी सुपीरियरिटी खत्म हो जाएगी।
जी, जी।
तो इसलिए ये लोग ऐसा करते हैं। तो इसमें आगे ये लिखते हैं कि मेक्सिको में 5वीं सदी में बुद्ध के विचार चीनी भिक्षु ले गए थे। खुदाई में वहां ऐसा शिलालेख भी मिला है, देख लीजिए। अब ये बात वहां पे ये किताब जो है Buddha in Norway and America, जो चैप्टर है, ट्वेल्थ चैप्टर है, वो खुद ये बात कह रहा है कि एक इंस्क्रिप्शन मिला है जिससे ये बात पता चल रही है कि फिफ्थ सदी में, पांचवी सदी में बुद्ध के विचार चीनी भिक्षु ले गए थे। अच्छा, मेक्सिको के पालेस्के में एक मूर्ति है जिसका नाम साकामोला है। साकामोला को कई विद्वानों ने शाक्य मुनि ही माना है। तो अब ये सब बात जो है हम लोग तो कह नहीं रहे हैं, ये कह रहे हैं ऑर्थर लीली, इनकी किताब का नाम है बुद्ध एंड बुद्धिज्म नामक पुस्तक है। तो जाके इनसे कहे ना भैया तुम किस आधार पर कह दिए, इनसे जाके बात करें ना।
जी सर।
हाँ, बस बात खत्म हो गई।
हाँ, वहाँ तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस भी मिला हुआ है।
हम्म, जब इनसे क्यों नहीं ये लोग बात करते हैं, अब किस बात की ट्रोल, ये तो और अच्छी बात है कि उठाएं इस बात को, जितना वो उठाएंगे ना, जितना ट्रोल करेंगे उतना ही इस चीज को और हमें हाईलाइटेड करना है। ये तो खुद ही हमारी बातों को पहुंचा देंगे ना। ट्रोल होने का मतलब क्या होता है कि आपकी बातों को ऑलरेडी हाँ और ज्यादा सर्कुलेट होंगी, तो वो और अच्छी बात है।
हाँ, वो बात है और सर्कुलेट होंगे।
करें ना ये लोग, हम लोग तो चाहते ही हैं कि ये चीजें और अ, निकले बाहर, लोग जाने तो सही। जी।
ठीक है सर, फिर आप कंटिन्यू कीजिए। थैंक यू ज्वाइन करने के लिए।
Okay okay Saurabh Pandey, thank you. चलिए, इसके बाद से रक्षिता आई हुई हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। हाँ रक्षिता बताएं, अपनी माइक अनम्यूट करें।
हेलो सर, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
जी जी, मैं सुन पा रही हूँ, सुन पा रहा हूँ, बताएं।
Thank you sir, थैंक यू मुझे ज्वाइन करने के लिए।
हम्म
सर अम, मैंने लॉकडाउन में आपका वीडियोस देखना शुरू किया था। अ, मैं अभी इंडिया में नहीं हूँ। अ, सर कुछ इंसिडेंट्स हैं मेरे साथ में हुए हैं यहाँ पर, अ, वैसे इंडिया में भी हुए हैं।
हम्म
रिसेंटली अभी वाला बताती हूँ।
ओके।
अम, अ, जिस दिन अ, मुझे बस यहाँ पे मुझे छुट्टी थी, छुट्टी वाले दिन मैं बस घर की साफ-सफाई बस कर रही थी अपने, अचानक से डोर बेल बजी, देखा बाहर अ, 7-8 लोगों का कुछ ग्रुप था। अ, ये सारे इस्को इस्कॉन वाले थे और चंदा माँग रहे थे। तो मैंने मतलब अब सर हर कोई तो हिंदू नहीं होता ना, मतलब हर कोई तो नहीं मतलब ये एक ऐसा माइंडसेट क्यों है कि मतलब सारे लोग अ, इंडियंस को हिंदू ही क्यों समझ लेते हैं?
ओके। हुँ, हुँ, हुँ। नहीं।
हम बहुत सारे धर्म हैं वहाँ पर माइनॉरिटीज़ है अ, मेजॉरिटीज़ में दूसरे और भी बहुत सारे लोग हैं सर, एक हिंदू ही कह देना ये तो वो नहीं है, बस वो आ गए चंदा-वंदा माँगने लग गए। मैंने कहा कि अ, क्या कर रहे हो आप? मतलब अभी इतना कुछ हो रहा है अम अ, इंडिया में मतलब अ, वैक्सीन्स नहीं है, ये मतलब बहुत सारी चीज़ें हो रही है, तो आप किस तरह आप सपोर्ट कर रहे हो उन लोगों को मतलब क्या कर रहे हो?
हुँ, हुँ।
हम लोग तो यहाँ बाहर हैं, तो हम लोग तो ठीक से हैं, आप लोग मतलब ठीक है अ, हम दे भी देंगे लेकिन उसका यूटिलाइज़ेशन कैसे होगा? आप क्या करोगे आप? तो अ, यहाँ पर एक मंदिर बन रहा है, ये है, वो है, व्हाटएवर इट इज़. तो मैंने कहा ठीक है, वो एक सेकेंडरी थिंग है, अभी प्रेज़ेंट सिचुएशन में अभी आप क्या कर रहे हो हमारे लोगों के लिए, हमारे देश के लिए? तो कोई उनके पास कोई अ, आंसर नहीं था, बस वो शुरू हो गए अपना कृष्णा ये वो जो भी कुछ है।
हुँ, हुँ।
सर मैंने उन्हें कहा देखो ना तो मैं हिंदू हूँ, ना मैं हिंदू धर्म को मानती हूँ, तो मैं अ, मैं क्यों दूँ? मैं मगर मेरे अगर मैं किसी को टैक्स मतलब कहीं काम करते हैं, हम टैक्स देते हैं, हमें पता है उसका यूटिलाइज़ेशन क्या होने वाला है, हमारे ही लोगों के काम में आएगा। तो अभी अगर मैं आपको कुछ दूँ भी तो आप उसका क्या होने वाला है आप मुझे बताइए ना, मेरे देश के लोगों के लिए आप क्या करेंगे?
हुँ, हुँ।
आप यहाँ पर आकर उस धर्म के नाम पर हमसे <laughs> कुछ माँग रहे हैं, आप क्या करेंगे हमारे लोगों के लिए?
हुँ।
तो बस कुछ नहीं आंसर था, फिर बातों-बातों में बात हुई, फिर मैंने कहा कि हाँ, यस अ, मैं बुद्धा को फ़ॉलो करती हूँ, तो वो फिर कहने लगे हमारा ही तो अवतार है <laughs> बुद्धा। तो मुझे फिर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया सर।
हम्म।
मैंने उनको बोला मुझे आपको कुछ नहीं देना, आप निकलो यहाँ से दोबारा यहाँ आना ही नहीं। तो फिर अ, वो ऐसे ही चले गए और ये इतना झगड़ा-वगड़ा इतना सब हो रहा था, हमारे अपार्टमेंट में बाकी लोग भी बाहर निकल के देखने लग गए और जो हिंदू थे उन्होंने आके उनको डोनेट कर दिया जो भी उनको करना था। अ, बस बहुत गुस्सा आया सर, बहुत गुस्सा मतलब अब कोई चाहे दुनिया में कहीं कोई भी सिचुएशन हो, ये हर चीज़ में ना अपना कुछ ना कुछ लेके ही आएँगे।
हुँ, हुँ।
बिल्कुल अ अ, ह्यूमैनिटी मतलब ऐ ऐसा कुछ भी नहीं है सर। अ, मतलब मुझे बहुत बुरा लगा। अ, एक सेकंड इंसिडेंस बता दूँ मैं अ, एज़ अ स्टूडेंट मैं अ, वहाँ पढ़ाई कर रही थी इंडिया में।
जी। हुँ, हुँ।
तो अ, ऐसी जगह अ, इंजीनियरिंग में ऐसी जगह मत मतलब मेरा नंबर लग गया जहाँ पर कोई लड़की ही नहीं थी <laughs> पूरे पूरे कॉलेज में कोई लड़की नहीं थी। तो सर बहुत हाँ सर और हॉस्टल भी नहीं था, नया-नया कॉलेज शुरू हुआ था।
अच्छा, ओके।
अम, तो गर्ल्स हॉस्टल था, लड़कियाँ ही नहीं है तो वो क्या बनाएँगे?
हुँ, हुँ।
कोई फीमेल अ, लेक्चरर भी नहीं, कोई नहीं सर, बहुत स्ट्रगल किया मैंने।
हुँ, हुँ।
अ, तो वहाँ ना रूम माँगने के लिए अ, मतलब जैसे आपको तो रहना है ना फिर तो अ, रूम देने के लिए भी ना सर वो पूछते थे अ, आप जात क्या है, धर्म क्या है, ये वो।
हुँ, हुँ।
सर मतलब आप बताओ एक मतलब आप स्कूल पास आउट करते हो, आपको नहीं पता होता है कि ये सारी चीज़ें क्या है। और आप कहीं जा रहे हो, आपका मतलब है आप रेंट लो, आप हमें अ, मतलब आप रेंट लो और एक फैसिलिटी दो। तो सर ये मतलब इतना डीपली इतना रूटेड मतलब बच्चों के साथ भी किया जाता है। अ, हम क्या कहें सर, हम किस दुनिया में रह रहे हैं, हम क्या सीख रहे हैं, हम अपने आने वाली पीढ़ी के लिए हम क्या दे रहे हैं, हम क्या मतलब अ, समझ में नहीं आ रहा मुझे कि हम हमें डेवलप होना है या हमें पीछे-पीछे जाना है, हमें क्या करना है?
हुँ, हुँ।
और हम सिर्फ ब्लेम करते हैं कि हम पिछड़े हैं, हमारा देश ये, हम ये कर सकते हैं, हम वो कर सकते हैं।
हुँ।
कर सकते हैं सिर्फ बातों में कर सकते हैं सर, बाकी रियल में तो कुछ हो ही नहीं रहा है। बहुत बुरा लगता है सर।
हुँ, हुँ।
मतलब और और एक बात सर, जब भी मैं आपका स्ट्रीम है ना लाइव सुन क्योंकि मेरी इच्छा थी मैं आपसे लाइव बात करूँ। जब भी करती हूँ ना सर, रिकॉर्डेड जो होता है वो तो ठीक है, वो तो उसमें मुझे कोई इश्यू नहीं होता। हमेशा मेरा इंटरनेट कनेक्शन चला जाता है।
हुँ, हुँ।
वो बस सर्कल में घूमते रहता है, घूमते रहता है।
अच्छा।
मुझे ठीक है, अगर इंडिया में हो तो बात अलग है कि चलो आपको कोई कंट्रोल भी करे। सर यहाँ तक लोगों को तकलीफ है आपसे, मतलब <laughs> मुझे हँसी आती है।
<laughs>
तो ये यही सारी चीजें हैं सर, बस बाकी कोई खास बोलना नहीं था।
हुँ।
बट ये जो रिसेंट इंसिडेंट्स हुए हैं ना सर, मतलब बहुत दुख होता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
मतलब अपने लोगों के लिए कुछ करना है पर कर नहीं पाते हैं और ये धर्म के चक्कर में, चंदे के चक्कर में यहाँ वहाँ बस यहाँ ये फंसे रहते हैं।
हुँ, हुँ।
तो बस इतना ही बोलना था सर।
जी, जी। अ, काफ़ी आपने अच्छा कहा है रक्षिता जी और देखिए आपने कितनी अच्छी बात कही कि सब लोगों को ये हिंदू ही समझ लेते हैं और चंदा माँगते हैं। तो आप समझिए कि इनका मेन जो पर्पस है, वो चंदा लेना है और चंदा लेना हाँ, चंदा लेना है और मैंने इस पर स्ट्रीम की है कि भारत को कैसे इस इन लोगों ने कटोरा पकड़ाया हुआ है।
बस, बस।
ये लोग बताते हैं ना कि कौन चंदा माँगता है, कौन चंदा माँगता है। आप घूम लीजिए पूरा, आप हर जगह पाएँगे कि यही लोग चंदा माँगते हैं और इनकी कहानी सुनें। ये लोग सर मुड़ा के क्यों रहते हैं? ये बताएँगे कि इनके ऋषि-मुनि तो अ, बाल जूड़ा बना के रहते थे, ये सर मुड़ा के क्यों रहते हैं? सर मुड़ा के और एक छोटी-सी चुटिया भी लटका लेंगे। ये परंपरा तो बौद्धों में देखी गई सर मुड़ाने की और चुटिया लटकाने की जो परंपरा है, ये जो है चाइनीज़ जो लोग होते हैं, चाइनीज़ जो मॉन्क्स होते थे, वो करते थे।
तो ये लोग ऐसा क्यों करने लगे हैं? ये इनकी आप चीज़ें देखिए, इनको तो पूरा अपना बाल रखना चाहिए था अपने ऋषि-मुनियों की तरह। क्योंकि इनने अपनी जितनी किताबें हैं, जो इनने सीरियल बनाई है, उसमें सबको दिखाएँगे कि इनके ऋषि-मुनि अ, बाल बड़े-बड़े रखते थे, दाढ़ी रखते थे और ये खुद जो है बुद्धिस्टों की तरह सर मुड़ा के घूमते हैं। और बुद्ध को भी इन्होंने अपना अवतार बना लिया है, चंदा लेने के लिए, कि उनका भी कोई कस्टमर होगा तो भी मुझे चंदा दो। तो ये चंदा डकैती जो है ना, ये चीज़ हमें समझना पड़ेगा कि ये लोग पूरी तरह से है, कैसे ये लोग लूटना चाहते हैं। और दूसरा जो आपने बताया कि अ, जो जो आपने एडमिशन लिया था वहाँ पे एक सिंगल अ, लड़की अ, आपने पढ़ा तो इसके लिए मैं सैल्यूट करता हूँ आपकी ब्रेवनेस को कि आपने अ, वैसे समय में भी अ अ, एक सिंगल हो अ, एक सिंगल मतलब अ, फीमेल होके भी उस चीज़ पर आप आगे बढ़ीं। तो बिल्कुल आप आज आज आप जुड़ गईं ये बहुत अच्छी बात हुई कि आपने ये कम से कम बता दिया कि जहाँ पे हैं, वहाँ पे भी इंटरनेट कनेक्शन जो है इस तरह से शो होने लगता है जब जुड़ने का प्रयास करती हैं।
जी सर, ये तो मतलब अ, मैं अ, मतलब काफ़ी मैंने ऑब्जर्व भी किया।
तो
दू- अ, अ, मैं वैसे किसी लाइव स्ट्रीम में गई नहीं हूँ सर, इतना समय भी नहीं हो पाता है और टाइम डिफरेंस भी बहुत हो जाता है।
हुँ।
यहाँ पे दिन है, वहाँ रात है और अ, नहीं नहीं हो पाया।
हुँ।
लेकिन जब भी करने का कोशिश किया ना तो यही हुआ है कि या तो इंटरनेट नहीं मिलेगा अ, और दूसरों वाले में मिल जाता है। तो मुझे मतलब अ, काफ़ी मतलब अ, वो हुआ कि ये क्या है, यहाँ यहाँ तक लोगों को तकलीफ हो रही है।
हुँ, हुँ, हुँ।
<chuckles> मतलब हाँ, तकलीफ तो है सर।
<chuckles>
अभी आपने रिसेंटली वो तो सुना ही होगा यहाँ पे जो सिस्को कंपनी में एक एम्प्लॉयी के साथ में अ, डिस्क्रिमिनेशन जो हुआ है।
हुँ, हुँ।
अम, अभी उसका केस अभी भी चल ही रहा है वैसे।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो सर ये आकर मतलब सारी च- कहते हैं ना मतलब एक अम, एक कंसीडर ऐसा है कि इंडियन जब वहाँ से यहाँ आएँगे तो कुकर साथ में लेके आएँगे एक तो अ, मतलब ऐसे बेसिक सामान जो लाएँगे ऐसे 2-3 चीज़ें तो रहेगी, उसमें एक धर्म भी रहेगा वो मतलब वो स- वो रहता ही है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो वो यहाँ आने के बाद भी वही सब चीज़ें हैं सर और कोई डिफरेंस नहीं है। और यही जब अ, दूसरे देश वाले इनके साथ करें ना तो वो रेसिज़्म हो जाता है। वो अ, वो वो डिस्क्रिमिनेशन हो जाता है।
हुँ, अगर वो भारत में जी, भारत में ईसाइयों के लिए जी, भारत में ईसाई और मुस्लिम के लिए वही बात ये बुरी हो जाएगी और इनके लिए दूसरे देशों में हिंदुइज़्म बहुत सही हो जाएगा।
येस और यही ये जो दूस- हुँ, हुँ। या बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल, यही यही हो रहा है और जब वो उन लोगों को प्रमोशन नहीं देंगे या जो भी कुछ अ, मतलब उनसे थोड़ा अ, उम, ये अ, उनको उतना नहीं सामने लाया जाएगा। जो भी रीज़न हो सकता है, हो भी सकता है वो ट्रू भी हो या हो सकता है कि है ना, हम लोगों का लैंग्वेज भी एक डिफरेंट पड़ जाता है तो सारे लोगों को समझ में नहीं आता। तो वो उन लोगों को फ्रंट पे रखते हैं जो अ, कम्युनिकेशन में अच्छे हो। ये ये कुछ भी चीज़ रीज़न हो सकती है। अ, लेकिन डिस्क्रिमिनेशन के तौर पे ये लेंगे कि हम बाहर से आए इसलिए हमारे साथ ये वो ऐसा-वैसा। लेकिन जब वही वो अपने खुद के देश में अपने खुद के लोगों के साथ में करे तो वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं है।
वो वो उससे कोई मतलब नहीं है। जब अपने ऊपर होता है ना तभी तभी वो रियल में लगता है कि हाँ हमारे साथ भी इशू है। हम दूसरों के साथ करें तो उस कोई उनको प्रॉब्लम नहीं है। ये ये रियलिटी है।
हुँ, हुँ। जी, जी। तो काफ़ी अ, आप अच्छा लगा, आप आगे भी आएँ और ट्राई करते रहें और जब आप अ, जुड़ेंगे लोग आप लोग अपनी बातें रखेंगे तो बहुत-सी बातें अ, जाननी चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि सभी लोग अपनी बातें शेयर करें, कहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, नहीं हो रहा है, क्या चीज़ें चल रही हैं, बाहर में भी क्या चीज़ें ये लोग कर रहे हैं, क्या चीज़ें चल रही हैं, वो सबके सामने आना चाहिए क्योंकि मेनस्ट्रीम मीडिया कभी ये चीज़ें लाती नहीं है। और जब मेनस्ट्रीम मीडिया नहीं लाती है तो अपने लोगों के पास ना वो गैप हो जाता है। अपने लोग बहुत अ, बाउंडेड हैं, इनके पास उतनी अ, सबसे कनेक्टेड भी नहीं है, तो इस तरह के जो भी प्लेटफ़ॉर्म हैं, इनके माध्यम से उनको भी जानकारियाँ मिलती रहती है। तो आप आगे भी आती रहें रक्षिता जी और इस तरह से अपनी बातों को शेयर करते रहें। शुक्रिया आपका।
Thank you, thank you sir.
हुँ। अच्छा, इसके बाद से कौन आए हैं? अच्छा, अमित जी भी आए हैं, चलिए इनसे बातें करते हैं। और अमित जी क्या हाल-चाल है?
ठीक हूँ सर, नमस्ते, जय भीम आपको और सभी सुनने वालों को।
हुँ, हुँ। हुँ, नमस्ते, जय
सर वो फिफ्थ सेंचुरी वाली बात तो इतनी पुरानी है तो हो गई, आप तो कितने बार उसका सबूत भी दे दिए, मतलब <laughs> अभी भी वो बात चल रही, सुन के ही हंसी आती है मेरे को तो।
न हाँ, कुछ लोगों का दर्द है ना, कुछ लोगों को तो दर्द दर्द एक्चुअली 5th century की बात नहीं है, दर्द है कि बुद्ध का इतिहास ना सामने आ जाए, बुद्ध की कुछ उपलब्धियाँ ना दिख जाएँ, क्योंकि ऋषि-मुनि तो पुष्पक विमान बना लिए थे ना, पत्ता तोड़ते थे पेड़ों से, मुँह से फूँकते थे, उड़ता था। अब ये अमेरिका तक कैसे पहुँच गए, इस तरह की बातें आ जा रही है ना, तो बड़ी दिक्कत हो रही है। <chuckles> क्योंकि पुष्पक विमान तो पहुँचा नहीं।
दूसरा सर ये बात, हाँ नहीं पहुंचा।
<chuckles>
दूसरा सर ये बात भी कितने बार क्लियर हो गई है कि भाई आप जय भीम बोलने पे आ, आप तो कभी किसी को बोले ही नहीं हो कि जरूरी है बोलना, मतलब अब तो हास्यास्पद लगने लगी हैं सर मेरे को ये बातें।
हुँ।
और ये अक्सर ये हो रहा है कि कुछ अगर मिल नहीं रहा है तो लोग इसी तरह की बात करते हैं। लेकिन अ, सर अ, हालांकि अ, मैं यहाँ पे लाइव चैट में पूछा तो मुझे तो सारे ही दोस्तों ने बताया कि कोई किसी को किसी ने गाली नहीं दी, लेकिन फिर भी अगर कभी कोई किसी चैनल पे हमारे दोस्त अगर रहते हैं ना, तो हमारी जिम्मेदारी थोड़ी इसलिए बड़ी रहती है, थोड़ा सम्यक वाणी हमारी रहे,
<chuckles> हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ।
क्योंकि वो जरूरी है सर एक्चुअल में।
गाली-गलौज नहीं करनी है, गाली-गलौज जो है वो नहीं होनी चाहिए। आप बचें, इन चीज़ों से बचें। जवाब दीजिए, जवाब देने के लिए गाली नहीं ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
गा जवाब देने के लिए ना फैक्ट्स ज़रूरी होता है। स्ट्रॉन्ग बहुत ज़्यादा हाइली स्ट्रॉन्ग वर्ड्स ना यूज़ करके बल्कि फैक्ट्स से आप जवाब दीजिए।
हम्म।
मुँह उसी से बंद होता है।
दूसरी बात ये है सर कि अगर मतलब मैं अ, जितने मेरे साथी जो सुन रहे हैं जो अपने आप को एक्स ब्राह्मण बोलते हैं, तो भाई अगर <laughs> ब्राह्मणों को अगर कहीं भी उनकी निंदा की जा रही है तो उनको बिल्कुल भी इस बात का फर्क नहीं पड़ना चाहिए। आप हो ही नहीं तो आप वो निंदा को आप क्यों लोगे? वो बात ही खत्म हो गई आपके लिए।
हाँ, हाँ।
हाँ।
और वैसे भी ये चीज़ हमने पहले भी क्लियर कर दी है कि अ, हम लोग ब्राह्मण उन बंदों को मानते ही नहीं हैं जो रेशनल है, क्योंकि जो ब्राह्मण उसी को हम मानते हैं जो रेसिस्ट है ना।
हाँ। हम्म।
ब्राह्मण शब्द तो कॉन्स्टिट्यूशनल वर्ड है नहीं, वो तो रेसिस्ट वर्ड है ना। ब्राह्मण का मतलब सुपरमेसी है। ये किसी भी अर्थ में लीजिए, विद्वान भी अर्थ में हम लें तो भी तो सुपरमेसी को ही दिखा रहा है ना वो।
हम्म। जी। हम्म। सुप्रीमेसी है, जी जी।
हाँ, सुपरमेसी है, तो वो रेशियल रेशियल वर्ड है।
एग्जैक्टली। हम्म।
तो इसलिए अपने को ब्राह्मण कहना जो रे, जो रेशनल हैं वो छोड़िए इन चीज़ों को, वो रेशियल चीज़ें हैं। ब्राह्मण, शूद्र ये सब रेशियल वर्ड है। क्षत्रिय कहना, अपने को जो है किसी भी अ, कास्ट में पिरोकर सुपरमेसी को दिखाना, ये सारे रेशियल चीज़ें हैं।
हम्म।
तो
हम्म। सही बोले सर आप।
ठीक है। हम्म। अच्छा देखें और कोई आया हुआ है क्या इसमें? राइट थिंक आए हुए हैं। परशुराम जी, अच्छा राइट थिंक को पहले जोड़ते हैं। जी राइट थिंक बताएँ। अपनी माइक अनम्यूट करें।
जय जय भीम सर।
हाँ सर, जय भीम, जय भीम।
हाँ, हाँ, जय हिंद।
जी सर, मेरा कोई ऐसे ए, सवाल नहीं है, बस एक ठो जानकारी आपसे चाहिए था सर।
अच्छा, बोले, बोले।
जी, जैसे ए, जो देश का तो सब देश का नाम होता है अलग अलग, अपना भी बे- देश है इंडिया, भारत। तो सर भारत माता जो बोलते हैं सर, इसके बारे में थोड़ा हमको जानना था। इसे आप अ, जानकारी दिए होइएगा, लेकिन सर मुझे नहीं पता है, तो यही जानना था सर, जो अपना देश को भारत माता क्यों बोलते हैं सर?
हुँ, हुँ, बहुत अच्छा सवाल है। किसी भी देश को देखिए माता नहीं बोला जाता है, लेकिन हम लोगों की आदत है ना कि आप सामने वाले को कैसे उससे अपना काम निकलवाना चाहते हैं, ये बात समझिएगा। तो उसके लिए ज़रूरी है ना कि धर्म में उसको पिरो दीजिए। सबसे पहला काम ये करिए कि उसको ना किसी चीज़ में, जैसे बैल होता है तो उसको, या घोड़ा होता है तो उसको आप कंट्रोल करने के लिए उसके नाक में नकेल डालते हैं ना, एक लगाते हैं, फिर उसके हाथ में पकड़े रहते हैं।
जी।
तो ये ना नकेल है कि पब्लिक को एक नकेल डाल दीजिए धर्म का। अब उस धर्म में जब फंस जाएगी ना तो आसानी से उसको हाँक दीजिए कि ये जो धर्म जो तुम फॉलो कर रहे हो इसकी जानकारी सिर्फ मुझे ही है। तो वो घूम फिर के आप ही के पास आएगा, अपने बच्चे का नाम भी आप ही से रखवाएगा, अपनी बेटी का शादी भी आप ही से पूछ के करवाएगा, आपसे मंत्र पढ़वा के करवाएगा, कोई मरेगा तो क्रियाक्रम भी आपसे करवाएगा, पूरा नकेल ही उसी के पास आ जाएगा।
तो ये कंट्रोल करने की चीज़ है। तो भारत माता जो है ना, इसी कड़ी में से एक पहलू है कि आप हर चीज़ को आप दिखाइए कि भैया ये हमारी माता है। अपनी माता को माता कहना मत सिखाइए, लेकिन ये ज़रूर बता दीजिए कि भारत जो है हमारी माता है। तो भारत जब माता है तो क्यों ये कॉन्सेप्ट आया था? ये कॉन्सेप्ट आया था जब भारत पाकिस्तान हुआ था तब। जब भारत पाकिस्तान हुआ ना तभी एक चीज़ उ- उकेरा गया, नहीं तो इन लोगों को तो दिक्कत थी, परछाई से भी दिक्कत थी ना, पानी पीने से भी दिक्कत थी। जब एक ही माता की सब संतान हैं तो पानी कैसे अलग-अलग पीते थे?
जी।
पानी पीने पे क्यों रोक थी? खाने पे क्यों रोक थी? घी खाने पे क्यों रोक थी? तो ये कांसेप्ट लाया गया एक द्वेष को भड़काने के लिए कि दूसरे से नफ़रत सिखाने के लिए।
जी जी।
ये हमारी माता हो गई, हम सब इसकी संतान हो गए, भले हैं कि नहीं हैं, लेकिन ये एक वर्चुअल क्रिएशन खड़ा किया गया कि अब तुमको किसी दूसरे से नफ़रत करना है। समझिएगा आप किससे नफ़रत करना है ये आप समझिए ये ये बात को, कि किसी दूसरे से तुम्हें नफ़रत करना है तो अब ये ह तुम्हारी माता हो गई।
जी जी। जी बिल्कुल।
भैया जब माता हो गई तो भेदभाव क्यों है? तुम भाई हो, हम भी भाई हैं, तो फिर हम लोगों में आपस में भेदभाव क्यों है? सुप्रीमेसी कैसे है? डिस्क्रिमिनेशन कैसे है? सवाल तो ये खड़ा करना चाहिए पब्लिक का। तो पब्लिक एग्ज़ैक्टली वो सवाल ही नहीं खड़ा करती है। भा वो कहेगा 5 चीज़ है, वो ये भी तो कह सकता है कि प्यारे देश भारत की जय, नहीं भारत माता की जय। अरे जब उसको तुम माता बोल रहे हो तो तुम हमारे भाई ही तो हुए, तो भाई हुए तो डिस्क्रिमिनेशन कैसा? ये सवाल किसी पब्लिक ने नहीं खड़ा किया है। ये किस लिए इसीलिए नहीं खड़ा किया वो क्योंकि वो जो नत्थी है ना, जो नकेल डाली है धर्म की, उसमें फँस जाता है तो मुँह ही नहीं खोल पाता है।
जी जी सर।
वही कहेगा जो सामने वाला उसको पिरोएगा वही करेगा, सवाल खड़े करने की जो बातें हैं वो चीज़ तो गायब है। तभी तो दिक्कत है ना हम लोगों से या रैशनल जो लोग सवाल खड़े कर रहे हैं उनसे क्यों दिक्कत है? कि यार ये तो सवाल खड़े करना सिखा दे रहे हैं।
जी सर, जैसे अभी देखे अभी इलेक्शन हुआ यूपी में, उत्तर अ, पंजाब में, बाकी सब जगह पे ये सब नेता लोग हैं जो भी जिनका सीट आया है सब Bharat माता भारत माता।
देखिए right right thing right thing right thing polit no political no political.
नहीं सर, वो जो नाम नहीं ले रहे हैं किसी का, मतलब एक ठो जैसे ये लोग इतना पढ़े लिखे हैं फिर भी ये लोगों को तो ये लोग को थोड़ा जनता को ये चीज बताना चाहिए, लेकिन ये लोग तो खुद इतना जोर जोर से चिल्ला के भारत माता की जय, भारत माता की जय
हुँ।
देश के नेता पढ़े लिखे होते तो ये हाल होता क्या सर देश का?
मतलब करते हैं।
<laughs>
ये तो दुर्भाग्य है हमारा।
हुँ।
जी जी, वो तो है। सर बहुत दिनों से ये सवाल मन में घूम रहा था कि बाकी इतना सारा देश है ना कोई मेल ना कोई फीमेल नाम जोड़ करके अपने देश का नाम बोलता है, सिर्फ भारत के लोग ही भारत माता भारत माता की जय बोलता है, ऐसा कि, क्या कारण है सर? ये नहीं मालूम था सर।
नहीं, ठीक है ना, ये तो ये तो बड़ी अच्छी बात है कि वो कहे भारत माता की, लेकिन साथ में एक और सवाल कहे ना, एक सवाल और पूछे कि जब वो भाई है तो नहीं वो माता है तो हम लोग बेटे उसके कौन हैं? ये भी तो पूछे ना। उसके बेटे कौन हैं? जब बेटे हैं तो फिर भेदभाव कैसा है? फिर सुप्रीमेसी कैसे आ रही है? अब पिता कौन है? ये सवाल भी तो खड़ा करना पड़ेगा ना।
जी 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 सर।
हाँ, तो वही चीज़ है कि जब कोई कुछ कहे ना तो हम हमारे में क्या दिक्कत है, लोगों में क्या दिक्कत है कि वो एक शब्द छोड़ता है और हम लोग उस पर प्रश्न नहीं खड़े करते हैं। ठीक है ना?
जी जी।
हमें प्रश्न खड़ा करना सीखना होगा और सिखाना भी होगा। तो बस उसी से सारा प्रॉब्लम ख- खत्म हो जाएगा।
जी एक तो चीज और जानना जैसे कि बाकी और अ, धर्म पे तो अ, मतलब सारा आप जानकारी इतना अच्छा से देते ही हैं और जितना देवी देवता है सबके बारे में बताते ही हैं तो हम लोग को पूरा क्लियर ही हो गया हुआ है, ऐसा कोई कंफ्यूजन नहीं है।
हुँ।
सर हम बिहार से हैं तो अ, वो जानना है कि जैसे हम लोग के बिहार में अ, वो गांव से बाहर एक देवी का पूजा होता है जिसे सातों बहनी कहते हैं, महारानी सातों बहनी ऐसा नाम करके है। तो सर उसके बारे में कुछ है पता क्या आपको कि उसको क्यों लोग मानते हैं, पूजा करते हैं?
किसकी? किसकी?
बिहार बिहार में जी सर हम बिहार से हैं तो बिहार अ, बाकी इतने सारे जो देवी देवता हैं सबके बारे में तो आप अच्छी तरह से जानकारी दे दिए सब, तो हम लोग समझते हैं। लेकिन हम लोग के बिहार में वो सातों बहनी ए, महारानी करके ए, नाम करके बोलते हैं, गांव के साइड में बाहर में ए, लोग पूजा करते हैं। तो उसके बारे में कुछ जानते हैं क्या सर आप, कि वो कैसे शुरू हुआ, कैसे कहाँ से आया सर?
नहीं। उम, इस पर ना बहुत सारे स्कॉलर ने ना रिसर्च की है, जो छोटे-छोटे देवी-देवता हैं या जो अ, गाँव में एक बरहन बाबा होते हैं, एक काली माई होती है, एक जो तरह-तरह के ये होते हैं, इस पर ना बहुत अच्छा रिसर्च किया है बहुत सारे लड़कों ने।
जी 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 सर हाँ।
ये सब रिसर्च स्कॉलर हैं हिस्ट्री के, तो इन्होंने प्रकाशित की है कि कुछ समय पहले ए, जो जो गाँव थे, बाउंड्री तो होती नहीं थी गाँवों में, तो जंगल से जो आ जाते थे वो अ, बाघ और भालू आ जाते थे अ, गाँवों में। तो उस समय सबसे बड़ी ये समस्या थी ना कि जो इन्वेडर्स होते थे, लूटने वाले, वो तो एक समस्या होते ही होते थे। अ, ये जो बाघ और जो इनकी प्रजातियाँ होती थी चीता वगैरह की, ये सब भी ना जंगल से आसानी से चले आते थे गाँवों में। गाँव के आके बच्चों को या पालतू जो जीव-जंतु होते थे, उनको मार देते थे। तो गाँव की सुरक्षा के लिए हमेशा ही रात में कुछ लोग ना जागते थे। जो बाउंड्री होती थी गाँव की, खुला रहता था चारों बगल से, तो लोग प्रयास करते थे कि कुछ हल्का-फुल्का बाड़ा लगा दें अ, कुछ लोग रात में जाग के पहरेदारी करते थे कि कोई आएगा हिंसक जीव तो उसको मारेंगे।
जी।
तो उसमें उन लोगों ने बताया था कि बरहन नाम का कोई व्यक्ति बहुत बहादुर था, उसने अकेले कई-कई अ, उसको अ, चित्तलों को और कई-कई अ अ, चिताओं को मारा था।
जी
तो कभी किसी लड़ाई में वो मारा गया, तो उसकी खोज में जो है कई लोग गए थे, तो फिर उसका नाम उसको अमर कर दिया गया कि उनके जैसा कोई नहीं था, उनको बाबा बना दिया गया कि अब प्रेरणा दी गई कि ये गाँव के बरहन बाबा हैं, इनके उससे बहुत लोगों की जान बची है। उसी तरह से कोई काली माई इस तरह की चीज़ें अ, दी मतलब अलग-अलग चीज़ों से प्रसिद्ध कराया गया। ये देवी-देवता नहीं थे, ये लोग उन्हीं चीज़ों के प्रतीक थे। बाद में जो ब्राह्मणिकल सोसाइटी ने क्या किया, इन इनकी मंदिर मूर्ति बना के इनके नाम पर पूजा करना शुरू करवा दिया, पैसे लेना शुरू कर दिया।
उसको जो है इनकी कहानियों को ही अंधविश्वास में तब्दील करके पेट का धंधा बना दिया। तो ऐसी ना बहुत सी जो आप समझिए कि रिसर्च करते हैं लड़के, वो इन छोटी-छोटी कहानियाँ जो गाँव में व्याप्त है। गाँव के लोग बहुत बुरे ढंग से फँसे होते हैं। आज भी शादी-विवाह करेंगे ना, तो ज़रूर जाएँगे वहाँ पे अपना कुछ सामान पूजा-पाठ करने, कुछ चढ़ावा चढ़ाने ज़रूर जाते हैं गाँव के लोग।
जी जी हाँ, वो तो वही होता है सर।
तो हाँ, तो इसके पीछे यही छोटी-छोटी कहानियाँ होती हैं। ये कोई देव देवी-देवता नहीं होते हैं स्पेशल ऊपर वाले, आसमानी नहीं है। भारत के लोग आसमानी नहीं है, बस याद रखिए। भारत की कहानियों को आसमानी ब्राह्मणिकल सोसाइटी ने बना दिया है कि ऊपर कोई इंद्र-फिंद्र रहता था।
जी।
ये सब लोग ज़मीनी लोग थे यहाँ के। ठीक है, ओके, ओके।
अच्छा सर। जी सर, आप थैंक यू सर।
अच्छा, अर्चना जी, आप लिख रही हैं कि मैं जुड़ नहीं पा रही हूँ। मैं ना कुछ लोगों को खाली कर देता हूँ। कुछ साथियों लोग आप लोग कुछ खाली कर दीजिए, आने दीजिए। आ जाइए अर्चना जी, फिर से ट्राई कीजिए, मैं लिंक शेयर कर देता हूँ। अच्छा, अच्छा, कुछ साथियों मैं एक दो लोगों को ना थोड़ा सा हटा देता हूँ ताकि आ जाए।
सर वो शायद ये लिख रही हैं कि आसपास परिवार के अन्य सदस्य हैं तो बात नहीं कर पाएँगी वो, शायद ऐसा लिख रही है वो।
अच्छा, ओके, ओके, तो ठीक है। अच्छा, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। चलिए, आज, आज तो डोगा जी भी आए हैं, चलिए इनसे भी बातें करते हैं। और डोगा जी क्या हाल चाल है?
जी बढ़िया एसजे सर, कैसे हैं आप?
हम्म, ठीक है, ठीक है।
जी अमित जी नमस्कार, आप दोनों को ही जय भीम।
हाँ जी, हाँ जी, नमस्कार, जय भीम आपको भी डोगा जी।
हम्म, जय भीम, जय।
जी अ, जी एसजे सर, आज का जो ये टॉपिक था, अ, मतलब ह्वेनसांग का, अ, अ, सर सॉरी, मतलब मैं शुरू से या फिर यो देख नहीं पाया, आप शायद मतलब मे बी शायद आपने डिस्कस या फिर यो कर दिया था सर।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जनरली हम लोग बुक्स में या फिर यो जितना भी वो थोड़ा बहुत मतलब वो वो ह्वेनसांग का टाइम का जो वो पढ़ते हैं कि ह्वेनसांग के जो अ, ये टीचर थे शीलभद्र थे, शीलभद्र एक मतलब जैसे से फॉर एग्जांपल बोलते हैं ब्राह्मण फैमिली से थे, फिर जाके वो नालंदा में जाके बुद्धिस्ट हुए एंड वो स्कॉलर बने, बुद्धिस्ट स्कॉलर बने।
हम्म, हम्म। हम्म।
और उस समय के नालंदा में मतलब अ, बोला जाता है कि ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड जितने भी स्टूडेंट्स या फिर स्कॉलर्स थे वो मोस्टली बुद्धिस्ट स्कॉलर्स या फिर ये वो, और वो हर टाइप के फिलोसफीज या फिर इन सब में उनका अ, उस टाइप में मतलब जिसको बोलते हैं ना कि डिस्कशन या फिर ए, ए, एक स्कूल ऑफ थॉट को दूसरे स्कूल ऑफ थॉट के साथ डिबेट्स या फिर ये वो जो उस टाइम के नालंदा में बहुत कॉमन या फिर ये वो समझा जाता था। एक चीज जो ह्वेनसांग के बारे में बताई जाती है कि ह्यू, मतलब ह्वेनसांग अपने नालंदा के टाइम में सांख्य और वैशेषिका ये दो स्कूल्स के मतलब जिसको बोलते हैं कि बहुत ही स्ट्रिक्ट मतलब स्ट्रिक्ट क्रिटिसिज्म या फिर यो मतलब करते थे, मतलब उनका वो ये दो स्कूल ऑफ थॉट्स में बहुत ही ज्यादा डिबेट्स या फिर ये होता था। सर तो क्या मैं मान लूं कि उस समय मतलब ये सांख्य या फिर ये जो था जो मे बी शायद महायाना बुद्धिज्म का भी पार्ट हो सकता है, क्योंकि लेट्स फेस it मतलब जिस टाइम ह्यूमन ह्यूएनसांग आए थे उस समय बुद्धिज्म जो मतलब जो ओरिजिनल जो बुद्धा के टाइम में जो बुद्धिज्म बुद्धा के टाइम में जो टीचिंग्स थी वो तो फॉलो या फिर ये वो नहीं हुई, बहुत सारी एलिमेंट्स उसमें जुड़ गई या फिर ये वो। तो इसमें आप थोड़ा सा अगर आ, मतलब क्लियर आउट कर सकें कि सांख्य या फिर वैशेषिका उसको वो लोग जैसे आज के डेट में जो प्रेजेंट डे जो ये हिंदुइज्म में ये लोग बोलते हैं कि नो ये, ये हिंदू स्कूल ऑफ थॉट्स थे या फिर ये थे, तो क्या मैं इसको मान लूं कि ये महायाना बुद्धिज्म के वन ऑफ द थॉट्स थे जिसको शायद हिंदुइज्म ने अपने हिसाब से मॉडिफाई या फिर ये वो कर लिया था?
हुँ, हुँ।
मतलब
देखिए, एक एक चीज़ आप ये बात समझिए कि पहले सबसे पहले आपने कहा ना कि शीलभद्र जो हैं वो ह्वेनसांग के वो थे, गुरु थे और वो एक ब्राह्मीण हाँ, ब्राह्मीण कास्ट से थे, आपने ये कहा।
गुरु थे। हम्म।
फिर वो नालंदा में जाके अ, मॉन्क बने, बुद्धिस्ट वो बन गए। इस चीज़ को थोड़ा समझने की ज़रूरत है।
जी।
यहाँ पे ब्राह्मण्स जो है ना जब इनके आप नोट्स पढ़ेंगे तो वहाँ पे ब्राह्मण्स कोई कास्ट नहीं है आज की तरह। अगर आज की तरह कोई कास्ट हो हाँ, आज की तरह कोई कास्ट होती तो शीलभद्र जो है ना उनके साथ नाम जुड़ा होता।
एब्सोल्युटली।
अ, कुछ शीलभद्र दुबे, शीलभद्र चौबे, शीलभद्र दीक्षित या शीलभद्र इस तरह कुछ ना कुछ ज़रूर जुड़ा होता।
जी जी जी।
लेकिन वहाँ आप देखेंगे कि इस तरह का भद्र वगैरह इस तरह का जो नाम है ये नॉर्मली बौद्ध अ, जो कोई भी अ, बुद्धिस्ट हो, कोई भी हो, इन लोगों के भी नाम होते थे, सबके नाम होते थे, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। मेबी ये बमन को इंडिकेट कर रहे हों कि वो बमन थे।
हम्म।
ठीक है ना?
हम्म। हम्म।
ब्राह्मण जो है यहाँ पे कहीं भी जो कास्ट ये लोग लिख देते हैं, कौन लिखता है ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, कौन लिखता है हर चीज़ को। जब भी आप देखिएगा आर्यभट्ट की बात होगी तो वो तुरंत साइड में लगा देगा कि वो ब्राह्मण कास्ट के थे।
हाँ, ब्राह्मण स्कॉलर थे। हाँ।
हाँ, चा चाणक्य को खड़ा कर देगा, कह देगा ब्राह्मण कास्ट के थे। तो पूरा जो ये लोग खड़े करते हैं ना, एक नैरेटिव इन लोगों ने जनरेट कर द, कर दिया है कि इतिहास में किसी को गुरु दिखाना हो तो तुरंत उसके पीछे ना एक ब्राह्मण जोड़ दो कि ब्राह्मण कास्ट के थे, बाद में बुद्धिस्ट बन गए। आप ये सोचिए कि ज-, वो, वो बंदा जो है ब्राह्मण है और गुरु भी है, उसी समय बुद्धिस्ट भी बनता है।
जी।
मतलब कोई ऐसा बंदा नहीं था जो पीढ़ी दर पीढ़ी उसके पिताजी जो है बुद्ध के समय में ही बुद्धिस्ट बने हो, वो पीढ़ी दर पीढ़ी आया हो, ऐसा कोई नहीं था। हर बंदा जो है गुरु भी होता है और पहले ब्राह्मण होता है, देन फिर बुद्धिस्ट बनता है उसी समय में अपने जीवन में। तो ये बड़ा एक नैरेटिव सेट किया गया है जो हमको पहचानने की जरूरत है। दूसरी चीज की ये अपने नोट्स में हीनयानियों को ब्राह्मण कहते हैं।
हम्म।
कहीं-कहीं पे महायानियों को ब्राह्मण कहते हैं, कहीं पे जैनियों को भी ब्राह्मण कहते हैं। तो ब्राह्मण जो है वो कोई कास्ट नहीं है। ये चीज़ इनके नोट्स पूरा जब पढ़ेंगे, आप देखिएगा एक बार, शुरू का 1 डेढ़ घंटा मैंने कुछ पॉइंट्स आज दिखाए हैं जो आप देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे ये लोग भ्रामक प्रचार फैलाए हुए हैं।
जी जी।
अच्छा, वो जो आपने एक और प्रश्न खड़ा किया कि अ, सांख्य दर्शन का और ये चीज़ की जो पढ़ाई होती थी।
वैशेषिक।
हाँ, वैशिका।
हम्म।
ये आप सोचिए पिछले जब 1000 डेढ़ हज़ार साल से अगर कोई यूनिवर्सिटीज़ चल रही हो, तो वहाँ पे कितने ज़्यादा सब्जेक्ट डेवलप किए जा सकते हैं। आप उम्मीद कर सकते हैं?
वो एब्सोल्युटली उसका तो कोई अंत नहीं है। मतलब ये तो डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स है अलग अलग आदमी का अलग अलग एक स्कूल ऑफ थॉट उसने डेवलप किया होगा या फिर ये मतलब इसका तो कोई अंत नहीं है।
हाँ। हाँ। या हुँ। अच्छा, आप देखिए कि जब अ, उस जो फाहियान है 5th century में वो बोलता है कि 18 तरह के विनय पीठिका अ, नालंदा में उसके समय में 499 ईस 399 ईस्वी मतलब फोर्थ फोर्थ अ, 400 के करीब में, ईस्वी के करीब में। उस समय ये अ, 16 नहीं 18 तरह की विनय पिटिका ये लोग डेवलप कर चुके थे। ये सिर्फ विनय पिटक पढ़ रहा था, बाकी फिलॉसफी नहीं पढ़ रहा था। इसका मतलब ये है कि ये लोग अपने किसी भी जो फिलॉसफी थी ना, उसके डिफरेंट पर्सपेक्टिव में भी यकीन करते थे।
हाँ।
लकीर के फकीर नहीं थे कि ये कुरान है तो इसी यही लकीर पीट देंगे हम, ये कोई एक ग्रंथ है इसकी लकीर ही हम पीट देंगे, नहीं। उसमें भी ये डिफरेंट वैरायटी पर यकीन रखते थे कि इसमें भी हम क्या अदर पॉसिबिलिटीज हो सकती है। अच्छा, पहली दूसरी सदी में जो इनका ये आता है शून्यवाद, सौत्रांतिक और विज्ञानवाद, ये ये जो ब्रांचेज इनकी तरह-तरह की आती हैं, तो शून्यवाद ही तो आगे चल के इनका जो वेदांतियों का जो चोरी है, शून्यवाद से ही तो ये चोरी करते हैं ना।
जी जी।
करते हैं।
हाँ।
अच्छा, स सांख्य दर्शन को भी नास्तिक दर्शन माना गया है।
हम्म।
सांख्य दर्शन जो है प्रॉपर नास्तिक है।
हाँ।
तो सांख्य दर्शन ऑफ कोर्स होगा, ऑफ कोर्स 7th 8th century में बनाया गया होगा। डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात ने अपनी किताब में एक जगह यह मेंशन किया है कि सांख्य दर्शन को अ, इन लोगों ने जो बचाने के कि हम इसको बचाए हैं, के चक्कर में उसको वेदों का समर्थक बना लिया। मतलब आप समझ रहे हैं?
मतलब ओरिजिनल वेद का वो पार्ट या फिर ये नहीं था।
मतलब कि अ
वैसे सांख्य तो एज अ होल ही नहीं था because वेद हाँ हाँ।
हाँ, रीराइट रीराइट करना। ईश्वर को तो मानता नहीं है वो, ईश्वर को नहीं मानता।
जी।
तो उस उसको रीराइट करने के चक्कर में क्योंकि अ, 9वीं 10वीं सदी के बाद से भी हज़ार डेढ़ हज़ार साल का तो गैप है ना। तो हज़ार डेढ़ हज़ार साल में आपने बार-बार लिखा होगा, तो लिखते समय आप लोगों की विचारधारा क्या थी?
हाँ।
बार-बार रिटर्न कर रहे हैं, जब आप बुद्ध को विष्णु का अवतार घोषित कर रहे हैं, तो उनके फिलॉसफी की कोई किताब आप रिटर्न करेंगे तो किस फॉर्म में रिटर्न करेंगे?
उसका तो ब्राह्मणीकरण आप आसानी से कर देंगे, कह देंगे कि फिर ये मेरा ही है।
हम्म।
तो ये काम खूब हुआ है, इसीलिए तो आज जितना भी चीज़ जो दिख रहा है, ये डिस्टॉर्टेड वर्ज़न है बुद्धिज़्म का। तभी तो कहा जा रहा है ना, कि इसको बचाने के चक्कर में या उसको कुछ चीज़ें अ, रखने के चक्कर में या उसका ब्राह्मणीकरण करके अपने रूप देने के चक्कर में इन लोगों ने इस तरह से बना लिया।
एब्सोल्युटली।
बाकी चीज़ें जलवा दी और इनकी भाषा भी गायब करवा दी, इनकी लिपि भी गायब करवा दी गई। नई भाषा, नई चीज़ें पकड़ ली इन लोगों ने, लिपि भी नई पकड़ ली, पढ़ने भी नहीं दिया, नई चीज़ को पढ़ने नहीं दिया, संस्कृत नहीं पढ़ने दिया, देवनागरी भी नहीं पढ़ने दी, बस।
हम्म।
तो ये चीज़ है।
अच्छा, और एक चीज।
अच्छा अ, डोगा जी डो डोगा जी एक पॉइंट और बता दूँ मैं, पूरा ह्वेनसांग के नोट्स आप पढ़िएगा, जहाँ-जहाँ पे ये देव शब्द का इस्तेमाल करेगा कि देव मंदिर थे, वो देव मंदिर ये महायानियों के लिए इस्तेमाल किया है।
जी जी जी, हाँ बोलिए। जी। हम्म।
याद रखिएगा, ये देव मंदिर जब कहेगा ना, तो वो समझिए कि महायानियों के लिए अ, देव मतलब बुद्ध के लिए इस्तेमाल कर रहा है। अ, उसी के बगल में इस्तेमाल करेगा कि हीयानी थे। हीयानी जो है देव मंदिर नहीं बनवाते थे, बुद्ध का टेंपल नहीं बनवाते थे, विरोधी थे।
हम्म, हीनायन, जो जिसको हीनायन बोलते हैं, हीनायन वाले या फिर हाँ।
दोनों में हाँ, हीनायान हाँ, हाँ, हाँ। अ, दोनों का डिबेट भी दिखाया है, कि ये दोनों एक-दूसरे से डिबेट करते थे, लड़ाई-वड़ाई की बात नहीं दिखाएगा, हिंसा की बात नहीं, डिबेट दिखाएगा, एक-दूसरे को हराने की, एक-दूसरे के शास्त्र को ह हराने की।
हाँ।
इसका ये लोग मिसकोट करके जहाँ देव मंदिर आएगा महायान का, उसको हिंदू दिखाने का प्रयास किए हैं ये लोग। तो इस तरह से ह्वेनसांग के बारे में बहुत गलत चीज़ें प्रचारित की गई हैं, उसके नोट्स से निकाल कर कि इनका हिंदुइज़्म उस समय था, ठीक है ना? इस तरह से इन लोगों ने मिसकोट किया है।
सर एक क्वेश्चन मेरा भी है थोड़ा सा ये पॉइंट से हट के, लेकिन मैं पूछना चाहता था आपसे, मैं सोचा बाद में कभी मैसेज में पूछूँगा।
जी, जी।
सर ये अ, भगवान शंकर का ओरिजिन के बारे में मैं पढ़ रहा था, तो क्या मैं उनका ओरिजिन ओसीओ से कनेक्ट कर सकता हूँ सर? ओ एस ई ओ जो है, कर सकता हूँ ना सर मैं?
हाँ, हाँ, बिल्कुल। हाँ, हाँ, हाँ।
हम्म।
बिल्कुल, बिल्कुल, वही है वही है।
हम्म। तो मतलब वो डायरेक्शन में ठीक जा रहा हूँ यानी।
वही है। हाँ, हाँ, आया उधर से ही है, उधर से जो लाया वो आके बुद्धिस्ट बना।
हाँ, अ, कुषाण एम्पायर के बाद में, हाँ।
हाँ, हाँ। तो वो आके यहाँ बुद्धिस्ट बना और अपने गॉड को बोधिसत्व बना लिया।
हाँ।
ये बात ध्यान दीजिएगा।
हाँ।
वो अपने बात अपने को बोधिसत्व बना लिया और वो जो उसका बोधिसत्व है, जो त्रिशूल लेके खड़ा है, जो तलवार लेकर खड़ा है, उसके बारे में ह्वेनसांग ने लिखा है कि यहाँ पे जो बोधिसत्व हैं, वो लोग अपने दुश्मन से थोड़ा अलग बिहेवियर रखते हैं, बुद्ध की तरह नहीं है।
हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म। हम्म।
बुद्ध जो है एक्ज़ैक्टली दुश्मन से भी प्रेम भाव रखते हैं।
हम्म। हम्म।
तो हथियार वाली जो
और वो हिंस्र थे।
हम्म।
हिंस्र थे।
हाँ, हाँ, जो ह
हाँ।
हम्म।
हाँ, तो हथियार वाली जितनी चीज़ें हैं ना, ये सब जो कुषाण और ये जो बाहर से आए हैं, इन सब की देन है, लेकिन आके बोधिसत्व ही बनाए, तभी तो कहा जाता है ना, इनके देवी-देवता जितने हैं, ये बुद्ध मार्ग से चोरी का माल है, तभी कहा जाता है।
हम्म। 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 हाँ मतलब अ, अ, मगर जो इनिशियल डायरेक्शन है मैं ठीक पकड़ रहा हूँ ना सर, उसी से।
हाँ, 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 हाँ। हाँ, हाँ, ठीक है, बिल्कुल सही है।
हम्म, ठीक है सर जी।
सर तो फिर ये ये तब ये स्टोरीज के फिर बाद में ऐड हुई, जैसे विज्ञान भैरव तंत्र को ये लोग शैविज्म, वो कश्मीरी शैविज्म के साथ जोड़ देते हैं। बट मैं, मैं, मैं ये जानता हूँ चलिए ठीक है, वो बहुत बाद का जनरेशन है, मतलब तकरीबन 600-700 साल का गैप या फिर ये आ जाएगा जो मतलब बोलते हैं कि
विज्ञान भैरव तंत्र में ना डोगा जी ध्यान की जितनी विधियां दी गई है ना, ठीक है, वो सारी की सारी अगर आप उसको गौर करोगे ना तो अ, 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 बौद्ध लोगों का जो ध्यान की विधि है ना विपस्सना, उसी से ही चोरी की गई है।
हम्म
विपस्सना ने फाउंडेशन बनाया है, ठीक है, ध्यान का।
ओके
विज्ञान भैरव तंत्र में एक्चुअल में 112 ध्यान की विधियां दी गई है, वो सारी की सारी का फाउंडेशन विपस्सना ही है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल सकता हूँ ये बात को।
आई सी
हुँ, हुँ, हुँ। देखिए एक चीज़ डोगा जी एक चीज़ आप समझ जाइए कि भारत में जो कुछ भी खोजा गया है, जो कुछ अ, देखिए बुद्ध मार्ग इतनी कम संख्या में होने पर, बिना किसी लाग-लपेट के होने पे भी इतनी फाइट और वैश्विक मान्यता क्यों प्राप्त किए हुए है? इसका कारण सिर्फ़ यही है ना क्योंकि इसकी चीज़ें ना अंग्रेज़ों ने जो चीज़ें लिख ली हैं, पकड़ ली हैं, वो अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल लेवल पे सत्यापित हैं। भारत के लोगों को बस नहीं पता है। इसीलिए ये इतनी चीज़ें हाँ, इसीलिए इतनी फाइट कर पा रहा है, नहीं तो आप देखिए किसी दूसरे देश में देखिए, वो
आई सी
सर विपस्सना गायब हो गई थी देश से।
अपने उनके जो अल्पसंख्यक हैं हाँ, उनके जो अल्पसंख्यक हैं अ, उनके जो अल्पसंख्यक हैं, उनकी चीज़ों को देखिए कैसे अ, ये लोग गायब कर देते हैं, जो बहुसंख्यक होगा, किसी भी देश में देख लीजिए।
हाँ विपश्यना हो गई थी।
भारत में ये इतना फैक्चुअल चीज़ है कि इसको ये लोग नहीं कर सकते हैं, इंटरनेशनली ये सत्यापित चीज़ें हैं। और एक सबूत थोड़े है, ज़मीन खोदने पर वही सबूत ही सबूत मिल रहा है, चाह के भी नहीं रोक सकते हैं।
सर अ, सर वही चीज मेरा वो अमित जी से उस दिन बात हो रहा था कि अ, अमित जी आप बताइए तो कि वो वो मुंडेश्वरी टेम्पल जो मतलब सिक्स सेंचुरी में डेट किया जाता है, तो वो तो मतलब अ, बत- अ, ये देवी का मंदिर या फिर इस तरह से बोलते हैं। तो मतलब डोगा जी आपको पता है मतलब आपने उसका उस मंदिर का वो जो मूर्ति है वो देखा है? फिर उन्होंने मेरे को मूर्ति का तस्वीर दिखाया।
वो तो साइंस जर्नी सर बताए थे मेरे को। हाँ मैं तो इनको
हाँ
वो वो
दिखाया। हाँ
अ, फिर मेरे को उन्होंने मूर्ति का देखा है।
मैंने
जी जी जी।
2 साल पहले 2 साल पहले मैंने वीडियो बनाई थी, वीडियो 74 अ, 76 उसमें मैंने दिखाया था पूरे। सारे मंदिरों को खोज-खोज कर दिखाया था कि किन-किन मंदिरों को इन लोगों ने देवी-देवता बना रखा है और गुप्त वंश का बताते हैं ये, वो सारे बुद्ध की मूर्ति हैं।
नहीं मेरे को याद है सर, हाँ वो आपने एक वीडियो बनाया है, लेकिन आपने एक्चुअल में कमेंट में अ, इशारा कर दिया था उस दिन मेरे को।
इधर भी हाँ, इधर भी बताया था।
हाँ तो वो तुरंत जैसे ही मैं खोजा तो वो वैसे ही है।
हुँ, हुँ।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो इन्होंने मेरे को मूर्ति दिखाया कि अब देख के तो एकदम वो बुद्धा लग रहा था कि आपने उसके ऊपर मतलब ये क्या बोलते हैं आँख को पेंट करके वो मतलब आँख खुला कर दिया और आपने उसको साड़ी पहना दिया और उसने अपने मुंडेश्वरी मंदिर या फिर वो बना, लेकिन स्ट्रक्चर हिसाब से देखूं तो स्ट्रक्चर बुद्धा का स्ट्रक्चर है। मैं बोला कि यार ये तो अलग ही लेवल का घालमेल इन्होंने कर दिया
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
मतलब
<clears throat> अच्छा, यहाँ पे वरुण जी कुछ लिख रहे हैं, वाइडन वर्ल्ड ओरिजिन संस्कृत का है, एक ब्राह्मणवादी। अच्छा, ये जो बाइडन प्रेसिडेंट है।
अरे यार।
<laughs> ये इनका <laughs> हर चीज़ ये लोग संस्कृत से ही जोड़ देंगे। तो ठीक है डोगा जी, और कोई पॉइंट हो तो बोल सकते हैं।
जो हालत है। जी जी नहीं, thank you, मतलब आपने मुझे समझ लिया, मेरे कुछ डाउट्स क्लियर किए।
सर एक मिनट, ये डोगा जी यहीं पे हैं, तो मैं एक चीज आप लोग को बता दूं सर, आप लोग बार बार हमेशा ऐसे क्यों बोलते हो कि जहां से भी खोदो बुद्ध बाहर निकल जाते हैं?
हुँ, हुँ, हुँ।
ये तो सर मैं इसको फैक्चुअली गलत मानता हूं, क्योंकि ऐसा हुआ है सर।
हुँ, हुँ, हुँ।
एक्चुअल में करोड़ों साल पुरानी शिवलिंग भी मिली है।
हुँ, हुँ।
देखो आपको स्क्रीन शेयर करके, नहीं मिली है सर, ये देखो गुजरात में एक जगह है पावड़ी।
<laughs> अच्छा। अच्छा, वो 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 गुजरात वाला जो डायनासोर वाला ना, दिखा
हाँ
डायनासोर का अंडा था,
दिखा।
ये देखो सर,
<laughs>
फॉसिल।
आपको स्क्रीन शेयर किया हूँ।
ठीक है। हुँ, हुँ।
अब आर्कोलॉजिकल सर्वे वाले गए वहां।
अच्छा, 1 मिनट थोड़ा हम्म, एक एक बस 1 मिनट 1 मिनट, जस्ट 1 मिनट।
जी जी जी।
यहाँ नेचुरल वर्ल्ड लिख रहे हैं, बुद्ध के विचार प्राकृतिक रहस्यों को समझकर उसे सरल तार्किक तरीके से मानव सभ्यता के विकास के लिए समझाया गया, लेकिन ब्राह्मण गहराई को समझ नहीं पाए। जय भीम। जी बिल्कुल, अ, नेचुरल वर्ल्ड आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। ये लोग अभी भी नहीं समझ पा रहे हैं, तो इसी कारण से वो लोग फंसे हुए हैं उन अंधविश्वासों में और जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। हाँ, दिखाएं, दिखाएं अमित जी, क्या उसको डायनासोर को।
हाँ स्क्रीन को शेयर किया हूँ सर। एएसआई वाला वाले वहां पे गए तो भाई पता चला कि कोई अ, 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 डायनासोर रह गए वहां पे।
हम्म। हम्म।
तो बारह थे, तो बारह में क्या हुआ, आठ गांव वालों ने बेच दिए, ठीक है, और एक ये जो डायनासोर का अंडा है <laughs> इसको शिवलिंग बना के इसकी पूजा चल रही थी।
हम्म, हम्म। शिवलिंग बना दिए थे।
ये देखो सर, ये लो। अब बेचारे भोले भाले गांव वाले, सोचो
हम्म, हम्म, हम्म। <laughs>
करोड़ों साल पुराना है सर, आप लोग ऐसे ही बोलते हो।
हम्म। <laughs> तो ये तो इन लोगों का इतिहास है कि हर चीज जो है अंडे तक को भी बना देंगे शिवलिंग। एक वो है ना, सदगुरु नाम है उसका, उसने क्या किया कि गया बाहर विदेश में और एक गोल पत्थर था, दोनों तरफ से था, मतलब एक तरफ से होता तो समझ में आता, दोनों तरफ से गोल था। उसको भी उठा के वो बंदा जो है शिवलिंग बता के प्रचारित कर रहा है कि 5000 इयर्स पहले या कितने साल पहले जो है उसका शिवलिंग वहां विदेश में शिव बना के चले गए थे, भारत में इसका सबूत नहीं मिलता उसका।
सर आप सोचिए सर कि
तो ये इन लोगों की कहानी है। हुँ, हुँ।
सर आप सोचिए सर, वो अंडा शायद साढ़े छह करोड़ साल पहले फॉसिलाइज हो गया होगा या फिर ये वो टुन्नी आया होगा, सोचा होगा कि देखो साढ़े छह करोड़ साल पुराना शिवलिंग। उस समय आदमी तक मतलब इवॉल्व इवॉल्व होना दूर की बात है, आदमी अब तो प्रेजेंट फॉर्म में भी नहीं था। एक पूरा का पूरा एक मतलब ये आ, वो क्रेटाशियस पीरियड का एक्सटिंक्शन पीरियड खत्म हो गया उस समय अब आदमी कहाँ से मतलब ये लॉजिक मेरे मतलब समझ से बाहर है कि मतलब एक अगर मैं साइंटिफिक तरीके से सोचूं कि प्रेजेंट डे ह्यूमंस अगर को अगर मैं उसको मतलब जिसको बोलते हैं कि तीन लाख साल पुराना मतलब मैं बोलूं अगर मैं ऑस्ट्रेलोपिथेसियस होमो इरेक्टस उन सब में चला गया तो चलिए बीस लाख साल हो गया साढ़े छह करोड़ साल पहले आपको कहाँ से आदमी मिल गया भाई कि उसने एक
हुँ, हुँ।
डोगा जी नहीं, आपने सॉरी आपने ना डोगा जी एक मिनट सॉरी आपने एक गलती कर दी।
शिवलिंग बना दिया?
आपने टुन्नी, साइंस और लॉजिक ये तीनों वर्ड को एक ही सेंटेंस में यूज कर लिया।
My mistake troll me as much as you can.
टुन्नी, साइंस, लॉजिक तीनों Sentence एक ही सेंटेंस में यूज नहीं हो सकते।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। ठीक है। अच्छा ठीक है, ठीक है। तो डोगा जी अ, चलिए।
ठीक है, थैंक यू सर, आपने अ, मुझे टाइम दिया मेरे कुछ क्वेश्चंस का आंसर मतलब देने के लिए।
अच्छा सेशन हुँ। ओके, ओके, आप लोग आते रहें आते रहें, कोई वो नहीं है। अच्छा टाइम भी आज का अ, हो चुका है, काफ़ी हो चुका है, ट्वेल्व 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 हो रहा है। तो चलिए आज का यहाँ पे हम लोग क्लोज भी करते हैं और शुक्रिया आपका डोगा जी, अमित जी और जो भी कॉलर्स आए थे, आप सभी लोगों का शुक्रिया।
जी।
फिर हम लोग मिलते हैं संडे को sciencejourney पे। Thank you.
Ji thank you sir, thank you viewers सभी को सभी को जय भीम।
हाँ सर, जय भीम सभी को सर, सभी को जय भीम।
हुँ, हुँ, जय भीम, जय।